हलो बच्चो गुड मॉर्निंग जैसी एलसी माइसल्फ किसोर सेखावत टेम फिजिक सीलसी सीकर और आज हम सुरू करने जा रहे हैं देंगल 3 का पेपर सॉलुशन पेपर सॉलुशन से पहले कुछ चीज़ें जो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट हैं उसको माँ आपको सेर करना चाहूंगा पहली बात यह है कि अब ये वो समय आ गया है जहां पे हमको सिर्फ इस बात पे फोकुश करना है कि पेपर को हैंडल कैसे करना है जिस बच्चे ने एक्जाम के दोरान एक्जाम होल में पेपर के पूरे समय के अंदर ढंग से उसको हैंडल कर लिया तो मान के चलें आपके स्लेक्शन की जो परबिलिटी है वो ज़्यादा हो जाएगी बढ़ जाएगी क्योंकि सब ने समान पढ़ावा है अब जो पढ़ रखा है उसको ठीक से पेपर के दुरान अपलाइक जिसने भी कर लिया वो सक्सेस है उसके रहेंग अच्छी है वो स्लेक्ट हो जाएगा उसको गौर्रमेंट मैडिल कोलेज मिल जाएगी तो उसके लिए ऐसा पन क्या करे हैं ऐसा अपन क्या कर सकते हैं जिससे की थोड़ा सा आपका जो आपने पढ़ रखा उसी का आउटपूट ठीक निकल जाए तो अपने पढ़ेवे का आउटपूट ठीक लेने के लिए अगर हम अपनी जो पेपर की प्लानिंग है उसको ठीक से कर लेते हैं तो मान के चले हम कुछ निकुछ वहां से अच्छा ही मिलेगा क्या करें इसके लिए मैं दो तिन बातें आपको पहले बात यह हैं कि जो पेपर आप भी दे रहे हैं पेपर आपका दो से पांच हो रहा है तो आप डेड़ बज़े कर लें कि मेरे को पेपर में जैसे में प्लानिंग से मुझे सब्सक्राइब दो स्टेपें करना है, दो राउंड में कैसे करना है, क्यों करना है, इससे में क्या फाइदा होगा, इसको तुरा सोचें, हमको फर्स्ट राउंड में टाइम और माइंड बचाना है, जिसकी सेकंड राउंड में सबसे ज़्यादा जरूरत होती है, हमें टाइम और माइंड प त्रण वड़ा तीसा ऐसे कुश्ण पढ़ते गए पढ़ते मालो आप क्षिशन पहुंच गए दस्वें पहुंच गए एक से मुझे सिंपल थे एक बार पढ़ने से कुष्ण होगे, दस्वा कुष्ण थोड़ा हाड है, या पहली बात कहा रहा हूँ, जहां पर कुष्ण हाड आ जाए, दो बार पढ़ने से नहीं हो, उस कुष्ण को राउंड लगाए, छोड़ दो, उस पर माता खराब नहीं करना है, उस पर मांड आपको नहीं वहां रुकना नहीं है रुकना बिलकुल नहीं है उसको कुष्टन को राउंड करके आप आगे लिका जाओ चोड़ दो और जैसे फिर मालो आप किष्टन 11 किया 11 12 ऐसे करते गए 20 कुष्टन पहुंस के मालो 20 कुष्टन आ गया इसमें 6 लाइने है 7 लाइने है एक थीम बना ल है बीना पढ़े उसको राउंड करके आप आगे बढ़ जाओ और जिस कुष्टन को पढ़ने में दो बार पढ़ने से कुष्टन सौल नहीं हो उसको भी आप राउंड करके छोड़ो इस दो चीज़ें फॉलो कर दो पीजिक्स में केमस्ट्री वैलोजी में और यह चीज़ आपका मैंड पूरा फ्रेस है आपके पास समय अच्छा है दोनों को ठीक से अप्लाई करो और बड़ी आउट्पूट ले क्या हो निगेटिव कम हो जाएंगे आउट्पूट आपका सांधर निकलेगा और फिर भी सेकंड डाउंड में भी आप जैसे आपके पास कुष्ट हैंगे उसके लिए आपके पास थर्ड राउंड की भी प्लानिंग रहनी चाहिए अगर इस तरह से क्विश्टन करोगे ना तो मान के चलो जो आपने पढ़ रखा उसका बहुत शांदर आउटपट आउग मिलेगा ठीक है तो यह पूरी प्लानिंग करें और कम से कम मेरी त करने चरांगे डंगल्य को इस रूप में दो इसमें कूंशाह बेत्र लगता हो अपनी नीड के लिए फेलगार रहा ही है कि अपने थोड़ा सा एक्स्परिमेंट करो, experiment करके फिर देखो आपके लिए अच्छा कौन सा रहता है हो सकता है कि कई बार आप biology कर रहे हो आप अज़द लगी हुए हो सकता है कि आप chemistry करने से अच्छा कर जायो हो सकता है कि आप physics करना शुरू करो उससे अच्छा कर जाओ तो अच्छा जो कर जाओ उसको फोलो कर रहा ना लगा दो जान समय है आपका वेट कर रहा है जवर्दस शांदार सेल्सी आपके साथ है आपके साथ थी आपके साथ रहेगी बढ़िया करो अच्छा करो और selection के लिए अपने पूरे प्रियास लगा दो कर रहेगी कास ऐसा कर लेते कास ऐसा कर लेते तो ऐसा हो जाता समय अभी आपके हाथ में है अच्छा करो सारा जो फॉर्मले वगरे हैं सब डंक से त्यार करो और कुश्शन करो अच्छे से अच्छे और त्यारी करो ठीक है आप करते हैं पन पेपर का सॉल्यूसन तो पहला कुश्शन देखो अपना है कि ए वेक्टर दे रखा अपने को दूसरा वेक्टर अपने पास यह है और यह करा है कि दोनों आपस में परपैंडिकुलर है तो एक अमान कितना है जब दो वेक्टर आपस में 90 पे हैं 90 पे हैं तो डेफिनिट अमान के चलो उनका आपने पढ़ते है न वेक्टर ए और बी 90 पे है तो ए डोट बी कितना जिरू आएगा तो इसका एडोट बी आपन जिरू कर देंगे एडोट बी इसकार कितना हो गया 12 पिर यह दोनों प्लस प्लस के हैं तो कितना 8a is equal to 0 यह करना है अच्छा यहां कितना से सरा हमारे पास माइनस का 4 प्लस 8a is equal to 0 8 equal to plus का 4 एक इतना वा 4 upon 8 1 by 2 आंसर आ गया 1 by 2 एक्छुली इसका आंसर आपका सेकंड आ गया देखो ऐसे हमको आगे बढ़ना है इसमें आप से पूछा है कि किसी वर्गागार प्लेट पर दाब प्लेट पर आरूपित बल और प्लेट की बुझा की लंबाई ग्यात कर मापा जाता है यदि बल और लंबाई की मापन में आधितम तूर्टी अपने पास है चार परसेंट और दो परसेंट तो दाब में कितनी मैक्सिमम एरर है तो मैक्सिमम जब भी एरर आती है तो सारे के सारे चिन हैं उनको अपने गोम फिर करके प्लस से माइनस सब कुझो भी आते हैं उनको माइनस प्लस सब मिला हम लोग प्लस कर देते हैं तो हमारे पास प्रे पॉस्लिटू हो गया फोर्स की पाउर वन और एल की पाउर मैनस का टू और इसको पन चैंज करते हैं तो अगे लिए लिए तो यह आपका वह गया डी पी बाई पी इंटु हंडड़ इसी कल टू आप इसको आगे लो तो वन इंटु कितना हुआ डी एफ बाई एफ इंटु ह ब्लस कितना दो यह को मल्टििप्लाय कर देना है तो आप देखेंगा फॉर्स में हमने चैंज केतना किया है पर बलको हमने 8 लिए और फिर दो इंटु यह लेंध कर आप परसेंट का इसमें मैक्सिम चैंज है गलती कर वेड़ते हैं अगर यह होता कि लंबाई को माँ में जो प्लस करते हुए यह आता नहीं की कि जैसे मैं लंबाई को चार प्रेसंट बढ़ा दूँ और जो लंबाई सुपर बढ़ां दूब दूँ show कम गड़ों 2% वो आपके percentage जो होते वहां जैसे 在 परसेंट हो कि मैं कि एक सब्सक्राइब है उसन अबत्ण है कि इस सा इतर हुआ एट परसेंट भाइट है एक हुए इस नेक्स क्तास में कि B को उन्चाए S से अपन छोड़ते हैं तो समय टी पर एक ही चाल B के साथ होगी तो आप समय टी की बात मत करो पहले सोचो क्विशन है क्या कि एक गेंद को अपने वर्टिक लिए अप फैंका है जैसे यहां से अपने एक गेंद को फैंका यू वेलोसिटी से अपवार्ड और कि अएक बोल है B उसको आपने ड्रॉप कर दिया,to इसकी स्पीड कितनी है यू-1 तो मेरे पास यू है और यू-2 हमारे पास कितना 0 है अब दोनु की जो स्रेलिशन है इसका A1 कितना है माइनस का G है और इसका भी A2 कितना है माइनस का Z है तो अपना निकाल लें इसको सापेक्स 12 के तरीक से निकाल लें तो सापेक्स 12 के तरीक से अपना निकाल लेंगे तो इसका सापेक्स 12 कितना A1 का A2 के सापेक्स जैसे यह A और B है तो A की चाल B के सापक्स पूछी है T समय पूछी है तो पहले ये देखो कि इसमें जो A है A का B के रेस्पेक्ट में तो अपनों ऊसको लिखें A A माइनस कौन सा? A B A किता है माइनस का G है पिर माइनस का G माइनस माइनस प्लस हो गया है ही आपका मालश हो गया और वैसे वी सिखर हृस गिर रही ढल तो यह जिसले इनका उनका सापेksen कितना हे जी रूआ अब स्फापेक्स सेंगे है सापैक्स कोई बदलाओ नहीं आएगा जो सापीась ट् לו तो कि t 0 पर है वो का वेग वो का वेग आपक किसे समें t पर रहेगा तो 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 ती 0 पे साप एक्स वेगे है वही किट करोगे तो तुम्हारे पास वीप्ल C कीटा रहेगा यू क्लस 80 तो फन गार यू अपर पर आप लिए आप बैदे अब यह इसका 0 हो गया न तो जो ती जिरो पे इसका साप एक्स वेगा है, वही कितकप रहेगा, किसमें टी पे रहेगा, अब देखो, यो टुस का जिरो है, और इसका यू बन कितना है, यू अप पार्ड है, मैं याद करता हूं इसका, यू, एक अबी के साप एक्स, तो यू, ए, मैनस कितना यू भी कर दो, यू हे तो कितना यू है, यök कितना चीक का जीरो है, तो यू तो रहा, इस का उसका कितना पंड ची. तुबहूच सिंपल है, बहुत सिंपल है, बस तु आप यू डू खोरो, यू डू रूख पोरो कैसे डू डू धो, पैसिकलि आप का आने वाला है, बढ़ेंगे हैं। अगले ना आते हैं नेक्स्ट है किसी पूइंट इस स्पीड से थो किया है और बी पे इसकी स्पीड क्या है अपने को पूछ जा रही है तो बी पी जो स्पीड है बी पे आपने यहां से इसको फैंगा तो इसके पास दो है या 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 यहां इस यह थोगा यॉ वाई जब आप यहां इसमें को लैड़ करेंगा तो इसका यू एकस तो यू एकस ही रहेगा पर यू जो य था जो वेग इसका उपर है वो यह नीचे आजाएगा पस फरक है कि जो वर्टीकल कंपोर्ट पहले उपर था ना वो माइनस का यूवाई हो जाएगा बाकि कोई चैंज नहीं आएगा तो यहां से फैंक्तिक समें दोनों कैसे प्लस के हैं इसमें यूए तो प्लस करेगा पर तो यूवाई था उसको कर दो नेगटिव जस्त दो आई मैनस का जाएगा दो आज तीन जिए दो आई मैनस का तीन जे आपका इस बंड बोडिग्टा है और तो आप से पूछका कि यहelf टर हो रह लोने मिफे किसी परकारी को स्वीड में लॉस नहीं हो रहा है तक्र माने गई इस आपटर के इस ट्रक्राइग वापश पार्णिंग लेगी तो हमसे पूछा दिवार के दौरा गेंद पर लगने वाला आवें गेंद का आवेग कितना है हमसे पूछा गया है sign 3 plus minus का role है नहीं तो only mendor निकालना है अब आवेग होता है क्या तो समवेग का परिवर्टन या आपको निकालना था वो है कितना समवेग का परिवर्टन क्यानि P final minus का P initial अब यहाँ भी देखो इसका समवेग अपन देखें तो इसका ये कौन साथ डिगरी का है इस कौन के साथ होने पर ये वाला भी साथ है ये वी इस तरफ है तो एम से कुना कर दो एम वी इसका समवेग है इस तरफ कर दो कौन सा एम वी को साथ और ये हो गया आपा M V Sines Heart M V Sines Heart इसी प्रकार से नीचे आने पर इस मिन दो पर देखो, यहाँ इस तरह वेग है इस कोण के साट होने पर कोण साट हो गया, अब यह इसका वेग भी है, गटक करो इसका वो गया M V Sines Heart, और यह M V Sines Heart, अब धान दो कि M V Sines Heart जो Vertical Component है तो पहले भी इतना है था, बाद में इतना है इसमें कोई चेंज वाई नहीं, अड़ा हो इसको वहाँ को चेंज है नहीं तो चेंज वहाँ किसमें Only Horizontal Component में और वो गया वापिस है 180 चेंज हो गया, एंगल का 2 M V Cos Heart हमारे पास इसका आंसर आएगा 2 M V Cos Heart का मतलब 1 by 2 तो यह आपका 2 से 2 कैंजल हो गया तो हमारा आंसर इसमें कौन सा रहेगा Second आद आएगा, ठीक है हाँ, एक जो Section B जो है Section B का भी तुरुक्षा लफट है उसको सम्झालोब उसमें कैसे का करना है Section B में चुँगी 15 कैसे आएगे आपको 10 कैसे करने तो जैसे मालो आपने 36 कैसे स्टार्ट होआ 36 कैसे आपने सौल कर लिया हो गया, बढ़ दिया आपने तो सही आपको लगा, सही आपने टिक कर दिया अगला कैसे आपको नहीं आया आपने छोड़ दिया फिर बढ़ दिया फिर मालो एक कैसे नहीं आया ऐसे करते वे आपको केवल आप उसमें चे 15 पुरे भर दो 15 पुरे भरने पर पहले 10 कैसे आपका रिड़ करेगी अगले पांच आपने सही के गलत के वे मसेट रीड नहीं करेगी वो नेगेटिव पोजिटिव नहीं माने जाएंगे पहले 10 कैसे नहीं आपने करेगी अब वो किसी ओर में किया मालो पहले 2 छोड़ दी आपने कितिसरा किया ऐसे करते हैं आप 10 क्यूशन कर दिए तो दो छोड़े वे वो रीड नहीं करना है उनको आगे 10 क्यूशन आप रोटल रीड कर ले जाएंगे है ना तो वहाँ ही द्यार रखना है 10 क्यूशन आप उसमें बढ़दो वह आप क्यों जाएंगे कोई से भी 10 क्यूशन है कि एन आपजेक्ट इस केप्ट आउन स्मूथ इंकलन प्लेंट आफ वन इन एल दा हुर्जोंटल सेलेशन तो भी इंपार्टेट तो दे इंपने प्लेंट प्लेंट इस पे बोड़ी रखी है और इसका मास कितना स्मोल है मैं अभी कर रहा है कि जो बोड़ी है और यह जो आपका नीचे वाला ब्लोक है यह किस तुर्ण से गती करें जिससे कि श्मोल एम नीचे नहीं गीरें इसके साथ साथ चलता रहे तो यहां दो परसंट आते हैं एक तो है कि इसको पन कितना तुर्ण देंगी साथ साथ चले एक आता है कितना तो तो गिर जाए गिर गया दो चीज़ दो बड़ ध्यान कर लो ऐसे किस नहीं कि वह आएंगे अलग से नहीं आएंगे यहां एक उल्टु जी टैन थिटा ना साथ साथ है तो साथ साथ रहेगा तो दोनें के साथ साथ गती करने के लिए एक आमान जी टैन थिटा आना चीए और अगर यह पर टैन आपको दियावा नहीं इस थिटा को आपको दियावा नहीं है तो थिटा जो हम लोग इसमें ग्याद करेंगे वो दो कैसे आएगा उसको समझो आप यह कौन थिटा है अब इसमें करेंगे एक पर इसकी लंबाई स्मोल एल है एक पर एल है एक पर एस एल बोला है जिसकी उन्चाई एक है लंबाई एल है उन्चाई तो एक लंबाई एल है तो अधार कितना हमादेगो एल स्क्वार मैनस एक का रूट तो टैन क्या होता है पर पेंडी कुलर बाई बेश तो वन अपॉन रूट एल स्क्वार माइनस वन तो हमारे पास तो इसका आंसर ए बराबर जी टैन थीटा जिसमें जी तो ठीक है तो टैन की स्थान पर कितना हो जाएगा वन अपॉन रूट आफ एल स्क्वार माइनस वन ये हमारा इसका आंसर बन जाएगा लेगो तो इसका आंसर आपको जाएगा थर्ड बड़े आगे क्यूशन नमबर सेवन ये फिक्स क्यूशन है तिन गूट के एबी सीजिन के भाहर करम से देर रखें चार केजी दो केजी और एक केजी और ये फिक्सन ले सरफेस पर रखें आपस में कॉंटेक्ट में अब कर रहे कि अगर फोर केजी की ब्लोग पर हम फोर्टी नूटन का बल या पोस अप्लाई करें किस पर? ए फोर केजी ये फोर केजी का है ये हमारे पास टो केजी का वन केजी का है और आपने यहां फोर्टाइग कर दिया ये फौर्टी नूटन नूटन तो पुछा कि ए और बी के बीच कॉंटेकट फोर्पोर्स कितना है अब क्या करना है यहां पे आपको निकालना है इसमें contact force तो यहां contact force निकालना है तो जो बल लगा रखा होता है उसकी आगे वाल total mass चेक कर लो कितना है दो और एक तीन है तो यहां जो contact force होगा वो होगा आपका कितना एफ जो है वो है एम जो रिमेनिंग है इंटू ए एम रिमेनिंग इंटू ए एम कितना दो रेक तीन तीन गुणा कितना दो गड़ दो तो छे न्यूटन इसका सरापका आजाएगा बैसिक यह होता है आपने सब सिखावाए इतना करोगे तो बैस्ट आपका प्रिजल है तो प्वॉंट है यह पार्टिकल ए है बी और सी ए और तीन समान करण है इसका अन तेनों के मास कितने हैं समान है स्मॉल एम स्मॉल एम है और हम इनको इस तरह से गुमा रहे हैं और अब इसको पर गुमा रहे हैं लिकर बाहतम करन की स्विड़ किती वी नौट है तो दोरी में जो तनाव है उनका रिश्यो कितना है अब यह कुशन भी है इनको देखो इक पैट कुशन होते हैं बहुत आसे कि शौद लेकि किशनों करना चाए बिलकुल श्वाद अना चाहिए तो अब ऐसे प्रश्णों को जब आप सोल करते हो तो आप क्या करो सबसे पहले इन सब पे निकाल लो कि शूड़ो फोर्स या जो आपका सेंट्री फ्यूगल फोर्स होता है वो कितना हो निकाल लो आपक और से जूड़ सोल करेंगे एक निया कि रैडियस है वी कितनी है 12 सी कितनी हो गई 3ल कि अब इस पर कितना शूड़ो फॉर्स बार लग रहा है ईए मोमेगा स्कॉइर were in two three inch कि लग रहा है इस पे ग्याद करना हो तो देखो इस पे जो शुड़ो फोर्स लग रहा है उसका मान कितना है इस पे शुड़ो फोर्स लग रहा है एम ओमेगा स्क्वार इंटू 2L और इस पे ग्याद करना हो तो इस पे जो शुड़ो फोर्स लग रहा है उसको देखो आप भी उसको देखि कि इस पर शुड़ो फोस लग रहा है यह एम ओमेगा स्क्वार इंटो एल एम ओमेगा स्क्वार इंटो एल यह है एम ओमेगा स्क्वार इंटो एल यह बल लग रहा है इतना काम कर लो फिर जो चाहिए वो आंसर निकालो अब देखो यहां जो हाना इस parad. इस रसी में तनाव निकालना है तो यहां इस रसी में तनाव है इन सारे बलूं की कारण है सब को जोड़ दो तो यह है M도 seals स्कWAR L यह 2M Ditraiyasная 3M кошार 3, 4, 5, 6 है तो जो फर्स्ट रसी आपकी है टी जो ओ ए है उसका मांद तो हो जाएगा तीन चार पांच और छे सिक्स एम ओमेगा स्कॉर इंटू एल इदि आपको सेकंड टी एबी वाले में निकालना है टी एबी में ग्याद करना है तो इसके यह बाद कितना फोर्च से जोड़ तो यह पांक एम ओमेगाइन तो हो जाएगा च्क पर वैसे बादक कितना बल है तो कितना ये 3-5-6 3-5-6 ये इसका अनुपात आपको मिल जाएगा मास अलग होगा तो भी आप करेंगे तो बिल्कुल शांदार इस तरीके से करो बिल्कुल प्रिक्स है ये क्षिशन आता है तो पहले आप शुड़ो फॉस निकालो सबके यहां निकाला तनाओ ये पूछे ये निकाल लो यहां तो जोड़ो यहां तो जोड़ो किस तरह से क्षिशन करोगे तो बड़िया आंसर आपका मिलेगा मज़ाएगा क्षिशन में टाइम आपका बच जाएगा दो पार्टिकल है जिसके है उनको रेस्ट से छोड़ा है और यह मुच्व अट्रेक्शन फॉर से पास आ रहे हैं तो यह पूछा कि सेंट्र मास की कुछ समय स्पीड क्या होगी जब उनके बीच की डिस्टेंस कितने स्मोल आ रहे हैं तो एक बात आप जानते होंगे कि सेंट्र मास पहले होती है कि जानते हुएं सैंट्र मास की सिस्ट्र मास् से स्पीड को रहा हुता है यहां पुरे सिस्टम की बात still की्जा रही है कि अंत्रिए है किन्स प्रसक करो पहले होती है यह यहां जीरो है तो बात ondra Kane श्का जाएगा एंगा अगलार अगाला परस्थन आपका है कि एक पॉइंट है उसकी किसी आक्स के बाउट है मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिर्ख़ाए 2.4 केजी मेट्र स्कायर और 750 जूल उसकी रोटेशन काइनर्टिक एनर्जी है और 5 रिदिन पर सेकेंट स्कायर का उसमें एंगुलर सेलेशन है तो यह पूछा कितने समय के लिए और एलफा को दिए जा रहे है और अग्यार और स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट कि दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बड़ी और एंगल एसलेशन ऑफ दिस मस्ट भी अप्लाइड अपॉट अप्लाइड अप्लाइड करेंगे तो वहां से स्टार्ट होगा तो इसमें क्या करना हम ल अजिया है तो यह मारे पास ओमेगा आगया अप गाया है अब यूप इन्टे और निकालते हैं क्यार वो होता क्ता है जाकाना है। A बटा दो I omega square होता है तो यह दो A बटा दो I हमारे पास I है omega कितना होगा alpha into T का square और इससे value आप निकालोगे T की तो I alpha square T square हो जाएगा T का value इससे निकलेगा तो इसका जो answer है वो आपको 10 में का मिल जाएगा कितना T equal to 5 second तो इसमें गर्णा करनी है यह आप आराम से कर लेना बैटेजी है ना यह answer आप निकालेंगे टाइम ज़्यदा स्वड़ा से बचाते हैं आपका next देखो अगले कृष्ण में आप से कह रहा है कि यंग के experiment में जो wire होता है उसकी length और radius दोनों हमने ने डबल कर दी तो वाई कैसे हो जाएगा तो वाई जो यंग मोडलिस होता है वो तो nature of wire जो उसका पडार्थ हो उसकी परकरती पर टैंप्रेचर पर उन पर डिपेंड करता है कि लंबाई चुड़ा पर डिपेंड ही नहीं करते इनको लंबाई को हाफ डबल ऐसे करने से कोई बदलाव नहीं आएगा तो जो इसका वाई है वह बना रहेगा इसलिए इसका आंसर कितना आपका थाड़ा वो आजाएगा ठीक है कि नेक्स देखो किसी तार को तोड़ने के लिए इतने बल इतने फोर्स की आवसिकता होती है यह दे रखा अपने को ब्रेकिंग स्ट्रेस दे दिया ब्रेकिंग स्ट्रेस है तो स्ट्रेस सीकुल टो होता है क्या है दो नूटन पर मिटर्स को अना स्ट्रेस दे दिया तो स्ट्रेस को मैं एस क ओके यदि पदार्त करना तो दे रखा है इतना ये हमको दे दिया स्ट्रेस ये दे दिया अपने को बोडी का डेंसिटी तो उस तार की लंबाई या लेंथ कितनी हो जिसे कि वो अपने बाहर से तूट जाए बाहर से तूटने का मतलब है कि मालो इसका मास कैपिटल M है तो MZ इस पे अप्लाइड फोर्स की इस थान पे आपको MZ लेना है तो फोर्स तो हमारे पास हो गया MZ अपन इसका A अब इस M की वैल्यू है कितना रो इंटू भी डेंस्टी इंटू वॉल्यूम या डेंस्टी इंटू कितना Aे इंटू एल कर दो चीज याद कर पाएंगे कि लेंद कितनी लेंद हमारे पास है स्टेस अपॉन कितना रोजी लिपूट कर दो और इसका आंसर आपका मस्त वाला आजाएगा कितना एगा 34 मिटर है वह आजाएगा ठीक है तो यह अलो साब से रखी है तो यहां कुष्ण आदे दो परकार आते हैं कि दो बबल है एक तो मिक्स हो जाएंगे तो गुबरा यह बबल आपका बन जाएगा बड़ा तो बबल बन गया बड़ा और यह कॉमन सर्फेस है इस कॉमन सर्फेस को समतल दिखा रखा है यह अब फाइनली कैसे बनेगी फाइनली सर्फेस कैसे बनेगी वो सर्फेस आपको यहां पर डिजाइन करना है तो उसमें दो तरीके हैं दो दो तरीके सुना आते हैं एक तो है पॉन कितना रोत आफ आर वन को थो स्कुराइर आरवन कि तब कर डोनों आप से रहें को जब डिफ्रेंस रहें में रहें इक नहीं बनें पुछ इस्ति में आपको लेना यह वाला इसमें दोनुं को मुल्टिप्लाइब करते हो दो तुम्हारे पास था पांच और चार बीस बीस बटा पांस मैनेस चार एक तो बढ़ते आगे यह कॉमन कुस्टन है यह सौरी जितने दो प्लास है हम प्लास एक काईतन फ्लास दो काईतन से डबल है प्लास को सो और दो सो के अदस के से बढ़ा गया है एक में स्मोल एम है तब ग्लास दो में कितना है तो इसमें कुछ ज़्यादा लफड़ा पुना नहीं चीए दोनों को साथ जोड़ रखा है प्रेसर इसमें आपका हो जाएगा इसको आप ओनली वी सवानुपाती एम टी से शॉल कर दें तो एम हमारे पास हो जाएगा प्रेसर सेम है दोनों जोड़ दें ना प्रेसर सेम है ताप अलग रखे वे हैं मैंटेन किये वे हैं ताप अलग अलग किये वे हैं यह दोनों को ताप अलग रखे वे हैं और दोनों आपस में जोड़े वे हैं तो प्रेसर इनका कैसा सेम है ऐसी सिती में यदि हम बात करते हैं आदर्स गेज समिकर्ण से पी विकल्टो आपके पास जो एन रटी होता है उससे अपन लिखें इसको एन आपके पास होता है स्मोल एम बाई मोलेकुलर वेट इंटो कितना आर टी तो इससे देखो कि यह पी कितना है इसि का रख है तो में आपको मास निकालना है अन्यकी तो इसको 2 वह थिव बाई कितना डी Wisconsin M1 की value M put कर दो V2 अपने पास कितना है सब जरखे हैं भाई प्लस एक काहितन 2 से डबल है तो यह कर दो 2V1 यलो 2V1 यह V1 into temperature T1 हमारे पास 100 है T1 है 100, T2 हमारे पास कितना है 200 V1 से V1 कट गया 200 कितना है 1 तो M2 बराबर M1 आ गया M2 बराबर तो M बना गया M2 बराबर तो M बना गया Q14 का आंसर हमारे पास है 3 Q14 का आंसर 3 कुछ गरवड करी गया यह ज़िए भार देख रहते हैं M बराबर V बटा T M बराबर V बटा M2 बटा M1 V2 बटा V1 तो यह कहरा था इसमें V2 प्रास एक का आइतन दो के आइतन से दुगना है तो ये तो है V2 ये तो है V2 ये है 2V2 एक बाल डवल आइस का यास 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 तो अब इसमें V2 से V2 कट गया ये बटा ये सो से कड़ गया इबटा चार आगया एबटा चार तो M2 बटा M1 M2 बटा M इकुल टू कितना विलकुल आपका बनभाई पॉर ही आंसर आएगा थोड़ा सा यहां गलती हमने लिखते समय कर ली ओके बढ़ आ गया देखो इसमें क्या हमसे क्यूशन है एक उश्मा गत्यक परक्रण में एक गेस की निशित मात्रा का अधार इस परकार से पंच चैंज करते हैं कि गेस करनों 20 जूर उश्मा मुक्त करता है तो सिस्टम से 20 जूर उज़ा बाहर निकल रही है तो देल्टा क्यू हम लोग लिखेंगे बाहर निकल रही है तो यहां साइन का नुइंसर बड़ा इंपोर्टेंट है एड हो रही है प्लस निकल रही है तो माइनस तो माइनस का 20 जूर लिख दो उसके बाद है कि एवंगेस पर इतना कारी हो रहा है डवल्यू डवल्यू कारी यह गेस पर हो रहा है तो गेस कंप्रेस होगे वॉल्यूम कम होगा वॉल्यूम कम होने पर कारी आपका नेगेटिव आएगा माइनस का आठ जूर आ गया आरंबिक आंतरी उर्जा यू इनिशियल दे रख़ी हम लोगों को कितना 30 जूर दे रख़ा है तो पूछा कि इसकी इन्टल एनर्जी क्या होगी तो यह हम जानते है फ्लॉट रोट क्या होता है डेल्टा क्यू बराबर यह डेल्टा यू प्लस डेल्टा डव्यू डेल्टा मालो तो इसमें आपको पूछा इतना सा है कि इंट्रल एनर्जी का जो बैल्यू बात कौन सा है तो डेल्टा क्यू बराबर कितना कर दो यू फाइनल माइनस का यू इनिशियल प्लस कितना डेल्टा डेल्टा डेल्यू अब सारी बैल्दे रखें साथ पूट करोगे तो इसकी जो वैल्यू हमारे पा सब्सक्राइब को तो यहां जो जुभी आपके डाटा होते हैं वह आइशो घ्रमल का गामा गुना होता है तो यह आप अंसरा देगा तो यह आप कर लेंगे उसके बाद है यह प्यारा कुछन देखाए कि प्यारा कुछन आ गया एक बिंद्रिमान स्मॉल एम को कोई से अपना के लूए से पास्टेर शुreal के आदर या स्मॉल है कितना होगा एक मिनट कि एक पॉइंट मास स्मॉल एम को रखा है कोस्ट के अंदर से और वाइट तू दुरी पर बिंदू दूरे मान पर कोस्ट दौरा आरू पर बल अच्छा ठीक है किसन इस तरह से नहीं किसन ऐसा है कि यह तो आपके पास हो गया एक कोस्ट जिसका मास केपिल एम आर एडियस है यह इसका सेंटर मान लो अब सेंटर से आर बाइट टू डिस्टेंस पे स्मॉल एम रखा है तो इसे स्मॉल एम पर कितना फोर्स लग रहा है तो हम जानते हैं कि यहां जो फोर्स आप निकालोगे तो फोर्स एकल डो एम आपको मालूम है किसी भी स्पेरिकल सेल की इंसाइड इंटेंसिटी होती है वो तो कितनी जिरू होती है ना इसलिए फोर्स कितना आपका उजाएगा जिरू और यह बढ़ते आंगे कि यह एक थोड़ा सा कैल्कुलिरस्टी का क्यूशन है सिंपल सा यह करना कि आपने पास वन केजी के बहुत सारे मास हैं उनको प्लस मैंने सब्सक्राइब और इदर भी और इदर भी रखा गया है और कैसे दिसमाल यह और इस वन है यह आपका टू हो गया फो प्लस कितने सारे में के वन केजी वन केजी और थे तो हमसे पूछा कि अक्शेख मत्नी जीरो पर कितना वीजी है वीजी हमको फारिन करना है अब जो भी जी भूं का है जो वीजी एमन का है वोहीं न जूशाण लिए 10 सब्सक्राइब होन इस wrong इस डूप उत्सक्राइंज का हमारे पास वीजी आएगा वीजी आप जानते हैं एक अधिस रासी है स्किल कॉंडिटी यह तो वीजी वन वीजी टू वीजी टू वीजी तो दो इंटू वीजी वन कितना इसका वह आपका जी मैनस का जी स्किल मैनस मैं माच तो वन ही एपका कितना जी इन टू एपउन कितना इसे इंफिनिटी तक है तो इस में से फीर्स के से अगर मैं इस जी को कोमन ले लोँ माइनस का टू जी अपने भार ले लिया बचा कितना वन प्लस बैटो प्लस कितना वन बाई च्वर प्लस और ले मच छांगितर स्नकी इनका सम कितना होता है तो पहला वन होने पर आप लिखते हो पहला अगर वन होना तो फेर्स अपॉन स्समाइन से कि पूछा है इसमें पर प्रणामी जो गूरति है उसका परिमान पूछ है तो परिमान कितना क्लस्ट में आ जाएगा फोर जी एसका अंसर आपका हो जाएगा फॉर्थ तो यह कुर्शन भी देखो आपका कम्प्लीट है यह आपके एसेसम सोरी उसमें खुबार आपने किया हुए यहाँ वाई है डिस्टेंस टी आर है यह ठीटा मान लो अपर सौरे सौरे यह यह यहाँ से आतकी डिस्टेंस है इसको पर मान लें यहाँ पर आर बाई टू यह ठीटा तो यहाँ इसमें फोर्स एमजी एफी तो आप इसमें पढ़ते हो टैन ठीटा बराबर कितना होता है एफी बटा एमजी एफी कितना है यहाँ पर के क्यू स्क्वाइर अपॉन यह आर का स्क्वाइर एमजी और टैन हमारे पास टैन है तो परपें Y, R upon 2 Y, R Y 2 upon Y, बराबर K square K Q square upon R square M G, R की पाउर 3 स्मानोपाती Y आ गया, R की पाउर 3 स्मानोपाती Y, तो आप से तो Y पूछा है न, Y का मान कितना है, तो Y स्मानोपाती कर दो, R की पाउर 3, आपको दूरी पूछ ये, डिस्टेंस R डेस, तो R की पाउर 3, Y की स्मानोपाती Y की पाउर 1 by 3 हो गया, बैस, अब कुछ करना ही नहीं है, अब कुछ करना ही नहीं है, हमको ये मिला, कि R स्मानोपाती Y की पाउर 1 by 3, तो R डेस अपूर R एकोल टू, Y डेस अपूर Y, इसकी पाउर कितना 1 by 3, आपको बोला गया है, कि पहले तो कंडिशन ये इस तरह के थी, यहां को बोला गया है, उसको पर ने Y by 2 तक लेके आगे, तो डिस्टेंस Y by 2 रह गई, तो Y डेस Y by 2 है तो Y by 2 अपॉर कितना Y, इसकी पाउर कितना 1 by 3, Y से Y कट किया, 1 upon 2 आया, तो 1 upon 2 की पाउर 1 by 3, यह हमारे पास आगया, R डेस अपॉर R, तो R डेस हमारे पास है, R upon 2 की पाउर 1 by 3, तो ऐसे हम गो करना वही है, अजिए, नेक्स्यों देखो, आठ एक समान, R डेस की छोटी बुंदे हैं, उनको मिला करके बड़ी बुंद बनाते हैं, तो परते क्छोटी बुंद पर आविस कितना small क्यों है, तो बड़ी बुंद का विहोग निकालो, तो बड़ी बुंद का विहोग पर निकालेंगे, तो आठ की पाउर 1बै 3, 2 का पाउर 4 ओ गया, तो 4 इंटु की बटा आर, तो Q अपॉन ये 4 पाइ एफसलोट इंटु स्मोल आर, और से पूर कड़ गया, तो Q अपॉन पाइ एफसलोट इंटु आर, Q अपॉन ये पाइ एफसलोट इंटु आर इसका अंसर है, वो बिल्कुल च चाहँ आजा गया, अगए, कि समांतर प्ले संदर्यत की धर्था किनिर प्ले किस भी करती है, दातों के पराकार पे नहीं करती है, तो प्लेत का एईए कितना है, तो इल्स्टि अपॉन कितना करेगा कि अगला है कि संधार कि पूर्जा कि शुरूप में रहती है आप जानते हैं इलेक्ट्रो स्टाटिक पोटेंशल एनर्जी होती है सेक्डिक्स का अंसर आपका हो जाएगा अगला है चितर अपसार तेंगे पांस वोल्ट आप सब्सक्राइब अपने प्रोसे सिमपल आने ज़िए ए और बी च्ण पुरी यहां वी समयल प्री समयपती वन पॉन सी हो गया तो यहां परो खुट आपके हैं यह तो सीख्य कितना है तो गर एक जोड़ा यहां पर सीवी क्यों बराबर हमने लिखा ऐसे सीवी कर दिया अब क्यों तो कॉंस्टेंटर स्रेज स्रेज में तो वी समनुपाती वन अपॉंची आ गया तो अगर आपको इसका वोल्टीज निकालना हो ना तो इसकी केपसिटेंस अपॉंट टोटल यह दो बटा पांच इंटू दो ब पांच दो बटा पांच इंटू दो वोल्ट इसका अंसरा गया ऐसे आना चाहिए आना ही चाहिए भी आप नेक्स देखो चितर में बांतर भी और धरा के इस ग्राब देर रखें दो ताप टीवन टीटू आप उदेर रखें तो टीवन और टीटू में क्या रिलिएसन है व अब भी और आई में है तो इसका श्लोप किसको दरसाता है पहले वो देखो तो वी और आई का स्लोप होता है टेन देटा विदी बटा आई यानि यह व्यारे रिस्टेंस र हो गया तो पर आप जानते है रिस्टेंस और इकुल टो ता ना आर नोट इंटू 1 प्लस अलफा to t ताब ज्यदा होने पर स्दर्च ज्यादा घ्ड़ा उसका से मान लो इसको मालो भी त ऴड़ा है तो एं में और टो से को लनो 12 definitely T1 कमान T2 से भी बढ़ा है ठीक है? तो इसका आउसर आपको अज़ेगा T1 कमान T2 से जादा है question 24 24 को आपन देखें तो इसका आंसर कर नहीं कर दिया न? T1 कमान T2 से जादा है बिल्कुल ठीक है, okay है done, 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 done done, डे का होता न मारवड़ी में कि की आपर व्योकोखुनिय वजड़ना उतोई जाए है कि है थुक्स काम्वाइको अब उत्त में कैसे बोलेंगे आताहा किसी के बोलना फहला तो फोस्कान होता है जब किसका ne नोट डन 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 ओके थैंक यू जैसी अलसी अगला कुष्ण हमारा है कि एक छोटा सामरे पास सेग्मेंट है जिसमें करेंड आई फ्लो हो रही है आप से पुछ है इससे स्मूल आर डिस्टेंस पर मैंने टिक फिल्ड कितना है तो बिल्कुल बैसिक आपका ब्येसल का कुष्ण है और ब्येसल में आप जानते हो मेरे भाई कि यहां जो डीबी होता है वो कितना होता है म्यू नोट अरे मैंने गलंत लगा दिया तो देखो आप हम लोग पढ़ते हैं डीबी इस इकल टो म्यू नोट आई इंटू डी एल क्रोस आर अपॉन कितना फूर पाई आर क्यूब यह इसका वेक्टर फॉर्म होता है फ्री स्पेस में म्यू नोट आई ड क्रोस आर आर क्यूब तो देखो मेरे को यहां दिख रही है तो यह इसका अंसर है वो बिल्कुल सही है करें उसको लोग तो फॉर्थ आंसर का लोग कर रहा हूं बढ़ो आगे आजाओ तो अगला किस अपना है कि एक नेगेटिव चार्ज है वो किस तरब मूँ कर रहा है प और मैंरेटी चार्ज इस तरफ और और मैंडिज़ से इफैक्ट हो करके वो उत्तर की तरफ जा रहा है इस तरफ उसने अपना बात ये इस तरफ पात उसने शोख गळ दिया इस तरफ initiatives ने एंटर तो इधर गया हो इस तरफ गोमग गया माहलो तो आप से पूचा कि मेणिटिक फिल्ड वो किस तरफ है अपलेड्विलिड आप से पूचा है तो अपलेड के लिए दीशने दो रू लोगते हैं में लिटा estrogen लोग है अबगांब दो रूह एप वाले और applied में left का यह left का है तो इसमें left में जोसे यह तो मुड़ी ब assumes कर दो इससे में पिर या फिर आपका rapid당 चार बदानंट कर निकालए प्लस कर दो मैं האपका ጉकर दाएगा अभाड के तरह तरह है या फिर इसमें cross multiply से कर लो रोस मल्लिप्लाइथ से आपको निकालना हो तो हमारे पास f बराबर qv cross b होता है इससे आप कर लो क्यों क्रोस b से इसमें क्या करना है जैसे force आपको मालूम हो गया force किस तरफ है north की तरफ या नी हो गया jake क्यों हमारे पास है माइनस का तो माइनस का वन ए कर दिया मैंने इंटू वी किस तरफ है इसके तरफ तो कर दिया आई के प्रोस बी का आपने को मालूम नहीं है इसको छोड़ दो आप अन्नों नहीं अब ऐसे में क्या करते हो देगो कि हमारे पास ही माइनस पहले से अल्रेडी अब B को पन क्या लें? B को पन क्या लें जिससे की प्लस का जी आजाए इसके साथ इससे भी का सकते हो तो वो तो हुई गया, सिंबल था तो उसके एकोडिंग आपका आंसर जो था 26 का वो क्या रहा रहेगो 26 का आपका आंसर जो है वो F इसमें तो हिंट दे रहा है और आंसर देखें हैं अपने इसका कहीं गरवट ना हो जाए रहेगो आंसर देख लेते हैं 26 का आंसर आपका है थार्ड उपर के तरह बीट पूल है तो अप्लाइड के लिए सिंपल है अप्लाइड के लिए रू लगा दो ये कि कि एक प्रोटॉन है और एक डिट्रोन है जिनकी समान और एक समान जोंबक की श Ltd में शितर के लंब्वत परवेश करते हैं जब 7-4 भी में भीकैं ने ब्वस्ट करेंगे तो पांस होगा सर्कूलर 17 म aparece है कि आपको मालूम है कि kinetic energy radius इनका क्या relation होता है तो आपको पता है r equal to होता है mv बटा qb mv बटा qb यह है momentum पर इसके स्थान पर हम लिदें यहाँ पर 2mk यहनि काइनटी एनरजी upon qb ऐसा होता है अब हमको दरख है k constant दरख है ठीक है जी अब k के constant होने पर और साथ दोगो proton, deutron के charge same होते हैं तो charge भी same है b same field है k हमको दे दिया uniform इसका मतलब यहाँ radius जो है वो क्या है proposal to root m mass के वर्ग मुल के root के proposal हो गया अब इससे पर निकालेंगे r proton upon r deutron is equal to root of mass of proton upon mass of deutron mass of proton mp और आप जानते हैं deutron का mass है वो roughly proton के mass का double होता है mp से mp cancel हो गया तो हमारे पास value आगी 1 upon root 2 1 upon root 2 इसका मतलब r deutron का मान कितना है root 2 times of r proton तो इसलिए हमारे पास answer इसका आजाएगा r deutron is equal to root of 2 times of r of proton okay तो यह इस cancer आपका हो जाएगा ठीक है next question अच्छा प्रसंद आए आप से बोला है कि एक छोटी चुम्बा के सुई मैनेटिक निडल है पी यह पी इस सेंटर पर रखा है और क्यों विभिन इस सुटियों में आपको शोगर रखी है arrow के द्वारा उनके मैनेटिक मोमेंट है उनको शोगर रखा है तो आप से पूछा है कि अपने पास बहुत सारे configuration है उन में से potential energy कम से कम किसकी है तो देखो potential energy जो है वो अपन पढ़ते हैं वो होती है u is equal to minus का m dot b minus का m b cos theta तो अब इसके कम से कम होने के लिए theta होना चीज 0 degree ताकि हो जाए minus का m b अब जितना negative में कम से कम होगा उतना ही जदा है इसका मतलब m तो fix है b जितना अधिक होगा न उतना ही negative मान जदा आपको मिलेगा दूसरा angle अपने पास m और b के 20 0 degree होना ज़रूरी है ये चीज़ें ध्यान रखोगे तो हमको इस answer हो मिल पाएगा तो देखो इसमें जैसे आपको यहां शुकर रखा है कि ये जो p है ना p isp ka magic moment आगा के तरह रहां कि तो यह पुएंट है यह पुएंट है यह सारत एकवटर है निरॉक्स निरॉक्स कि क्या होता है जो आपको जिस तरह पी होता है इससरफ होता है Axial का Half Axial का Half होता है तो B ज़्यादा कहाँ पे होगा B यहाँ पे दिखोगा अब B या तो इस Point पे ज़्यादा है या पिर यहाँ ज़्यादा है अब Axial Point पे आप जान तो जिस तरफ आपका P होता है जिस तरफ आपका M होता है उसी तरफ इसका B होता है तो एम इस तरफ है तो इसका दो बीस तरफ हो गया या इसका एम इस तरफ है तो बीस तरफ हो गया अब देखो आप इस वाली पोजिशन में इस वाले का डाइपॉल मॉमेंट बी किस तरफ है उपर की तरफ है इसका बी बी कैसा उपर की तरफ है और मैंटिक फिल्ट जो है व नेक्स देखो यह बैसिक उसन है यह आप कर लेंगे बैटाजी इसमें टाइम खराब करने क्या आप सकता नहीं है अपन करेंगे टाइम के रस्पेक्ट में इंटिग्रेशन तो डिफ्रेंशेशन तो एकुल टू होता है इस इकुल टू माइनस का डिफाई बाई टिफ्रेंशेशन और यह आंसर आपको मिल जाएगा तो टीक है नेक्स किस्टन इस स्क्रीट रखा उसमें अधर रिखे अपने को इतनी और वोल्टेज रखा इतना इनका इसका फेज डिफ्रेंस इंकालेंगे तो कितना है आप आप आई बाई यह ओमेगा टी मैंनेच productive था उसमें आपका ओमेह A hati तो दुनके फेस डिरेट आपको दिख रहे है आप जानते है एक सी सरकेट में जब फेस डिरेटस curvatureranch होता है तो लो सो पावर किता होता है जिरो उसका आणसर आपका हो जाएगा तो बढ़ते आगे अगला प्रस्ण हमारा है कि कि यह कारेफ्रन है दो इलेक्ट्रों वोल्ट और इस फ्रिक्वेंसी का अपन लायट यूज़ कर रहे हैं और आप से पूछा है कि जो इलेक्ट्रों यहां से होते हैं उसकी स्पीड हो मैक्सिमम कितनी है यह हमसे प के स्वेख्व्चारी के अगौरिंग आप इसमें कहते हो के मैक्सिमम तो के मेंसिमम् हारे पास कितना हो जाएगा के मैस आप को जाएगा यूज़िगा फोटन माइनस का टा है वर्क फंक्शन टो इस से पण एन्रेज निकाल लेंगे और यह आपको जाएगा दोनों को लो एक्ट्रोन वोल्ट में एनर्जी और हमको के मिल जाए किसमें अलेक्टॉन वोल्ट मिल जाए तो डिरेक्ट्लि आप जो V निकालोगे आ तो वी होता है इसका तैन की पार 5 िंटु 6 इंटु रूट वी रूट वी रूट वी नोट या कर दो के मैक्सिमम अगर आपके पास के मैक्सिम किसमें लेक्टान वोल्ट में हैं तो इसको पूट करके आप शिदे स्पीड निकाल सकते हो और किशन को यह नीट में जब आएगा तो ऐसे ही कर सकते हो अदरवाइस तो इसके कैलक्सिम बहुत लंबी हो जाएगी आप कर नहीं पाओगे तो पहले इसका के मैक सब्सक्राइब आरे पिटैंशयल और कुछा step यहां प्रक गराफ कुछ देे रहे आप में साब बी ग्राफ है इन दोनों की स्टॉपटाइशल से मैं तो यह नों की दाफेसे जो लाइट इस पी गिर जए उन दोनोंकी यानि इह और negative का मतलब हो गया कि इसमें आपने ज़्यादा energy का photon डाल रखा है तो उसकी जो frequency होएगे ना frequency of c वो दोनों से ज़्यादा है और lambda of c है वो क्या है lambda of c है वो इससे कम है lambda of c जो है वो है बचो a और b के बराबर है और c की उससे कम हो जाएगी अगर आपको intensity of light की बात करनी है तो दान दो देखो बी और c की maximum current से माना इसका मतलब intensity of b equal to intensity of c और जो a है इस a की देखो आप saturation current हो कैसे इसकी comparable कम है तो निश्दर से मान के चलो जो आई ए है वो इन दोनों से क्या हो जाएगी कम अब इन ही सब को इसमें क्यूंस में आपको दे रख है कि वहला आपको option छांटने है देखो जैसे आप से गोला इसमे 32 में 32 का जो आप answer देखते हो तो उसको पन match कर लें ज्यादा ठीक रहेगा time बचाने के लिए 32 में हमारा answer है second देखो आप कि a और b same frequency के है a और b same frequency मैंने बताया आपको a और b same frequency के है परन्तु बिन तिवरता की आप पतिस विक्रणों को निरुपित करते हैं आप देख लीजेगा कि क्या a और b की तीवरता हैं सेम है क्या नहीं है एक तीवरता बी से कम है बाइस हो गया तो अब केवल इन जो मैंने हाँ पर इसका रिजल्ट लिखाना इस रिजल्ट में सारे options सामिल है जो सही वह आपको मैच कर सेगा गलत वाल आप टिक नहीं करोगे ऑगी बढ़ते हैं आगे नेक्स देखो दो अपने पास हैं सरसंजक प्रकास रौद जिनकी तीवरताएं को अनुपात है कितना एन यानि आई बन बाई आई टू आप मालिस जी का एन है और उससे इंटर्फेरेंस हो रहा है तो आपसे पूछा है कि उस इंटर्फेरेंस पेटर मे आई मैक्सिम माइनस आई मिनिममम और आई मैक्सिम प्लस आई मिनिममम इसका रेश्यो कितना होता है तो यह तो रेश्यो फिक्स होता है वैसे आपने पढ़ा है इसको डंग से तो यह तो याद करने माला किसने बढ़ो आगे यह बता हूं जो थोड़ा सा बताता हूं आपक 2 into root i1 i2 और अपने निकालते हैं i minimum तो वो कितना होता है i1 plus i2 minus 2 into root i1 into i2 होता है इसमें सारा answer चुपा पढ़ा है अगर मांग लीजिए मैं यहां करता हूँ i maximum i minimum i maximum से i minimum गठा दें तो देखो गठाने से आपके सामने है इसका answer मैं घठाता हूँ उसको गठाने पर यह minus यह plus से minus यह minus यह भी आपका minus हो गया यह minus से plus हो गया तो आप देखो यह तो आपस में cancel हो गया तो आप देखें i maximum minus i minimum यानि i maximum i minimum का हमारे पास value कितना आ गया वो हो गया देखो 4 into 2 root i1 i2 आ गया अगर मैं इसको करता हूँ add अगर मैं इसको add कर दो तो आप देखो add का मतलब i maximum plus i minimum add अपन करेंगे तो यह plus का i minus का आपस में cancel यह इसका double हो गया तो यह होगा देखो 2 into i1 plus i2 अब 2 से इसको open कर दें cancel तो 2 आ गया अब हमको भी बोला गया है कि i1 और i2 का ratio i1 by i2 को हम माले n तो ऐसे कर सकते हैं log कि i1 is equal to n into i2 तो देखो आपने यहां रखना है i1 को n i2 n i2 i2 का square i2 भार आ जाएगा तो n अंदर रह गया root n आएगा तो 2 root n देखो only इसी में 2 root n यहां पर भी है यहां पर भी है पर आगे देखो इसमें फिर यह मैं लिखता हूँ यहां पर किता n i1 i2 i2 को मन तो n प्लस 1 आ गया तो देखो इसमें से दसा है 2 root n अपोन n प्लस 1 2 root n अप्लस 1 यह इसका थरड़ आंसर आपका हो जाएगा यह basically question आपका fix होता है इसमें यह एक ही formula तुर्ण दिमाग से करना होता है यह तो आपको बताया है मैंने इस एक्सपन की है वाकी यह क्रिशन आपका दिमाग से होता है बढ़े आगे तो next question देखो कि interference की जो गटना होती है उसमें क्या होता है यह किसमें होता है तो जात दो आप इसमें कि interference is the characteristic property of wedge इसका मतलब जो व्यतिकन है वो तरंगों का एक अबिलास्ट ने गुणा है इसका मतलब होता है कि यह सारे परकार की तरंगे interference हो गड़ती है जिसके साथ भी तरंग वर्ड लग गया जब तरंग का यह गुण है जिसको तरंग है उसको interference हो करने है पड़ेगा तो यहां तो अब option के check की आवश्यता है नहीं है जो भी तरंग है देखो यह भी तरंग है यह भी तरंग है तरंग है सब तरंग ही तरंग है तो answer भी क्या तरंग ही तरंग है all of this is answer आपका आज आजएगा अगला है कि f focus दूरी बाले उत्तल दरपण बस तो आज़ती है तो दरपण से दूरी कितनी होगी simple question है आप कर लेंगे जिसमें f देरेक ही उत्तल दरपण है दरपण के लिए f दरपण कौन सा दो उत्तल हो गया sorry sorry तो थोड़ा सा हिंट दो आपको यह आपका उत्तल दरपण के साब इसकी फोकस लेंद के इसनी है f प्लस में हो जाएगी वस्तु क्या कार से इतना है तो इसका यह एम दे दिया आपने को और वास्ति वस्तु है दरपण से दूरी कितनी होगी रियल तो एम इसका कैसा प्लस का आएगा तो sorry वास्ति तो अपने कहते हैं इसका इमेज बनेगा उल्टा तो एम इसका आजएगा माइनस दरपण से दूरी यह आप कुछ कर लेंगे बिटे अपका स्यक्षण है सेक्षण के अंदर पंसमीं से आपको आंसर की है ओमार उसमें दससे जो आपसे नों बढ़दो यह आहाफ यह ही बढ़ने हैं आप 10 से मालो आपको सब्सक्राइब आ रहे हैं तो कई सोचे हैं से कि भी हमने दस से एक से पंदरा पूरे बढ़ दिया पर आपकी जो ओमार की चैक होगा ना तो उसमें क्यों पहले को ही मसीं रिट अगले पांस विष्ण वा आपको तो ठीक है नहीं करें ठीक है और वैसे आपको पांस शोड़ना ही है तो यह ऐसे खना है तो आओ साब नहीं कहते हैं किसी बॉडियां जीरो होते भी नंजरो होथाय एक किससी बोडियों धितनी पर होते हैं जीरोऊ होती है जिने आफ़ेकिन करोंगी दस्थ हम एकई जिसे यह Each कितनी होती है जीरो और यह होता है नोग जिरो कि ए नोग जिरो तो किसी बोडी का जो वेलोसिटी है तोड़न की सुन्ने होते हो भी ऐसो नहीं होसकता है जाल अगर बदल गई तो बदलेगा चाल अगर बदल गई तो वेक तो बदलेगा तो वेक नियत संभवी नहीं नहीं यह तो इसका गलत एक समान होज़ांड diary में नायोंता है कि युँर्ण का परिमार् Mitarbeiter के बाद बात अपना रिवस करेगा तो यही एक सर्थ आपको यहां लगानी पड़ेगी कि पार्टिकल मुव कर रहा है उसके फोर्स के असल गाते हमें आपोजिट उसमें टाडेसन बंदन है बंदन के बाद स्टोप हो जाएगा स्टोप होकर कि पाथ आपना रिवर्स करेगा तो रिवर्स करना मतलब उसने अप ए और मेज के बीच अपने पास है पॉइंट टू तो आप से पूछा है कि इस सी का मास कितना हो जिससे की यह गती नहीं करें तो यहां सिम्पल सा मतलब है कि जैसे इसका मास मालो एम बी है जैसे अभी इसमें टोटल जो मास हमारे पास है वो ए और बी का है आप उदर रखाए ए और मेज के बीच कोपिशन और फ्रिक्शन और म्यू है इसका मात मालो एम ए है इसका एम सी है तो नीचे फोर्स लगा आपका ग्राविटिशन फोर्स एम ए प्लस एम सेंटो जी और और फ्रिक्शन फोर्स है कितना म्यू इंटो एन उपर जो एन लगदा ना नॉर्मल फोर्स तो एन हमारे पास कितना है यह है देखो एम ए प्लस एम सी इंटो जी तो इससे हमारे पास यह फोर्स लग गया म्यू इंटो एन तो एम ए प्लस एम सी इंटो जी यहाँ इस पे न मियू एमएंप्लस हैं उसके या से उसकाट गया और यह M A plus M C equal to कितना M B आ गया M A plus M C equal to M B upon M U A को open कर दें यहां से minus M A तो यह लो M B upon M U minus M A करोगे तो इस खांसर आपको मिल जाएगा बढ़ों आगे अगला किसन देखो इसमें इसमें आपसे कर रहा है कि M mask का कोई अपने पास यह ब्लोग है और यही फोर्स क्या परदान कर रहा है उसको centripetal force M V square by R की रूप में परदान कर रहा है अब इसमें देखो एक R से उसको उड़ा दें अपन तो V का स्क्वाइर परपोस्टल टू है अपने पास 1 upon R तो V स्वान पाती 1 upon R रा गया और जो अपन J निकालते हैं होता है M V R इसका मतलब M और V हो गया परपोस्टल 1 upon R into R तो इसको साथ में अगर लिखेंगे तो J परपोस्टल टू ये R का स्क्वाइर करके और इसको अंदर ले लो यहाँ पे तो मेरे पास रगया R रूट आर तो R रूट आर की परपोस्टनल हो जाएगा ये इसका फरस्ट आंसर बन जाएगा नेक्स देखो इसमें आपसे पूछा है कि ये कोई 8KZ का ब्लोक है स्प्रिंग आपको दे रखी X और Y दोनों का सें स्रीज ओर्डर में जब ये स्रीज ओर्डर में है तो आप मालूम है जितना इसका उतना है इसका होता है तो दोनों यहाँ पर 8KZ 8KZ को रिट करेंगी तो आंसर आपका कितना है वो थर्ड हो जाएगा नेक्स देखो दो गुट के दे रखें ये पिछे वाले कुश्टन में भी था पेपर में था मुझे बादम ध्यान पड़ा ये आपने इसका कर लिया होगा यहाँ से पूछा है कि किस बिंदू पर स्पिड हो मैक्सिम होगी तो आपको मालूम है Z equal to होता है MVR J होता है MVR और आपको मालूम है कि जो भी यहाँ पे सेटलाइट की इमोशन होती है उसमें angular momentum हमेशा constant बना रहता है तो angular momentum की constant रहने के लिए MVR यहाँ पे आपको चंजरूर करना पड़ेगा अब जब एक party यहाँ पे motion कर रहा है उसका mass आपके पास constant है तो definitely V into R बराबर क्या होगा constant तो V समन पाते कितना बनपोन R होगया जहां R कम से कम होगी वहां सकी speed का हैगी maximum हैगी तो देखो आप इसमें A पे इसकी distance यह है E पे इतनी है C पे इतनी है B पे इतनी है यहाँ इतनी है सब से कम distance कहाँ पर A के लिए तो A पे speed इसकी कैसे हैगी maximum उसका answer आपका हो जाएगा second कि यह कोई हमारे पास एक capacity था उसमें aluminum की thin foil आपने कर दें insert तो उससे इसकी capacitance में क्या फरक पड़ता है तो बहुत थिन अगर आपने रखी है इसमें एक aluminum की seat रखी है बहुत कम उटाईगी है तो उससे तो capacitance में को बढ़ना फरक नहीं पड़ता है तो इसमें capacitance आपकी वही बने रहेगी तो इस कहां से आपका third हो जाएगा यह question simple आपने कर रहा है हो जाएगा भी इसमें आपको पूछा क्या है कि इस लूप पे net force कितना है और यह wire हमारे पास है infinite length का है यह wire है हमारे पास infinite length infinite length यह wire है अपने पास infinite length का है इसमें current flow और यह आई इसमें है small आई तो इसका force इस पर भी है इस पर भी है पहले इस पर इस पर निकालेंगे इस पर निकालेंगे और current की राइक्शन देर रखिए नहीं कोई इश्यों है नहीं डेफिनेटली इस पी जो फोर्स है और यह आपस सब्सक्राइब कर देंगे और हमारे पास इसकानेट फोर्स हो मिल जाएगा तो यह कुश्चन आप पर कर लेंगे भी है कि अधिक किसके सब्सक्राइब का और जो आपका लेंज दुकानियम है वो सब इसी पर एनरजी का अधर बेस्ट होते हैं कि अधिल्फा के प्रोटोन एलक्रोन के समान सम्वेग हैं उनकी मोमेंटम सेम है तो काइनटिक एनरजी और डी ब्रोगली तरंग्देरिय का आपस में क्या रिलसन है उसको देखो समान सम्वेग है तो आप जानते हैं डी ब्रोगली वेवलेंट की अगोडिंग आप देखो इसका अंसर आपका हो जाए फर्स्ट आपका सेम है अभी मास्ट पर डिपेंड नहीं करेंगे मास्ट पर डिपेंड नहीं करेंगे कौन सा एक दिस्टकारी परिपत नहीं है रेक्टिफायर कौन नहीं है तो रेक्टिफायर इसमें से कौन नहीं है रहा है कौन इसमें दिस् 46 में करा है तू नहीं है यह तो आंसर देख लिया भी ऐसे कैसे गलत बात है तो अब इसमें फर्स्ट को पंचेक करेंगे तो फर्स्ट में आपने यहां लगा दिया कोई तो फर्स्ट हाप में यह वाला कैसा है तो इससे आउटपूड निगल जाएगा अगले हाप में यह हो जाएगा फोर्वार्ड बिल्कुल ठीक है पर इसमें तो दोनुही सेम नेचर में लगा रखे हैं और रेस्टेंस भी आपने यहां अपलाई कर दिया तो अगर आप एसी ह हाप में । अच्छह पहली बात एक और हा पहले हाप में अगर यह प्लस-माईनस तो ड्रीवस यह नहीं करेगा है यह आपका रेक्टिफ हैर नहीं हो सकता है पहले हाप में यहां है यह लोग नहीं है बिल्कुल बालको यह आपका सही हो जाएगा पर सेकेंड पॉसिबल नहीं है इसी दूजरी प्रयोग में दो जीरों के बिस्त दूरी एक मिलिमीटर है और परदा उन से एक मिलिमीटर दूरी पर रखा गया है पर एक बरनी परकास की त्रंग दाख्यों पान सो नैंने मिटर है तो पते जीरी के चुड़ाइ कितनी होगी एकल स्लिट पैटर्ण के पैटर्ण के ढिस्ति में और ग्यायों ब्री जीरी के दस पूल-प्रीज प्राप्त हो जाए तो इसलिट के तो यो यह नित्त आता है और उसकी जो फ्रिंज भींट होती है वह फीटा कि टू कि वीटा कि उसमें जी जिरी के दस उचिस्ट प्राब्त हो जाएं दस उस प्राज़ाएं उचिस्ट तो टू बीटा बरावर हो 10 भीटा यह किसी है और यह किसी है यह है आपकी ऑफिर यह आगया आपका सिंगल स्लिट फ्रॉन होफर डिफ्रक्षन का मतलब यह जैसे अपन सिंगल स्लिट वाले में जो बनाते हैं पैटरन इसका है यह सैंटरल मेकसिम है उसमें डवर स्रिट वाले एक, दो, तीन, ऐसे दस फ्रिज़े बन जाएं। यह आप से पूछा है। तो इसकी लिए आप बेसिकली सुत्र है वो लगाओगे और सुत्र से इसका अंसर आपको मिल जाएगा देगा। यह तो टू, बीटा, तो उसमें आप लोगते हुए लेमड़ा डी अपॉन डी बराबर 10, लेमड़ा डी अपॉन डी बही मैं तो इसको मेरे तरह से करता हूं। कि यह थी सेंटर वाले की pleasant ने ले लिया उसमें लेंडा कैसे होता है यह अज़ी चॉरी precio डिरी ऑ तो डूञें varip E गभार यहां यहां उपनलिखेंगे लेंडा 4 यह खिसिर cafes आपके स्मोल डी होती है सिंगल सिर्ट के बीश का डिफरेंस तो यहां वेल्यू पूट करोगे तो लेमडा कर जाएगा बाकि आप आज आजाएगा कर लेंगे दोनु तरंगे किषको ट्रांस्टर करती है जो आपको है वो मिलने वाला है हमे needle हा कितना रहता है one ratio one ratio one ही होता है है ना तो इसमें कोई क्यों स्मीज़ता है नी आपने इसको पढ़ रखाए तो अब हम से dungle three को यह समात करते हैं पर समात करने से पहले बहु फिर कह रहा हूं paper की planning ठीक से करो तभी आप शान्दा फिजल प्राप्त कर पाऊगे ओके थैंक्यो जैसी एल्सी गुडबानिक स्टुडेंट्स हम बात कर रहे हैं डीशीम दंगल 3 के सोलुशन के बारे में तो देखिए फुल सलेविस का हमारा जो पेपर है उसमें पहला 51 कुंबर कुश्चन विच आप फॉल्विंग इस एक कॉंप्लेक्स सॉल्ट है कोंप्लेक्स सोल्ट कॉंट सा पुछ रहा है के सील एमजी यह जी छो है वो स्मॉल लेटर में बच्चो मजी शील टु आई के सील एमजी क्योन काने लाईट city किखन यह डबल सोल्ट हो गया और यह हो गया आपका फैरेस अमोनियुम तर्थी मोहर सॉल्ट यह वह डबल सॉल्ट हो गया बच्चो यह एलम हो डबल सॉल्ट यह ढबल सॉल्ट हो गया यह आपका कॉंप्लेक्स सॉंट फॉर्थ i is and इसको आप ऐसे लिख सकते हो के फोर एफ़ी सी एन शिक्स यह आपका है इस इस एक कॉम्प्लेक्स साल्ट तेगा नेक्स चलते हैं कि अई हिप ट हर तो नंबर कॉस्चेन विचरह इस इस तबॉरम नाइट्राइड से इस तरह से आते रहेंगे ज़या तो बॉरॉर नाइट्राइड बोरो नाइट्राइड से तो एस तुर्यंगे स्ट्रक्चर भी कैसे होती है लेड़ स्ट्रक्चर तो फस्ट एंसर करेक्ट आजे है कि रेफेट कि सेम इस तो बोरोज बोरोजिन हो गया इन ओर्गनिक बेंजिन होता है तो और यह आपका बीफॉर सी यह आपका हो गया बोरों का compound है और काफी hard होता है ये tetra boron carbide है ये और ये काफी hard compound होता है इससे bulletproof jacket बनती है तो ये नहीं होगा पहला answer तो आपका next चलते हैं find the incorrect match incorrect match पुछर आपको AL, C,L, C,Look,3 centred 4 electron bond है सभी बात है ये क्योंकि स्ट्रक् zalई है AL, CL, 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 फिर आता है AL, C,L CL और ये CL ये वेकर्ण हो गया तो यह इसका लोन पर इसको डोनेट करेगा ये लोन पर इसको डोनेट करेगा तो 3-centered और 4-electron bond आ गया इसमें तो पहला हो गया पिर सेम SI ही All-carbon-sp3 hybridized तो यह सभी हाइबिदाजन-sp3 होता है इसमें भी यहां पर Cl-cs3 आजाएगा फिर i2-cl-cl-cl-non-planar ये गलत हो गया बच्चों ये तो प्लेणनर होता है यह सीरुंदा है यह तो क्या होता है अब इसके पास एक लोन पेर हो गया अब और बिलो दे प्लेन तो ये इसका प्लेनर स्ट्रक्चर आ जाएगा और B2S is a non-planear and non-polar non-polar बोल रहा है तो ये ठीक है आपका non-polar ही होता है incorrect match पुछ रहा है आपको I2CLC is non-planar तो प्लेनर स्ट्रक्चर होगा तो third answer is correct third answer is correct next चलते हैं 54 नंबर कुश्चन which are following not a method of concentration of ores metallurgy का कुश्चन है ये आपने याद किया magnetic separation, gravity separation, flotation ये तो होता है smelting तो अलग हो गया smelting तो carbon reduction method होता है बच्चों, concentration method नहीं होता fourth answer is correct next चलते हैं करेक्ट ओर्डर आफ साइज देखे निकल, pd, pt तो निकल के नीचे आता आपका ये निकल आ गया इधर pd है और इधर pt है तो इन नीचे की तरफ साइज बढ़ रहा है लेकिन इन दोनों का साइज ओल्मोस्ट क्या होगा same lengthenoid contraction के कारण lengthenoid contraction lengthenoid contraction से तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट next लेते हैं कि अब आ रहा है melting point किसका जो है highest है melting point किससे देखते है lattice energies देखते हैं बचो तो lattice energy देखो क्या होती है lattice energy inversely proportional to size होती है catein ले लो चाहिए 9 ले लो अब यहाँ पर catein तो constant anine anine का size क्या है small है तो यहाँ size जो है कम होगा तो lattice energy ज्यादा होगी lattice energy directly proportional to melting point देखो यह lattice energy बढ़ेगी तो melting point बढ़ेगा और lattice energy कम होगी melting point कम होगा तो first आजेगा आपका बच्चो कि first में आपके पास size क्या है fluoride का छोटा है तो lattice energy ज्यादा तो melting point भी ज्यादा होगा अगला question चलते हैं 57 नंबर question सियो डिस्टेंस वियो सीध है वियो ठीक है रस्पेक्टिली तो आपको पुछा है सियो के देखो यहां वी आगे आपके पास यह पास वे चोषट है जैसे यह बेक बड Works यह ले और जैगा तो यह और ज़्यादा करेंगा तो यहांपर यह order co का क्या होगा bond order decrease होगा तो bond length क्या होगी increase होजेगी बच्चो नेगेटिव चार्ज वाले की bond length ज्यादा आएगी तो second answer is correct synergic bonding बैक बोन्डिंग CA3P2H2A प्लस B देखिए इसकी reaction कराएंगे CA3P2 प्लस H2O से तो यह बन जाएगा calcium hydroxide और प्लस Phosphine gas pH 3 तो यह B gas बन गई आपकी और उसके बाद में आपके पास आ रहा है यह जो B gas बन रही है फोस्पिन pH 3 react with HI तो विच गिव फोस्पोनियम आयोडाइड यह बनेगा C अब इसकी reaction फर्दर आप के उसे करवाते हो तो क्या बनेगा pH 3 वापिस प्लस के आई प्लस H2O तो आंसर आपको दीग गया है पता चल गया second answer is correct which one would be the incorrect, incorrect पुछ रहा है तो PSIH3 is the planar, planar कैसे हो सकता बचो देखो यह loan pair है इसके पास यहाँ SIH3 है तो यहाँ पर देखो synergy मैं कहूं यह बैकबोंडिंग का जो concept है वो यहाँ पर नहीं हो पाएगा जैसे आपने यह कहते हैं बैकबोंडिंग के लिए अच्छी होती है फिर तीनों तरफ से equally बैकबोंडिंग के chances होते हैं तो यह प्लेनर नहीं नोन प्लेनर ही रहेगा तो यह पहला तो आपका करेक्ट है नोट नोट इनकरेक्ट बोल रहे है कौन सा गलत नहीं है नोट इनकरेक्ट कौन सा ऐसत्य नहीं है यह पूछ रहे है तो ऐसत्य नहीं है इसका मतलब है तो पहला तो आपका गलत होगे दूसरा देखें आपन यह लेविस बैस यानि नौट इन्करेक्ट का मतलब है इसका महला कूरेक्ट कॉन सा है यह देखना अपने को तो पहला तो आपका क्या हो गया गलत हो गया यह बोला प्लेणर जबकि वह रही नोन प्लेणर अब यह लूइस बैसिट सेंथ ना इसमें देखो यहां पर आप यह ये सेकंड पीरिड हम थर्ड का आ गया तो इस इसमें क्या होगा बैक बोर्टीग होने से में क्या हो जाएगा इसकी बेसिक स्थेंद कर championshipी बच्छो ऐसे ये लोँन्म है और ये लोन पेर उसमें चला जायगा बैकंट और्बिटल में फिर BF3, BF, BF bond length order. यह गलत हो गया, क्योंकि हाइबरड़शन यहाँ SP2 है, और इधर SP3 है. तो bond length जो है, BF4 में ज्यादा आएगी, इसमें bond length कम आएगी. इसमें P5D effective back bond is present in NCl3. यह भी गलत हो गया. P5D back bonding, effective bond, क्योंकि इसमें more electro negative है, nitrogen और वेसे अपन करते हैं, nitrogen, chlorine में almost same सा होता है, तो यह loan pair अपना क्या कर डोनेटी नहीं कर पाएगा, तो यह अपना second answer is correct. नेक्स्ट चलते हैं. Which of following is most stable compound? HOCl, HOCl, देखिए सबसे जाइस stable compound हो गया आपका, first HClO4, देखिए यहाँ पर HClO जो होता है न, HClO, आप यह देखो, HClO के अंदर, यहाँ पर bond length जो आएगी आपकी, वो कम आएगी, जैसे यह bond length आएगी, वो कम हो जाएगी, वो highly unstable हो जाएगा, इसलिए HClO क्या होता है, oxidizing agent की तरह behave करता है, HCl प्लस O, ठीक है न, यह सबसे, अब HClO4, इसमें bond order सबसे जादा आएगा, bond order देख लो आप तो, यहाँ पर, CLAO4 negative जो आप लोग है, तो CLAO bond order आएगा न, वो maximum आएगा, इस maximum, तो stability भी maximum आएगा, तो answer हो गए, first, next, चलते हैं, the magnetic moment of nixt iron is found to be 0, magnetic moment, 0 बता रहा है, इसका मतलब, mu0 इसका मतलब, unpaid electron 0 बता रहा है, ठीक है, तो monodented anionic ligand बोल रहा है, यहाँ पर, तो nickel plus two oxidation state में हो गए, बच्चो, और monodented anionic ligand है, तो nickel में आप देखिए, 3D84S2 होता है, तो यह S वाल इलेक्टोन चले गए आपका, तो D आपके पास क्या बच रहा है, ठीक है, अब यह यहाँ पर 0 बोल रहा है, तो इसका मतलब, आपने कोई यह electron भी यहाँ लाना पड़ेगा, अब यह यहाँ लाना पड़ेगा, तो यह D वेकेंट हो जाएगा बच्छो, यह S हो जाएगा यह P हो जाएगा, तो यह हो जाएगा DSP2 हाइबरडाशन, आपका थार्ड एंसर इस करेक्ट, यह आपको अच्छे से याद होना चाहिए, इन औरगनी का बड़ा पेमेस कोशन है, कि एक क्रोमेटाइन होता है, एक डाइक्रोमेटाइन होता है, तो डाइक्रोमेटाइन तो इसिडिक मीडियम स्टेबल होता है, और क्रोमेटाइन होता है, बेसिक मीडियम में, तो यहाँ एक्स क्या आजाएगा बच्छो बेसिक मीडियम ओच माइनस बेसिक आजाएगा और वाई जो आएगा वह एच प्लस मतलब एस इडिक आजाएगा ठीक एक एसेडिक हो जाएगे बेसिक और ये यहां देना बड़ा फेमोज क्षेंट है करोमे डाणड़ी में डाण़ीsty मीडियम होता है तो यहा एक्सच आएगा देख्र लो यह में में श्चाँग्स स्टेवल है और यो बेसिक मेडियम स्टेवल sempre अब आपके पास आ रहा है और गेनिक का कुश्चन इसका नाम होगा टू मिथोक्सी प्रोपेन वन टू थी सही है फिर यहां लोवे स्लोकेंट से नंबरिंग करोगे तो वन वन टू हो जाएगा टू इसके बाद में टू मिथाल प्रोपेन टू ओल ठीक है यह भी यह नंबरिंग होगी इसकी तो यह एबीसी तीनों करेक्ट हो जाएंग बच्चो नेक्स चलते हैं कि नेक्स आईए विश शोड़ा टॉटो मेरिजम टॉटो मेरिजम कौन सा शो करेगा अल्फा एच कंटेंडिंग वाला एल्फा होने चाहिए तो देखिए यह अल्फा एच है इसमें भी अल्फा एच है ठीक है और इसमें भी अल्फा एच है लेकिन इसमें कोई अल्फा एच नहीं है तो आणसर आजेगा A, B, C नेक्स चलते हैं सबसे ज्यादा च्टेबल औरल influammies नहीं सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा है कि तो डिडियेट्यी पटो इसक्राइच अधरत reduce इलेक्ट्रोन विड्रोविंग इफेक्ट इडबलू जी स्टेबिलिटी ओफ कार्ब एनाइन की बात है यह तो आंसूर आपका फस्ट हो गया करेक्ट ओडर ओफ एसी डिटी एसी डिटी का करेक्ट ओडर क्या है यह पुछ रहा है तो अब आप यह देखोगे कि इसमें बच्चों क्या गया और तो इफेक्ट आ गया और इधर लग रहा है प्लस एम और माइनस आ ही लग रहा है प्लस एम डोमिनेंट हो गया तो यहां आपके पास देखो और इधर इसमें कोई ड्रोविंग गृप है यह नहीं यह डोनर डोनर वाला ब्लास्ट में आ जाएगा तो सेकंड एंसर इस करेक्ट कि पर देखो जाएगा यहां पर प्रोटोनेटर्टीं साइट आएगई विच्छौ कि यहां पर बेस प्रोटोनेट इन थाएग उच्गर गैस्ट्रो शिकलेख पर jako अजाएगा डिर्टे क्यों इस तो बन जाएगी के अपके पास तो फस्तों जाएगा सब्सक्राइब यह लोन पर यहाँ जाएगा यह यह जाएगा तो यह प्रोट्वन के लिए एक अजोया वही तो ऑक्सीजन वाला तो कभी आए गई यह भी ओक्सीजन वाला हो गया verified um था अजया और यहां पर नाइट्रोजिन पर वैसे पहले से पोजीटीव टो हमारे पास डॉबल वॉंड यहां लॉन पर यह यहां पर भी किन डॉबल वोंड पर जो नाइट्रोजैन है वह ज्यादा एक बेस्ट डोनेटिंग साइट बनेगे आपके तो फर्स एंशर इस करेक्ट नेक्स्ट देखिए बच्चो फीजिकल केमिस्ट्री का सॉलुशन का कॉश्चन आ रहा है इस फाल्स हैग विछ ददर ठी सो लुश्चन अनेल लेवल आईजस और के कम्सांटेशिन दे आपको अलग-अलग कि मौन्ट अफ स्कुछ रहा है कि यह अने जिल की मता है फ्रॉंग elex कि स्ट्रॉग ist्टॉग इलेक्ड राइट है है और strong electrolyte जो होता है वो concentration पर depend नहीं करता है weak वाला करता है तो one factor तो सब में equally रहेगा तो third answer is correct next आए the pH of the solution where the aqua solution of the strong acid pH 5 equal to volume of aqua solution of strong acid pH 3 दो acid को mix कर दिया आपने तो resultant की pH पुछी है तो आप क्या बलोगे nv equal to n1 v1 plus n2 v2 यह ले लो और यह आपके पास क्या final concentration लेनी है तो यहाँ आपके पास पहले वाले का जो pH आरा इसका मदब यह हो गया आपका 10 पावर माइनस 5 इंटू v कर लो 10 पावर माइनस 3 इंटू v कर लो और वोल्यूम क्या हो गया डबल हो गया तो 2 v कर लो ठीक है बच्छो तो यह आपके पास आजाएगा n final तो यह कितना आ गया यह आपका 10 पावर माइनस 5 इंटू 55.5 हो गया अब इसका लोग ले लीजी आप इसका लोग लोग यह आपकी कंसंटेशन हो गया एक तरह से मैं बोलूं कि एच प्लस कंसंटेशन है आपके फाइनल तो अपने को पीच निकालनी है तो पीच होता है माइनस लोग एच प्लस आएन कंसंटेशन माइनस और यह रख देंगे 10 पावर माइनस 5 इंटू 55.5 तो यह लोग ले लोग तो यह आजाएगा 5 माइनस लोग 55.5 तो यह बच्छो आएगा 3.3 नियर अबाउट यह लोग 50.47 तो पॉइंट 8.7 के अप्रोक्षिमेट आप माइनस कर दो इसमें से तो 3.3 तो आपका अंसर हो गया फस्ट वेल पोपिलर कोश्टन है कई बार एग्जाम में भी पुछा गया यह नेक्स्ट देखते है पन दे क्वांटिटी ओफ चार्ज रिक्वाइड टू ओप्टेन वन मॉल ओफ अलूमिनियम प्रॉम एल टू ओ ओ त्री ठीक है तो एलूमिनियम जेखो एल पर चार्ज होता है प्लस थ्री तो यह थ्री इलेक्ट्रोन लेकर के यह कनवर्ट होगा एल में तो इसका वन मॉल जो है कि उसके लिए कितने चार्ज की रिक्वाइर्मेंट है, देखलो अब आपने यह करते हैं कि वन ग्राम इक्विल इंडिकल वन फेराडे होता है तो यहाँ पर तीन इलेक्टरोन आ रहे हैं, थ्री इलेक्टरोन का मतलब यहाँ पर क्या होगे, थ्री फेराडे हो जाएंगे फ्राडे चार्ज होगा है, तो यह आजाएंगा तो आपका थार्र एंटर इसिक्रेक्ट विच्व फॉल्विंग इंकर्ट अबावट वडॉर्ड वेक्टरोन इंकर्रेक्टरोन पूछ रहा है, गलत the order of reaction can be fractional number, maybe fractional, maybe zero order of reaction is experimenting determined, ये भी ठीक है बच्छो, हम experiment determine करते हैं, इसको, the order of reaction is the sum of the power of molar molar concentration of the reactant the rate of association, ये भी ठीक है, all are correct, बुरी कोई भी incorrect नहीं, सारे इसमेर नहीं है, तो यह आपका केमिकल काइनेटिक का कॉश्चन हो गया है नेक्स्ट कॉश्चन आ रहा हमारे पास H2O2 का यहां रॉल पूछ रहा है तो आपको पता है तो आपको पता है यहां पर फोर में है और यह आ गया यहां पर जीरो में इसका मतलब यह इलेक्टोन ले रहा है लेता है वो ऑक्सडाइजिंग हो गया इसका मतलब बच्चों यहां पर भी यह भी रिडूसिंग एजेंट हो गया है यह उक्सडाइजिंग हो गया है तो बोथ हार रिडूसिंग एजेंट यह और भी दोनों के अंदर नेक्स्ट कुशन आ रहा है आपका और्गेनिक का बी आर टू एफी बी आर थ्री यह लुईस एशिट हो गया आपका और यहां पर इलेक्ट्रोफाइल हो गया बी आर पोजिटिव यह होगी खいつ konsant e lakford पॉलिक सब्सिट बीए यह ए एलेक्ट्रोफल अटेक ओं इलेक्ट्रोफनिक्ट आर बीच्ट साइक्ट दो देख है बच्छो यहां पर यह एलेक्ट्डौण ऑगे आपका ठीक है तो यहाँ पर यह पोजिशन होगी इसकी ओर्थो यह होगी पैरा और यह मैटा पोजिशन मतलब यह हम यह कहेंगी यह और तो पोजिशन यह मैटा और यह पैरा पोजिशन पर देख लिए जी मेजर प्रडॉक्ट आएगा जो पैरा से आएगा और तो पर भी आ सकता है लेकिन और तो देखो यह और तो यहां पर देखेंगे यहां पर इसके कोडिंग आए गए नहीं और यह गलत है तो आपका सेकेंड एंसरी इस करेक्ट यह सार का कुश्चन हो गया नेश्ट कुश्चन पर पूच्छन पर पूच्चन है यूजज पर पूच्छ रहा है बचो पलिस्टआईरिन घ्लिप टेल ज्रीप टेल क्या होता क्लिपल का पैंट और लिकर्स में यूज यूज रिख का यह का पूच्छी मेल पूच्छ गया एं रिच्व सीन faith असम या यहां पर यह 2 option cancel हो गए आपके आप आएगा फॉर्थ और फर्स्ट मेसे तो अ में देखिए पोली स्टाइरिन है और पोली स्टाइरिन जो है manufacturing of toys पोली स्टाइरिन जो है manufacturing of toys में आ रहा है तो आपका आप ए में थार्ड आ गया और बैकलाइट जो है मैनुफेक्ट्रिंग कम्प्यूटर डिस्क वगरा यह जो है बैकलाइट से बनती है तो डी करेक्ट हो गया आपका ठीक है यह पोलीमर का कुश्चन है जाब मोनोमर यूनिट आपको सारी याद हो निची ठीक है अंधिशनाikum को म है अ से की आइटेरंटिफाय क्रेक्ट स्टै soap incloud 치 Hyundai system 404 इर्रिवर्षिबल एडिवर्सीबल अगर्लेटिप्ट्र यह गलत है सिस्टम की एंट्रोपी कभी जीरो नहीं होती बच्चो डेल्टा एस सिस्टम की जो एंट्रोपी है वो नौट इक्वल जीरो तो पहला आपका क्या होगा है गलत करेक्ट स्रेटमेंड नहीं है यह फिर इन फ्री एक्सपेंशन ऑफ गेस्टेंपरेचर रीमें सेम यह ठीक लिक्विड की स्टेंडर्ड एंटल्पी जीरो होती है लेकिन यह तो गेस दे रहा है तो यह गलत हो गया आपका फर्स्ट गलत हो गया तो आनसर आपका सेकेंड इस करेक्ट कि छूज़ देक क्रreakट मैच हच तो और यह इस्टो पुछ रहा है खोला न непोट अल्क कि घरर को आपकिन लेकिन एक आयरील हलाएड न च्थ召ाट होना सेके तो यह तो क्या है यह भी एलिफिटीग है और यह भी एलिफिटीग ही हुआ तो यह वूड़ फिटिग नहीं हो सकती गलत है फिर सेंड में रीक्शन में यहां CU-CL आएगा यह कोपर दे दिया यह गलत हो गया यह रॉंग रिएक्शन हो गई पिर आता है CS3-0 इलेक्ट्रोललाइसिस इसको बोलते हैं कोलवे इलेक्ट्रोलाइसिस रिक्षन, not a call-way reaction only call-way नहीं call-way इलेक्ट्रोलाइसिस बोलेंगे, तो all are incorrect, अब देखिए इसमें बहुत जल्दी से कई बच्चों का silly mistake भी हो जाता है यह पढ़ने में क्या आता है जल्दी से पढ़ाएंगे तो यह तो इलेक्टोलाइस इसको कोलवे रिक्षन बोलते हैं तो यह गलत हो जाता है ज्यान से पढ़ना इसको तो इसा आंसर क्या आएगा फोर्थ इस करेक्ट CH3, CH, CHO react to give the product given in the column यह रिक्षन इधर रिक्षन करके इधर प्रोड़क्ट बनने वाला है तो टोलन रिजेंट आप जानते हो क्या होता है टोलन रिजेंट जो है सिल्वर नाइट्रीड का बेसिक मीडिय में सोलुशन होता है ठीक है तो टोलन रिजेंट अब एल्डी हाइड में good reducing property है यह oxidizing agent होते है तो एल्डी हाइड को यह acid में oxidize कर देंगे तो टोलन रिजेंट क्या करेगा इसको acid में ले जाएगा acid का option एक ही दिख रहा है मेरे को तो ए में आपका third correct है यह गलत होगा यह गलत होगा आप देखिए B में चले sodium borohydrate reducing agent होता है double bond effect नहीं करेगा और CHO को case to watch में convert कर देगा तो double bond effect नहीं होगा इसका अमलब बी में second आ रहा है बी में second आ रहा है तो बी में second आ रहा है तो बी में second आ रहा है इस ही में तो answer आपका third is correct 77 में third answer is correct ठीकर next चले consider the following statement neutralization enthalpy for reaction between the enneau chand H204 is 57.1 kilojoule 1 mole H2 is formed सही है यह क्योंकि strong acid or strong base का neutralization reaction में 57.1 kilojoule energy ही निलीज होती है और आपने क्या सकते हैं कि हो H2 की formation के equal होती है entropy of the old substance at 0 Kelvin is 0 यह गलत हो गया लिजुँ वसे क्ष्ट्राइन सबस्टान साने चाइब और एक ideal temperature पर और क्ष्टलाइनodel और क्ष्टलाइन क्ष्टलाइन सोलीड होते हैं अनकी entropy is zero होती है और सोब्स्टेंस की नहें होती है यहां क्या है ओल क्ष्टलाइन सोलीड अनने चाहिए था तो यह गलत statement आपका बी गलत है फिर H2, Half H2, H2 सुपर यह ठीक है, Monoclinic आ गया, यह अपने ले लिया, रिपरजेंट, इसे formation को रिपरजेंट कर रही है, select the correct statement, तो इसमें बच्चों क्या आएगा, A, A ठीक आपका, B नहीं आएगा, A और C, A और C is correct, तो यह आपका third answer is correct, नेक्स सलते हैं, यह आपने पड़ा हुआ है, यह है, CO group, देखो किस में convert हो रहा है, CH2 में convert हो रहा है, CO group CH2 में, reduction है यह, और reduction में, एक होता है, Clemension reduction और एक Wolf-Kishner reduction, तो Wolf-Kishner reduction जो होता है, वो acid sensitive group के लिए suitable नहीं होता है, यह acid sensitive group आ रहा है, यहाँ पर यह acid sensitive group है, acid sensitive group बोलते हैं, उसको, उसके लिए Clemension not suitable, zinc plus HCl की presence भी होता है, और यह आपका hydrogene और basic medium में होता है, तो Wolf-Kishner reduction जो है, वो suitable होगा, अब इसमें होने में जो Clemension भी हो सकता है, लेगिन, यह acid sensitive बेस के लिए Clemension not suitable, तो answer second is correct, 18 number question, identify correct option, VRMS 2RT, यह गलत हो गया बच्चो, 3RT upon M होता है, VRMS, root mean square velocity, VRMS, यहाँ देखिए M के directly proportion नहीं होगा, गलत हो गया, T के यह भी wrong हो गया, फिर आता है VRMS, VRMS ज़्यादा होता है, VMP से, क्योंकि यह होता है, under root 2RT upon M, VMP, और यह होता है 3RT upon M, तो none of these आजाएगा आपका, 81 में आईए, 81 में बच्चों देखो, यह हमारे पास है CYS, CYS Alkin है, और CYS Alkin पर, हम के मनोफ 4 का bare recent selection करते हैं, bare recent, तो CYS का SYN addition होता है यहां पर, SYN, और यह बनेगा MISO compound, क्या बनेगा, MISO, MISO का मतलब यह हो गया, कि सेम साइड में सेम गरूप आजाएगे, OH, OH, M, E, M, E, sorry, इधार H आएगा दोनों तरफ, M, E, यह, तो यह MISO आजाएगा, plane of symmetry आगई इसमें, इसके बाद में हमारे पास है, paroxy acid, और यह लिखा है, तो इसमें क्या बनेगा, बच्छों हमारे पास, SIS में, यहां anti-edition होगा, SIS में क्या होगा, anti-edition, यहां पर SYN addition हो, यहां anti होता है, तो यहां पर क्या बनेगा, आपके पास, मतलए कि यह कहूँगा कि, रैसेमिक मिक्षर बनेगा आपके पास, एक तरह समें कहूँगा कि, इस तरह की गुरूप मिल जाएगा, आपको, O, H, H, SORRY, O, H, H, इस यह गुरूप आएगा, इनेंशियोमर मिलेंगे आपको, इनेंशियोमर, तो यहां आपके पास, यह दोनों कभी mirror image नहीं हो सकते, तो डाइस्टिरियोमर होंगे दोनों, तो A and B are diastron to each other, second answer is correct, during the electrolysis, how many faradays are required to oxidize 2 mol of C2O4, 2 CO2, देखे, C2O4 2 negative है, इसमें आना चाहिए, CO2 और प्लस 2 mol electron, तो बच्चों देखे, इसके यहां पर 1 mol से 2 faraday आ रहे हैं, 2 faraday, तो यहां 2 mol से किते आएंगे, 4 faraday, तो answer कौन सा होगे, 4th, बेल्कुल सिंपल सा question है, यह reaction आपको याद होंची, OxyO2 देता है, 2 electron देता है, 2 electron देता है, 2 faraday आ जाएंगे, 4 electron देता है, 4 faraday आ जाते हैं, पहले में, अल्कॉली क्योच आ रहा है, A मेजर बन रहा है, पोटेश्यम टर्सरी ब्यूटोक्साइड आ रहा है, B बन रहा है, तो अल्कॉली क्योच की परजेंस में, बच्चों मेजर प्रडॉक्ट होगा, 2 butyne, ठीक है, और पोटेश्यम टर्सरी ब्यूटोक्साइड बल्की बेस होता है, तो बल्की बेस के केस में, यहां पर जो मेजर प्रडॉक्ट आएगा, अब यह क्या करेगा, यहां से हाइडरोजन रिलीज करेगा, यहां से हाइडरोजन बल्की निकालेगा, और यह डबल बॉंड आकर यह निकल जाएगा, तो यह यहां आएगा 1 butyne, 1 butyne और 2 butyne दो प्रडॉक्ट बढ़ेगे, पहले में अलकोली के ओच में सेजेब के अकोर्डिंग मेजर प्रडॉक्ट बढ़ेगा 2 butyne, दूसरे में प्रटेंट रिस्प्रडॉक्ट हापमान प्रडॉक्ट मेजर प्रडॉक्ट तो दोनों बच्छों आपको तसला लगया, constitutional isomer होगे, यानि दोनों position isomer होगे, third answer is correct. Next देखिए, अपना जो question आए रहा है, electrochemistry का, 4.01HC, solution, delta M, ठीक है, lambda M देदिया, conductance देदि, molar conductance, ठीक है, पहले आपका concentration पर है, फिर zero concentration, infant dilution के उपर, तो बच्चों देखो, क्या होता है, weak electrolyte होता है, उसका अपना अल्फा निकालते है, lambda M upon lambda, not, यह होता है, ठीक है, lambda M upon lambda, तो यहाँ आपको पास पहले, alpha निकाल लीजिए, यह आगा, 10 upon 400, 1 upon 40, यह alpha आगया, अब weak electrolyte, k निकालते हैं, k क्या होता है, c alpha square होता है, नीचे 1 minus alpha होता है, जिसको अपन अप्रोक्सिमेट, c alpha square लिख सकते हैं, तो value रख देंगे, k की coding, c concentration किता है, 10 दस to power minus 2 हो गया, 0.01, और alpha हो गया, 1 upon 40 का square कर लेंगे, यह solve करेंगे, तो यह approximate बच्चो आजाएगा, 6.4 इंटू 10 पावर minus 6, तो approximate 6 इंटू 10 पावर minus 6 लिख सकते हैं, तो देखो इसको है न, यहाँ थोड़ा सखी कर लेना, यह minus 6 आएगा बच्चो, 5 नहीं आएगा कभी भी, तो इसके according, जो है 4th answer is correct, देखो otherwise निस्तों क्या है, इसमें कोई option set नहीं बेठेगा आपका, क्योंकि यहाँ पर थोड़ी सी mistake होगी, पावर minus 6 आएगा, minus 5 नहीं आएगा, और कोई option बेठेगा नहीं, यह तो होगा नहीं, ठीक है, तो 4th answer correct, अब आरा आपके पास equilibrium का question, which of following mixture constant is a buffer solution, buffer solution पूछ रहा है, तो V-Casid और V-Casid का conjugate, strong base के साथ में buffer बनता है, तो यह buffer होगा, इसके बाद में आता है Na2CO3 ये भी देखो वीक एसिड कार्बोनीक एसिड हो गया ये भी वफर हो गया लेकिन ये तो कभी वफर हो गया ये भी वफर नहीं होगा क्योंकि इसमें तो क्या सॉल्ट है और ये भी दो सॉल्ट है है? तो पॉंचर होगया फस्स्ट एन्हों सेकेंड थार्ड करेक्ट आपने पड्रत existed होता है बएसी के साथ हो साथ में इंवे उसका फिर वीक हैसे宦 का इसिद्रोड स्राइटок के साथ हो तो एसेटिक और बेसिक दो बफर होते हैं आपके पास न्यूट्राइल वाले इतने ज्यादा अफेक्टिव नहीं होते हैं दोनों वीक वीक होतो अब आईए नेक्स्ट क्वेश्चन में 86 में 86 नमबर देखे हैं अब प्लस वन ऑक्षिडेशन स्टेट तो प्लस वन ऑक्षिडेशन स्टेट मतला अपन अलूमीनियम गेलियम इंडियम थेलियम अलूमीनियम गेलियम इंडियम और थेलियम तो प्लस वन ऑक्षिडेशन स्टेट की स्टेबिलिटी तो बढ़ती जाएगी due to inert pair effect due to inert pair effect inert pair effect के कारण stability जो है वो बढ़ेगी आपकी तो देखे इसमें aluminum आ गया gallium आ गया indium आ गया थेलियम आ गया तो यह first tensor is correct first tensor is correct हो जाएगा बच्छों next चलते हैं 87 कि identify the statement that is not correct for as far as structure of di-boran di-boran की structure आप जानते हो कैसी structure होती बी-2-6 यह है है एच यह है है यह होता है तो दे देर आर टू ब्रीज हाइड्रोजन एटम इन दे डाइबोरेल तो यह सही है यह यह ब्रीज हाइड्रोजन होते हैं और यह टर्मिनल हाइड्रोजन होते हैं टर्मिनल फोर होते हैं ठीक है तो इच बोरोन एटम फोर्मस फोर बॉंड इन डाइबोरेन इच बोरोन एटम फोर्म फोर बोरोन बॉंड इन डाइबोरेन सही चारे बंड बन रहे है नोट इन डा सेम प्लेन सही है तर्मिनल हाइड्रोजन प्लेन में होते हैं और ब्रीज हाइड्रोजन अब और विलो दा प्लेन होते हैं नोन प्लेनर स्ट्रक्चर होती है यह, फिर आता है, ओल बी-एच बॉंड इन डाइबोरेन आर सिमिलर, यह गलत है, यह इनकरेक्ट है, क्योंकि देखो यह जो टर्मिनल हाइड्रोजन होते हैं, इनका बॉंड स्टेंथ कम होता है, और ब्रिज बॉंड का ज्यादा होता है, य इसलिए ब्रिज बॉंड हाइड्रोजन है न, वो कभी ब्रेक नहीं होते हैं, टर्मिनल हाइड्रोजन पार्टिस्पेट इन दर केमिकल रिक्षन, तो यह आजाएगा आपका आंसर फोर्थ, 88 नमबर कोश्चन, विच ओफ फॉलोविंग, प्रोपर्टी इस नॉट रिलेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे पर्मानेंट ब्लीचिंग यह गलत है यह ब्लीचिंग करता ही नहीं है यह तो एक स्ट्रॉंग ऑक्सिडाइजिंग एजेंट है यह पर्मानेंट ब्लीचिंग नहीं करता है तो आंसर फॉर्थ इस करेक्ट 89 नंबर कुश्चन consider the following statement R2SiO is a repeating unit of the linear silicon यह गलत हो गया क्योंकि R2SiO अपने को पुछना है इसमें consider the following statement ठीक है R2SiO इसमें देखो silicon अपने ऐसे लिख देंगे आर आर यह ओ हां तो यह तो basic unit हो जाएगी आपके यह तो ठीक है आपका correct है यह तो linear silicon का basic unit हो जाएगा यह correct है आपका फिर R2Si इसमें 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 यह आएगा आपका cross इसके लिए देखो linear के लिए R2SiCl2 होना चाहिए इससे linear आता है इससे linear बनेगा लेकिन इससे linear बनेगा तो बी आपका गलत हो गया silicon can be used as a heat insulator यह सही है आपका यूज आपको याद करना है silica SiO2 HF में क्या होती है soluble होता है glass जो होता है silica होता है केवल A की acid में dissolve होता है hydrofluoric acid यह आपने पढ़ा हो वेल पोपिलर है तो answer हो जागा ACD second is correct next question number 90 when MnO2 is heated when MnO2 is heated with fused MnO2 को के साथ heat करते है न बच्चो तो बनता है K2 MnO4 K2 MnO4 बनता है और यह green color का होता है कैसा होता है यह green color का तो यह आपका answer होगा third K2 MnO4 को further oxidize करते है basic medium में K2 MnO4 तक बन जाता है फिर इसको अलग-अलग medium में अपन oxidize करते हैं तो K MnO4 बनता है तो MnO2 पाइरो लूसाइट बोलते है इसको क्या बोलते है पाइरो लूसाइट और यह K MnO4 का preparation method में यह यूज करते है इसको नेक्स्ट चलते हैं पन पूछा जाता है नेक्स्ट चलते हैं पन 92 इन एंटी फ्लूरेट स्ट्ट्चर ओफ आइनिक सॉलिड रेश्यो ओफ co-ordination number is anti-fluoride होता है बच्चो NA2O, sodium oxide को बोलते है anti-fluoride, ठीक है अब आप NA2 type की structure है, sodium कहाँ पर होता है tetra ideal void में होता है और oxide कहाँ पर होता है FCC arrangement में होता है और FCC में आप सुलोu, tetra ideal void कितने होते हैं हो जाएंगे यह 4 है तो यह हो जाएंगे 8 तो 1 इस्टू 2 का रेश्व आएगा कोडिनिशन नंबर का तो 1 इस्टू 2 सेकेंड इस करेक्ट ऑक्साइड एफसी से अरेंजमेंट में होता है होता है तो अपने कहेंगे कि एक सोडियम आठ फ्लोरेड से स्राउंड होता है एक ओक्साइड वह चार फ्लोरेड से स्राउंड होता है इस तरह से हम कह सकते हैं 4 इट का रेश्व आ जाएगा कि तो आनसर सेकेंड हो गया आपका कि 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 नेक्स्ट विच अफ्ट्रीक स्पीशीज एंफो टेरिक पुछा रहा है जो प्रोटोन डोनेट भी कर सकता है प्रोटोन एकसेप्ट भी कर सकता है बोट स्पीशीज तो हैच्टु ओटू पीओ फोर ये करेक्ट आपका इस पीओ थ्री टू नेगेटिव एच्टू ओ कार्बोनेट ये कार्बोनेट नहीं आए गलत हो गया आपका एच्टू पीओ टू यहां एच्ट हटा दीजिए बच्चो ये एच्ट नहीं है ओक्जलेट है तो यह भी गलत हो गया आपका अब यहां पर देखो इसकी बैसीयटी वन ही होती है तो यह एक प्रोटन दे भी नहीं सकता अब भी अन्लीख सकता एकसर्फट कर सकता है एच थ्री पीओ यॉफ्सटरी बबालो किती होगी इसकी होगी वान और एच्टश थ्री पीओ थ्री बैसे से नेक्स्ट चलते हैं देखे यहां पर C2 S5, C1, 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 C2 तो यह आपकी होगी फ्रिडल क्राफ्ट ऐसाईलेशन एक्षन तो इसमें प्रोडक्ट पहले आपके पास अटेक हो जाएगा C2 H5 C1 प्लस का तो यह प्रोड़क्ट बनेगा आपका CO C2H5 फिर उसके बाद में आपका क्लिमेंशन रेडक्शन तो यह CO गुरूप कनवर्ट हो जाएगा आपका CH2C2H5 में तो आंसर देख लिजिए CH2C2H5 यानि फर्स्ट एंसर इस करेक्ट नेक्स सलते हैं which is not dimagnetic which is not dimagnetic तो dimagnetic कोण सा नहीं है तो देखिए O2 तो आपका बचो इसमें अन प्रेडिलेक्ट्रों होते हैं अंटी बन्दिंग में तो यह पैरा मेगनेटिक है यह पैरा होता है यह डाया होता है यह आपका डाया होता है तो आंसर हो गए है थर्ड next CH4 can be obtained hydrolysis CH4 का अपन में आ सकते हैं Beryllium और Aluminium Carbide से BE2C और AL4C3 यह दोनों Diagonal Relationship दिखाते हैं Beryllium Aluminium तो दोनों का hydrolysis product बच्चों क्या होगा CH4 प्लस ALOH का होल थ्राइस या PBEOS2 का होल थ्राइस यह product आएगा तो इनको बोलते हैं Methanolide तो आपका answer हो जाएगा fourth और इससे बनता है आपका Acetylene C2H2 प्लस CAOS का होल थ्राइस केल्शियम कारबाइड से अपे मोनो रोफ यहोत आपका नायलोन टो नायलोन six सब्सक्रणा का More यह तो नाइलोन 6 आजाएगा इसमें तो और ADP, Casted and Hexam, Diamine यह नाइलोन 6-6 हो गया, Orlon यह आपके पास अलग हो गया है, Orylon के फाइबर बनते हैं आपके पास, यह हो गया आपके पास, Pan Polyacrylo-Nitrile, तो आनसर आपके पास क्या हो गया, None of these हो गया, विच इस नेट डाइपोल मोमेंट जीरो डाइपोल मोमेंट किसका है यह पूछ रहे है तो देखिए फर्स्ट में पी-C-L-3-B-R-2 है इसका डाइपोल मोमेंट जीरो कैसे हो सकता देखो यहां फोस्पोरस आ गया अब यहां आपके पास हो गया C-L इधर हो गया C-L और इधर आगया आपका 1-C-L इधर बी-R इधर बी-R तो मू नॉट इक्वल जीरो आएगा आपके पास 1-3-Dichlorobenzene का इसका 0 हो सकता है कि देखो चेक करो यह 1-0-3 पोजिशन पर इसका भी नॉट इक्वल जीरो PCL-2-B-R-3 इसका 0 हो सकता है बच्चो देखो इसमें क्या होता है यह फोस्पोरस आ गया तो ब्रोमीन मोर इलेक्टो नेगेटिव एक्जिल पोजिशन पर आता है लेस इलेक्टो नेगेटिव एक्विटोरिल पोजिशन पर तो यहां पर आपके पास आजाएगा बी आर बी आर बी आर यह सिमेट्रिकल हो गया और बेलो अब वोद प्लेन तो इसका 0 हो गया आपका हाईवर्डाइशन आपको पता चल गया SP3D तो आंसर 3rd is correct हुआ है आप अगय को सिद्धा डारेक्ट रख्रेक्ट अक्सिस में आप चीदा बना दो सीट्व एस फाइप ओ एस इस थरी है तो एक्सिस का मतलब है एच यहां आ जाएगा आपका आई इधर हो गया है फिर H इधर आगया आपके पास फिर I इधर हो गया है यह प्रोडेक्ट बनेगा तो आपके पास C2H5I प्लस CS3I तो आपके आंसर देखो कौन सा हो गया बच्चो C2H5 and CS3I सेकेंड इस करेक्ट नेक्स्ट अमारा What is the hybridization of bromine in BRF3 bonding का कुश्चन है बड़ा असा कुश्चन है आप कर दोगे सीधा डिरेक्ट स्टेरिक रूल से निकाल लो आप वैलेंस एल में 7 प्लस 5 अपॉन 2 तो यह कितना आ गया 6 आगे टोटल हाइब्रिड ओर्बिटल आपने निकाल ली 6 इसका महला SP3D2 hybridization तो आपका आंसर क्या हो जाएगा सेकेंड इस करेक्ट तो बचो यह हमारा जो पेपर था काफी scoring पेपर है मैंने expect किया है कि मैंने easy going पेपर बनाया ताकि मैं चाता हूं कि बच्चे ज्यादा ज्यादा अच्छे से score कर पाए लेकिन दखो इसमें calculation based मैंने बहुत ही कम question दिये हैं और बहुत ही easy calculation जो एक के दुके दिये हैं छोटी नहीं कर सकते हो ना तो आप मैं सोच सकता हूं कि कोई paper में score करना मुश्किल सा काम होता है तो यह बहुत easy paper बनाया है मैं expect करता हूं कि सभी बच्चों ने बहुत अच्छा किया होगा काफी scoring paper है और आपने बहुत बढ़िया score किया होगा तो आप बच्चे लगे रहिए अभ आपको यह कहना चाहूंगा कि कई बच्चे क्या करते हैं अलतु फालतु लगे रहते हैं अब exam time आ रहा है बच्चो तो में में ट्रिक देखो चोटे-चोटे फोर्मुले देखो चोटे-चोटे-चोटे कोश्चन करो ताकि confidence आपको maintain रखना है ताकि हम 12 September को जो है बहुत अ थैंक्यू हेलो बच्चो मैं डॉक्टर आयूश पर एक Geology Faculty CLC Seeker वेलकम है आप सभी का CLC के YouTube चैनल पर और CLC के डिजिस्टल प्लेटफॉर्म पर तो बच्चो जैसा कि जो यह test series का हमारा last mode अब जो last time आया है किस चीज का दंगल करने का और तो यह दंगल की test series का जो तीसरा paper है आप लोगों का उसका video solution Geology वाले portion का लेकर के मैं आप सभी के सामने आया हूँ उमीद है कि बच्चों आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी और साथ ही साथ आप जैसा follow करते जा रहे हैं CLC की test series को तो आपकी तैयारी और भी अच्छी हो रही होगी तो आपकी है बाकी उन test के उपर focus कीजिए और जो आपके पुराने test हो चुके हैं उनके papers को भी आप solve कर सकते हैं अपनी तैयारी को NCRT based कीजिए sharp कीजिए power play start हो चुका है हर ball six मारने की ball है आगे बढ़ करके खेलना है और बिल्कुल भी low confident अपने आपको feel बिल्कुल भी नहीं क है वह बहुत ज्यादा sufficient है कि आप उसको अगर आप उसको अच्छे से आपने पड़ा है तो आप 100% निश्यंत रहिए आपका बहुत अच्छा score आएगा तो चलिए बिना कोई time waste कीजिए करे शुरू करते हैं हमारा solution तो बच्चों जैसा कि नीट का नया pattern है section A और section B section A की हमे सभी questions करने हैं और section B में हमें कोई भी randomly जो questions है दस वो करने हैं जैसा कि आपके यहां पर instructions जो हैं दिये हुए है major paper है पूरे paper को यहां पर पूरे topic को पूरे chapters को cover करने की हां पर कोशिश की है NCRT based paper है उम्मीद है कि आप सभी का बहुत अच्छा हुआ होगा चलिए सबसे पहरा question है 101 which amino acid is substituted in sickle cell anemia कौन से amino अमल दात्र कोशिका एरक्तता में प्रतिस्थापित होता है तो देखिए यहां पर बच्चों किसकी बात हो रही है sickle cell anemia की बात हो रही है sickle cell anemia कैसी disease है sickle cell anemia एक तरह का genetic disorder है जिसके अंदर RBC की shape कैसी हो जाती है sickle shape हो जाती है और एसे में व्यक्ति के अंदर क्या हो जाता है जो RBC जिसकी shape change हो जाती है वो destroy कर दी जाती है और कहीं न कहीं body में कमी हो जाती है किसकी RBC की तो इसके कारण क्या cause हो जाता है anemia cause हो जाता है तो sickle cell anemia में हम लोग देखें बच्चों तो किसको किस से replace किया जाता है अगर आपने अच्छे से पड़ा है तो pure NCRT की line यहां पर है देखिए glutamic acid को welline से alpha chain में यह बात जहां तक है सही है glutamic acid को welline से किया जाता है बट alpha chain में नहीं किया जाता किसमें किया जाता है beta globin chain में यानि कि हमारा यहां पर second option जो है वो एकदम correct जाएगा कि glutamic acid को substitution किसके कारण होता है beta globin chain के कारण beta globin chain में जो glutamic acid किस से substitute हो जाता है welline amino acid से substitute हो जाता है क्योंकि यहां पर क्या होता है एक तरह का mutation हो जाता है और mutation के कारण यहां पर जो amino acid का जो sequence है वो भी क्या होता है बच्चों चेंज होता है तो इसलिए इसका answer हमारा कौन सा गया second option is the correct answer चलिए बच्चों नेक्स क्यूशन पर चलें हम लोग 102 नंबर का क्यूशन है यहां पर हमें kidney का एक section दे रखा है यानि kidney का एक NCRT का डाइग्राम दे रखा है हमें सही options को select करना है बहुत ही basic सा question है उमीद है कि आप सभी का सही हुआ होगा तो देखो जो चीज हमें clearly identify हो रही है जो बिल्कुल भी गलत नहीं हो सकती उससे सबसे पहले लगाओ क्या है यह ureitor हो डिया ठीक है ureitor हो गया यानि कि क्या कह सकते हैं हम लोग इसे basically मूत्र वाहिनी हो गई ठीक है और अगर हम देखें C तो C क्या हो गया हमारे pyramids हो गए ठीक है यह क्या हो गए पिरामिड हो गए और B को हम देखें, तो B क्या हो गए, बच्चों, यहां पर columns हो गए, ठीक है, और A क्या हो गए, यह A क्या हो जाते है, बच्चों, कैलेक्स हो जाएंगे, ठीक है, कैलेक्स का मतलब, यानि कि वो spaces हो गई, जहां से यहां पर जो collection है, urine का, वो इनके through किस में पहुंसता है, pelvis वा आना चाहिए, यूरेटर आना चाहिए, या मूत्र वाहिनी आनी चाहिए, तो देखो, यहां पर deeper renal column दे रहा है, यह option तो बिल्कुल भी हमारा नहीं होगा, और यहां पर भी deeper column दे रहा है, तो यह भी गलत हो गया, यानि answer किस किस में से रहेगा, second option और third option में से answer रहेगा, क यह option भी हो जाता है, हमारा गलत, तो सही option कौन सा है, exactly जो सही है, वो हो गया, बच्चो हमारा second option, ठीक है, diagram आपको पता होना चाहिए, इस तरीकी का question देने का sense यह है, कि आपको NCRT में जितने भी diagram दे रहे हैं, उनमें ऐसा question पूछा जा सकता है, कुछ भी जो दिया होगा, उसको substitute कर देगा, और वहाँ पर A, B, C, X, Y, Z code बना करके पूछ लिया जाएगा, तो exam-oriented preparation में सबसे important चीज़ है, आपको diagram अच्छे से रखने हैं, NCRT के, वो free के question होगे, free के number होगे आप लोगों के लिए, चलिए, आगे चलते हैं, बटा, next question के तरफ, चलो, देखो, बहुत ही आसान सा question, क्या पूछा है, किसको हम anti-diuretic hormone कहेंगे, anti-diuretic hormone, यानि की ADH, anti-diuretic hormone का दूसरा नाम क्या होता है, बच्चों, इसे हम किस नाम से जानते हैं, वैसो, प्रैसिन के नाम से जानते हैं, ठीक है, इससे आप याद रख सकते हो, प्रैसिन, प्रैस करना, दबाना, वैसो मिंस, वैसल्स, यानि की ये बहुत ही ज्यादा, कौन सा effect पैदा करता है, ये as a, वैसो, कॉंस्ट्रिक्टर की तरह काम करता है, यानि की ये, जो हमारी रक्तवाहिकाय है, रक्तवाहिनिया है, उन्हें संकुचित करता है, ये नाम आपको ये information दे रहा है, इसलिए मैंने आप लोगों को बताई, क्यूशन हम से simple सी पूछता है, कि किसे हम anti-diuretic hormone कहेंगे, oxytocin को नहीं कहेंगे, adrenaline को नहीं कहेंगे, calcitonin को नहीं कहेंगे, किसक question की तरफ चलें बच्चों हम लोग तो इसको रफ कर देते हैं, चलिए, ये question ध्यान से देखना, हो सकता है, आप लोगों को यहाँ पर confusion हो, ये पूछ रहा है कि closing of semi lunar wall, यानि अर्द चंदरकार कपाट का बंध होना, और निलई कपाट के बंध होने के मध्य का समय अंतराल क अब कितना time गुजरा, वो time आप से पूछा है, तो आपको पता है कि इस तरह की हमारी cardiac cycle होती है, बहुत ही basic सी फंडा है ये, ठीक है, 0.1, 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.6, 0.7, 0.8, ठीक है, ऐसे दो चक्कर मैंने बना दिये, ये बाहरवाला किसको शो करेगा यहाँ पर, माल लेते हैं कि बाहरवाला किसको शो कर रहा है, बाहरवाला शो कर रहा है, अट्रियम को, ठीक है, ये क्या हो रहा है यहाँ पर, सिस्टॉल, कौन सा वाला, atrium का और अंदर वाला ये जो है ये क्या हो रहा है इसको मैंने माल लिया ये किसका systol है ventricles का ventricles का systol है अब ध्यान से देखना क्या question पूचा है कि semi lunar valve बंध होना तो आप खुद देखो ventricles में contraction है ventricles की दिवारे भिच रही है दिवारे बंध हो रही है तो इस समय ये वी वाल बंध होंगे यानि ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड बंध है क्या खुले है semi lunar valve खुले है क्योंकि इस दौरान ब्लड जो है left ventricles से अरोटा में जा रहा है और right ventricles से pulmonary data honorary artery में जा रहा है तो semi lunar valve बंध है यहाँ पर भी बंध है यहाँ पर भी बंध खुले हैं, AV valve बंद हैं, semi lunar खुले हैं, ठीक है, अब semi lunar बंद कब होंगे, जब ventricles का contraction खत्म होगा, ventricles में जब relaxation आएगा, या ventricles में जब diastole आएगा, या अनुशितलन आएगा, उस दौरान कौन से valve बंद हो जाएंगे, आपके semi lunar valve बंद हो जाएंगे, तो कौन सी जगह प पर जाकर के क्या हो गए, जो semi lunar valves है, ये इस जगह पर जाकर के क्या हो गए, close हो गए, ठीक है, ताइम कहां से कहां पूछा है, closing of semi lunar valve से लेकर के कहां तक, atrioventricular valve, AV valve के बंद होने का समय, तो यहां से वो time start होता है, ठीक है, अब AV valve आपको पता है, ये चल रहा है, joint diastole, joint diastole में AV valve खुलने हैं, ठीक है, यानि कि tricuspid, bicuspid खुलने हैं, blood आ रहा है, यहां से चलता चलता, यहां पर atrium में क्या होगा, contraction, तो भी valve खुलने हैं, ये कब बंद होंगे, tricuspid, bicuspid, ये बंद होंगे, जब ventricles में दुबारा क्या शुरू होगा, contraction या ventricles का कहां बंद हुए, ventricles के contraction के ending में, और AV valve कब बंद हुए, जब ventricles का contraction क्या हो रहा था, शुरू हो रहा था, यानि ventricles का contraction जब खत्म हुआ, तो कौन से बंद हो गए, semilunar, और जब शुरू हुआ, तो कौन से बंद हो गए, AV valve, तो यह जो time period है, यह से हम calculate करें, तो देखो, 1, 2, 3, 4, 5, इस दौरान, atrium में contraction हो रहा है, पर ventricles क्या है, अभी भी, relax mode में है, ठीक है, तो इस दौरान भी क्या है, AV valve तो खुले ही है, तो यह पूरा time कितना आ गया, यह time आ गया, आपका 0.5 second, 1, 2, 3, 4, 5, और 0.5 हमें कौन से option में दे रहा है, second option में दे रहा है, तो answer क्य हो गया, second option, चलो आगे चलते हैं, बिना कुस टाइम वेस्ट किये हुए, फटा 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 फट, ठीक है, चलो बच्चो, 105 नंबर का क्यूशन देखें, यह क्यूशन केवल और केवल यह क्यूशन आपकी knowledge चेक करने के लिए यहां पर नहीं दिया कि आपको पता है य अभी ने सही किया होगा, carboxy hemoglobin किस-किस का compound है, hemoglobin जब carbon monoxide के साथ reaction करता है, तो एक permanent stable compound बनाता है, मैं simple formula लिख रहा हूँ अभी उसका, HBCO, तो उसको हम क्या बुलाएंगे, इसे हम कहते हैं, carboxy hemoglobin, ठीक है, यहां पर और और भी आपको पता होने चाहिए, ऐसे ही hemoglobin का compound, किस के साथ में, CO2 के साथ में, जब हम बात करें, तो यह बनेगा, carbaminohemoglobin, ठीक है, HBC लिख दिया मैंने, यानि carbon dioxide का और hemoglobin का compound हो गया, carbaminohemoglobin, carbon monoxide और hemoglobin का compound हो गया, carboxy hemoglobin, hemoglobin और oxygen का compound हो गया, oxy hemoglobin, hemoglobin और methane का compound हो गया, methamoglobin, यह कुछ नाम है, जो आपको अपने दिमाग में रखने है, इसको revise करने के लिए question दिया है, इसका answer आपने सभी ने सही लगाया है, बिल्कुल, का answer क्या जाएगा, carbon monoxide, चलो, आगे चलें, next question की तरफ, चलो, यह question, यहाँ पर बहुत ही basic सा question है, आपको सभी का सही हुआ होगा, epithelial lining जो है, स्टॉमक की, हमारे स्टॉमक की अंदर की, जो epithelial lining है, वो hydrochloric से damage हो सकती है, पर नहीं होती, क्यों नहीं होती, ऐसा क्या है, ठीक है, क्या hydrochloric acid dilute है, नहीं, बिल्कुल नहीं, concentrated होता है, 0.2 से 0.3% है, पर concentrated है, अच्छा खासा, pH कितना है, 1.8 है, याद है न, आपको NCRT में लिखा हुआ है, epithelial cell resistant है hydrochloric acid के साथ, नहीं भाई, ऐसी तो कोई epithelial cell नहीं देखी, जो resistant होगी, तो यह option भी गलत हो गया, hydrochloric को alkaline gastric juice neutralize कर देता है, बिल्कुल ही नहीं, बलकि gastric juice की खुद की pH कितनी है, 1.8, gastric juice खुद गैसा होता है, acidic होता है, तो यह बाला भी गलत हो गया, epithelial covered होता है mucosal secretion के साथ, यह बात एकदम सही है, क्या होते हैं, जो surface mucosal cells होते हैं, जो mucosal neck cell होते हैं, gastric glands के अंदर, वो किसका secretion करते हैं, बच्चों, वो mucos plus bicarbonate ions का secretion करते हैं, और यह एक तरह की covering बना लेते हैं, तो hydrochloric acid सीधा संपर्क में नहीं आता, direct contact में नहीं आता, stomach lining के से, इसी वज़ए से वो बचा हुआ रह जाता है, hydrochloric acid के प्रभावों से, तो इसी जैसे हमारा answer क्या जाएगा, fourth option is the correct answer, चले, next question की तरफ, बहुत ही आसान सा question, सभी का सही हुआ होगा, copulation के दौरान, यानि मैथून के दौरान, शिशन से वीरी है, यानि, semen किस से release हो रहा है, penis से release हो रहा है, किस structure में release होगा, यानि कि जब देखिए, release हो रहा है, किस से penis से अनि कि natural insemination के process की बात हो रही है, कैसा process है, natural insemination का process है, तो एक diagram आपको दे रहा है, तो कहां release होगा, तो आपको पता है कि insemination में THAT यहां रिलीज होता है, वेजाईना में रिलीज होता है, तो कुल मिला के क्या ढूंड़ना है, वेजाईना ढूंडनी है हमें इस diagram के अंदर, और जहां तक आपने सभी ने NCRT पढ़ी है, आपको पता है, A number किसको शो कर रहा है, यहां पर वेजाईना को शो कर रहा है, तो इसी with cannabinoid receptors, such receptors are present in application of zoology, जो है, यानि की human health and disease, जो हमारा chapter है, NCRT का, वहां से question आया है, NCRT की single slot line है, यह पूरा, कि cannabinoids रसाइनों को एक समू है, जो cannabinoids समवेदांगों के साथ क्रिया करते हैं, और यह समवेदांग मुख्य तक कहां पाए जाते हैं, तो आपको बच्चों स कहां पर located होंगे, वो हमारे body में कहां पर located होंगे, बच्चों, brain में located होंगे, ठीक है, तो answer क्या चला गया, इसका मस्तिष्क में, ठीक है, चलें, next question की तरफ चलते हैं, देखो, यह question फिर animal kingdom से है, correct पूछा है आपसे, diploblastic, triploblastic, acylomate, pseudocylomate, ucelomate, तो diploblastic, triploblastic का meaning अगर हम लोग देखें, तो diploblastic कौन से हो गए, जिनमें ectodrum हो और endodrum हो, mesodrum नहीं हो, triploblastic, जिनमें तीनो germ layers से origin उनका होता हो, ecto, meso और endo, silom की बात की जाए, acylomate, जिनमें silom ही नहीं हो, pseudocylomate, यानि कूट गुही है, ऐसी silom, जो इसमें silom तो पाई जाएगी, बट वो उसकी जो lining है, उस गुहा की या उस silom की, उस पर mesodrum नहीं होगी, यानि mesodrum lined silom नहीं पाई जाएगी, और you silomate, जो कि true silom होती है, जिसमें क्या present होगी, silom और उसकी lining पर क्या होगी, mesodrum या उससे बनी हुई cells की layer पाई जाएगी, यानि ऐसी silom, जो lined होती है, कि से mesodrum से, वो तो हो गई true silom, और ऐसे animals के group को हम you silomates कहते हैं, ऐसी silom जिसमें mesodrum की lining नही होती, pseudosilom, जिनमें silom ही नहीं होती, वो acylomate, दो germ layer diploblastic, तीन germ layer triploblastic, बहुत ही simple सी बात है, तो देखें अगर हम लोग बच्चों, diploblastic कौन से हैं, पहला, porphyra sylentrates, ठीक है, द्विस्तर है porphyra sylentrate है, बिल्कुल सही बात है, triploblastic में, टीनिया और बैलेनो ग्लॉसस, टीनिया कहें, तो हम प्लैटी हलमेंथी की बात हो रही है, बैलेनो ग्लॉसस मेंज हैं, तो प्लैटी हलमेंथी से triploblastic जो है, एनिमल स्टार्ट हो जाते हैं, तो ये बात भी एकदम सही है, a sylomates, flatworms दे रखा है, चप्ते क्रमी, यानि ये बात भी सही है, pseudosilomate के particular example है, s के हलमन्थीस के मेंबर्स, और s के हलमन्थीस के मेंबर्स में, roundworms दे रखा है, सही बात है, यू सिलोमेटा, एनिलीडा से लेकर के coordinates तक क्या है, यू सिलोमेट है, इन में फिर आगे saizosilomates और enterosilomates, ठीक है, तो आंसर ये भी सही है, यानि 1, 2, 3, 4, सारी conditions हमें सही दे रखी है, तो हमारा बिल्कुल आंसर हो गया फोर्थ नंबर का, कि सभी सही है, तो यहां से आपको concept ध्यान रखना है, अगर आप analysis अगर आपने किया होगा, तो पुराने 10 साल के paper, जब आप उठा करके देखोगे, तो बहुत अच्छा content, यह जो basis of classification है, यहां से पूछा गया है, तो बहुत अच्छे से तियार कीजिए basis of classification, कौन सा किसका example है, यह flat questions, यहां पर mazda following statements के बहुत सारे questions बनते हैं, ठीक है, तो बिलकुल अच्छे से conceptually तयार करना है आपको basis of classification, चलिए, आगे चलते हैं, आप इस paper को इस तरह से लीजिए, कि क्या-क्या चीज़े important है, जो logic के अंदर, कहां से questions जो हैं बच्चों, व हमारे पास में, platy helminthes का शरीर, platy helminthes के members को आपको पता है, क्या कहा जाता है, platy helminthes के members को क्या कहा जाता है, flat worms, या फिर हिंदी में क्या कहा जा सकता है, उन्हें, chapte crummy, तो chapte crummy कहा गया, क्यों कहा गया भई, ऐसा पूछा है इसने, क्योंकि उनकी body, dorsal और ventral axis पर, य flat, यानि की, बात की जाए, तो प्रश्ट अधर तल से chapte होते है, इसलिए उन्हें क्या बोला जाता है, chapte crummy कहा जाता है, ventral side कौन सी वाली होगी, जो जमीन को face करे, dorsal side कौन सी होगी, जो आसमान की तरफ हो, तो answer कौन सा हो गया, dorsal ventrally flattened body उनमें पाई जाती है, इसलिए उन्हें क्या कहा जाता है, फ्लेट वर्म कहा जाता है, चलें आगे, next question की तरफ, human brain में third, fourth ventricles, 111 number का question है, human brain में third और fourth ventricles जो है, उन्हें किसके द्वारा connect किया जाता है, कौन सी डक्त होती है, cerebral aqueduct होती है, या फिर हम जिसे aqueduct of iter, यह भी कहते हैं, यह किसमें से पास होती है, तो देखो, ventricles की हम लोग बात करें, तो बच्चों आपको पता है कि जो ventricles हैं हमारी first, second, यह जो है ventricles हमारे cerebrum में है, cerebral hemispheres के अंदर होती है, फिर कहां पर present होगी, diencephalon में होगी, third number की ventricle, और fourth ventricle कहां पर होगी, metaseal होगी, यानि medulla oblongata की cavity में होगी, और अब यह जो हमारी ventricles है, कौन सी वाली third ventricle, वहां से fourth ventricle किसे connected है, किसे connected है, एक डक्त is कौण सी ventricle को connect करती है, बच्चों, एक डक्त है, जो connect करने का काम करती है, किसको जो डक्त है, जो connect करने का काम करती है, लेकर के, ठीक है, कौन सी वेंट्रिकल में, फोर्थ नंबर की जो वेंट्रिकल है ब्रेन की, उसको ये जो डक्ट है, ये क्या कहलाती है, एक्वी डक्ट हम लोग इसे कहते हैं, ठीक है, या फिर इसे प्रैमस्तिश्क जल से तु भी कहा जाता है, और ये कहां से गुजरती है, ये अध्यमस्तिश्क तो सही आंसर कौन सा हो गया, हमारा थर्ड ओप्शन इस दी करेक्ट आंसर, यानि यहां से क्या कंसेप्ट सीखना है, ब्रेन का बेसिक स्ट्रक्चर आपको पता करना है, पीएसजी बिल्कुल भी नहीं करना है, बेसिक स्ट्रक्चर ब्रेन का कितने पार् चलिए, यह क्यूशन जो है बच्चों, इवलिशन पर बेस्ट क्यूशन है हमारा, क्या कह रहा है यह, 112 नंबर का, there were natural selection of dark winged moth in England after the industrialization, यानि की industrialization के बाद, किसके कारण ओध्योगिक करण के पश्याद इंग्लेंड में काले पंख वाले शलभों का प्राकर्तिक चयन हुआ क्या वो कारण था, देखो काले वाले select इसलिए हुए, यह बहुत basic सा क्यूशन है, आज concept clear कर लो, जब तक अध्योगिक क्रांती नहीं हुई थी, factory नहीं थी, तो जो पेडों की च्छाल होती है, उस पर lichen grow करते थे, ठीक है, lichen के कारण जो background था, वो light था, ऐसे में जो light winged m industrialization के माद में, क्योंकि lichen pollution indicator होते हैं, तो जैसे ही जब sulfur dioxide का content भड़ा, यानि कुल मिला करके धुआ जो भी खटा हुआ, तो उसके कारण lichen खत्म हो गए, ऐसे में जो पेडों की जो trunk है, वो कैसे हो गए, dark color की हो गए, अब dark में कौन दिखेगा, जैसे कि यह dark color की t-shirt है, तो फौजियों की dress, फूल पत्ती किसी होती है, green color की, dark green color की, क्यों होती है, ताकि वो रेत में, या फिर वो कहां पर, जंगलों में, उस वातवरन के साथ में क्या हो जाए, चद्म वातवरन बना ले, यानि उसके साथ में क्या हो जाए, मिक्स हो जाए, दुश्मन को दिखे नह में, dark wing motho का selection इसलिए हुआ, क्योंकि उन्होंने क्या कर दिया, अपने आपको, camouflage कर दिया, यानि काले शिलब सफलता पूरवक अपने आपको वातवरन में चुपा पाए, और शिकारिया दुआरा चिनहित नहीं हो पाए, इसी कारण उनका क्या हुआ, यानि कुल मिला करके एक प्रकार का ये उनका क्या था, एक प्रकार का एक एक अडप्टेशन का एक उनको फाइदा मिल गया, नेचर के अकॉर्ड़ी, तो आंसर क्या हो गया, इसका 112 का फोर्थ ओप्शन, ठीक है, चलो, next question की तरफ चलते हैं, बहुत थी प्यारा सा question, यहां से मान के चलना, question आन दिया, तो क्यों किसी का शरीर, ओर्गन को क्या कर देता है, reject कर देता है, तो यहां से दो question बनते हैं, एक तो सीधा ये इस तरह का question, कि graph rejection के लिए कौन सी immunity responsible है, दूसरा question ये भी बनता है, कि यहां पर हमारे immune system की एक property है, कि वो पहचान सकता है, कि यह अपना है और यह पराय है, यानि ये body का है, या फिर ये body का नहीं है, तो अगर जब उसने पहचाना कि ये organ उस शरीर का नहीं है, तो वो उसके खिलाफ antibodies बनाने लगता है, और यहां पर clear cut line है NCRT की बच्चों, कि graph rejection के लिए या आरोपन को ऐसी कृत करने के लिए, जो immunity responsible होती है, वो होती है, कोश नहीं होता, compliment नहीं होता, allergic immune response नहीं होता, more correct, pure NCRT की लाइन कान सी है, कोशी का मध्यस्त प्रतिक्षा प्रतिक्रिया, यही responsible है, जिसकी वजह से किसी व्यक्ति की kidney अगर किसी ने ली, तो वो body उसके खिलाफ antibodies बना देती है, तो यहां पर आपको ये भी धियान में रखना है, कि जो लोग organ transplant करते हैं, उनको बहुत लंबे समय तक क्या लेनी पड़ती है, immune system को suppress करने वाली दवाईयां लेनी पड़ती है, चलिए, आगे question पे चलते हैं हम लोग, देखिए, next question क्या पूछ रहा है, inability to absorb digest nutrients may be due to the damage of this type of epithelium, कौन से प्रकार की उपकला के शतिग्रस्त होने से, पचित भोज्य उतपादो जो है, वो अवशोशित नहीं हो सकते हैं, उनमें ऐसमर्थता होती है, तो आपको पता है, अवशोशन कहा हो रहा है, small intestine में, small intestine की lining प छोड़ करके, पूरी elementary canal की lining बनाएगा, simple columnar epithelium, उसके जगह जगह पर modifications हो जाएंगे, जैसे की intestine में हो गया, villi और micro villi की कारण, micro villi की कारण कैसी appearance हो गई, brush border, और क्योंकि वो वहाँ पर goblet cells भी आ गए, तो secretion भी कर रहा है, तो क्या हो गया, brush border, glandular, simple columnar epithelium, अब columnar epithelium damage हो गया, तो absorption obviously क्या होगा, प्रभावित होगा, तो basic answer क्या है, क्या reason हो गया इसका, देखिए, क्या reason हो गया इसका, simple columnar epithelial cells जो है, वो damage हो जाएंगे, तो absorption नहीं हो पाएगा, ciliated columnar नहीं पाए जाते, simple squamous नहीं पाए जाते, simple cuboidal नहीं पाए जाते, कौन से पाए जाते सरल इस्तंभाकार, इनके modifications अलग-अलग हो सकते हैं, हम basic की बात कर रहे हैं, तो answer क्या चला गया, simple columnar, आगे चलते हैं, mismatch, गलत जो है वो हमें पता लगाना है, तो देखो कैसे पता लगा सकते हैं, हम लोग गलत interstitial cell, यानि अंतराली कोशी का हैं, ठीक है, उन्हें हम lidic cell भी कहते हैं, यह किसका रिसाफ करती हैं, किसका formation करती हैं, androgens का, androgens का है, seminiferous tubules के बाहर की तरफ, जो interstitial space होता है, वहां पर पाई जाती है, androgens का रिसाफ करती हैं, बिलकुल सही बात है, यह तो matching हो गई, lidic cell, line the seminiferous tubule, बिलकुल ही गलत बात हो गई, seminiferous tubule के, बलकि lidic cell कह दो, चाहे अंतराली कोशी काई कह दो, या interstitial cell कह दो, यह बाहर होते हैं, अंदर तो होंगे ही नहीं न, seminiferous tubule के, तो यही हमारा mismatch हो गया, बाकी के options आप देखोगे तो सही है, तो सही answer यहां पर जो mismatch condition हुई, वो कौन सी हुई, lidic cell वाली, तो answer क्या चला गया, second option, चलें, चलिए, PCT की lining कौन बना रहा है, यह lining रटी हुई होनी चाहिए, आपको tips पे, intestine की, PCT की, आपके respiratory tract की, fallopian tube की, यह basic basic सी lining जो है, शरीर की पता होनी चाहिए, PCT की lining पर कौन सा tissue होता है, देखिए, PCT पर कौन सा है, cuboidal epithelium होगा, और वहाँ पर microvillai आ जाएगी absorption area बढ़ाने के लिए, तो कैसा हो जाएगा, brush bordered cuboidal, ठीक है, तो देखो brush bordered cuboidal, simple cuboidal epithelium हमें कौन से option में दे रखा है, यहाँ पर कौन से option में दे रखा है, हमें third number के option में दे रखा है, यानि brush bordered saral घनाकार उपकला, तो answer क्या चला गया, 116 में तीसरा option is the correct answer, ठीक है, चलो, क्या पूछा है आपसे, कौन सा tissue blood vessels का diameter change करता है, blood vessel, artery, vein, आपको पता है इनकी lining में कौन कौन से layer होती है, tunica, external, media और intima, external पर तो क्या है, connective tissue है, media पर कौन होती है, muscles पाई जाती है, smooth muscles, और यह smooth muscles, जब contract हो जाएगी तो diameter कम हो जाएगा, relax हो जाएगी तो फैल जाएगा, contract हो गई, इसी को हम vasoconstriction कहते हैं या वाही का संकुचन कहते हैं और जब फैल गई, इसी को हम vasodilation कहते हैं या वाही का शितली करन कहते हैं और इनके लिए उत्तरदाई या इनके लिए responsible जो tissue है, वो कौन सा वाला है, muscular tissue है, तो answer कौन सा हो गया इसका, पेशी है, यानि की muscles जो है, वो responsible होती है, चलें आगे, चलो, यह बहुत एक diagram है, किसका diagram दे रखा है यह, कौक्रोच का दे रखा है, आपको यहाँ पर सही option लगाना है, तो basic सा वोई diagram पता होने चाहिए सारे, deeper कौन है, आपको पता है, deeper कौन है, head है, ठीक है, यहाँ NL सरकाई है, E पर कौन है, abdomen है, या फिर हिंदी में हम इसे क्या कहते हैं, उदर कहते हैं, ठीक है, A पर कौन है, A पर बच्चो कौन है, basically pronotum है, ठीक है, B पर कौन है, B पर है mesothorex, और C पर कौन है, C पर हम लोग देखें, तो C पर कौन है, metathorex, तो इसके according answer, देखो, आप, इपर, इपर, यहाँ पर आप देखो, इपर यह बता दिया, टेग्मिना और अनल स्टाइल गलत हो गया, यह भी गलत हो गया, यह भी गलत हो गया, थर्ड ओप्शन एकदम सही है, D पर हैड, E पर अब्डॉमन, A पर पर परोनाटम, B पर मीजोथोरेक्स, C पर मेटाथोरेक्स, थर्ड ओप्शन एकदम करेक्टली यहाँ पर आइडेंटिफाई कर रहा है कौक्रोच के डिफरेंट पार्ट्स को, तो कौक्रोच में जितने भी डाइग्राम हैं उन्हें अच्छे से देख के जाना, किसी को भी आपको हटा करके पूछ सकता है कौन सा, क्या पार्ट बना रहा है, ठीक है, ध्यान रखना, चलें आगे, यह देखिए, फिर से हमारा जो यह क्यूशन है, एनिमल किंग्डम से जाता है, आपको पता है कि वर्टीब्रेट जो ग्रुप है, उसे दो डिवाइड किया गया, एगेंथा और गेंथा अस्टामेटा, जौस के बेसिस पे, तो यहां पर इसकी जो क्लास ए है, यह कौन होत होती है, साइक्लो स्टो मेटा, और बीपर कौन होगी, बीपर आ जाएगी, पीसेज, और सी पर कौन आ जाएगी, यह सूपर क्लासेज है, कौन आ जाएगी, टेट्रा पोडा, और टेट्रा पोडा के अंदर आपको पता ही है, फिर कौन है, एमफीबिया, एमफीबिया के ब यहां पर नहीं आ रहा, यहां पर नहीं आ रहा, A पर cyclostromata, B पर pieces, C पर tetrapoda, exactly सही answer इसका कौन सा हो गया, second option, ठीक है, बिलकुल यहां से question आ सकता है, आपके neat level में, कि कैसे division किया गया, vertebrata का, या कैसे division किया गया, पूरे chordate का, तो जो division है, वो आपको धियान रखना है, नहीं है, confusions part की, basic basic सा classification, अगर आप अपने दिमाग में रखते हो, तो भी आपका वहां से question लग जाएगा, ठीक है, चलें आगे, आजाओ, question क्या कहता है, कि जब neuron में से कोई impulse नहीं गुजर रही, तो उसकी exonal membrane किसकी लिए ज्यादा permeable है, या नहीं है, देखो जब neuron की आवेग का संचरण नहीं करते, तो उस समय तंत्रिकाक जिली, comparatively किसकी लिए permeable होगी, तो आप देखो, हम बात कर रहे हैं, अभी यह हाँ पर active की बात नहीं कर रहे हैं, हम generally भी देखें, तो जो हमारी exonal membrane है, बच्चों, exonal membrane जो है, वो किसकी लिए ज्यादा permeable होगी, potassium के लिए ज्यादा permeable होगी, sodium के लिए कम permeable होगी, और बिल्कुल impermeable किसके लिए होगी, impermeable पूरी तरह से किसके लिए होगी, वो किसके लिए होगी, आपके negative charge जो ions है, या जो negative charge इन पर है, उनके लिए तो एपारगम में होगी, तो देखा जाए, comparatively more permeable to potassium than sodium, impermeable to negatively charged protein present in exoplasm, तो बिल्कुल सही बात है, comparatively ज्यादा permeable है potassium के लिए, और impermeable है किस चीज के लिए, negatively charged protein के लिए, बिल्कुल सही है, यानि कि बोथ statements क्या है, correct है, यानि कि दोनों कथन क्या है, सही है, तो answer क्या हो गया, first option is the correct answer. चलो, A to E आपको identify करना है, यहाँ पर बिल्कुल बहुत ही basic सा diagram है, isolates of langerhans, यानि pancreas, यानि अगनाशे के endocrine part की बात हो रही है, endocrine part की बात करें, तो दो type के main cells हमें यहाँ पर दिखाई देंगे, A cells, B cell, A cell को बता रहा है कि यह insulin secret कर रहा है, तो A cell अगर insulin secret कर रहे हैं, तो कौन से वाले होते हैं, insulin का secretion करने वाले, beta cell, और B cell किसको secret कर रहे हैं, C को secret कर रहे हैं, जो E हो रहा है, तो main cell B कौन से वाले देगा, blood glucose level घट जाएगा, तो क्या हो जाएगा, hypoglycemia, glucagon क्या करेगा, glucagon क्या करवा देगा, blood glucose level को बढ़ाएगा, यानि E पर क्या होगा, hyperglycemia, तो देख लो, A पर alpha बोल रहा है, alpha insulin secret नहीं करते हैं, तो गलत हो गया, A पर beta, B पर alpha बोल रहा है, C को glucagon कह रहा है, बिल हो रहा है, hypoglycemia सही बात है, और E पर hyperglycemia हो रहा है, तो second option एकदम सही है, glucagon, blood glucose level को बढ़ा देता है, insulin घटा देता है, blood glucose level का बढ़ना, hyperglycemia, घटना, hypoglycemia, तो insulin की वज़ए से, hypoglycemia, glucagon की वज़ए से, hyperglycemia, बिलकुल सही बात है, D पर hypoglycemia, और E पर hyperglycemia, सही answer हो गया आपका second option, बाकी के तो कोई यहाँ पर बैठेंगे ही नहीं, चलें आगे, चलो, deficiency of vasopressin primarily results in, यानि कि vasopressin की नियुनिता के परणिमान सरूप क्या होगा, यानि vasopressin अगर किसी की बाडी में कम निकल रहा है, तो obviously ADH hormone क्या करता है, collecting duct में और DCT के अंदर water का reabsorption बढ़ा देता है, अब मान लेते हैं कि vasopressin अगर किसी में कम निकल रहा है, तो water का reabsorption जो है, वो क्या हो जाएगा, water का reabsorption घट जाएगा, water का reabsorption क्या हो जाएगा, जब घट जाएगा, तो urine कैसा पैदा होगा, यानि कि urine कैसा होगा, dilute urine होगा, urine का volume क्या हो जाएगा, increase हो जाएगा, तो increased volume of urine, बिल्कुल सही बात है, volume increase हो जाएगी, decrease बोल दिया, गलत बात है, सीक्रेशन का यहाँ पर ADS से कोई लेना देना नहीं है, pH का भी कोई लेना देना नहीं होगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, pH का अमलिये से सारी परायास में परिवर्तन होना, अगर आपको fourth option भी सही लगता है, तो दोनों को compare करो, तो more correct कौन सा बैठेगा, मूत्र के आयतन में क्या हो जाएगी, व्रधी हो जाएगी, चलें आगे, तो लंबार वर्टीब्री की question आप से पूचा है, तो आपको पता है, लंबार वर्टीब्री यानि हमारे वर्टीबरल कॉलम का formula क्या होता है, तो वर्टीबरल कॉलम पर देखा जाए, तो C7 हो गया, T12 हो गया, L5 हो ग ठीक है, चलो, next question की तरफ चलें, बहुत ही basic सा question था, ornithin cycle, जिसे हम किस नाम से जानते हैं, यूरिया cycle की नाम से जानते हैं, वो एक sequence है, biochemical reactions का, जो कहां पर होती है, यानि कुल मिला के आप से पूचा है कि यूरिया cycle कहां पर चलती है, तो देखो, यूरिया cycle function किस का है, ल एक less toxic product में, तो सही answer क्या हो जाएगा, यक्रत यानि की, lever is the correct answer, ठीक है, चलें आगे, चलो, second question क्या पूचा है, आपसे, cardiac output आपको दे रखा है, 5400 ml per minute, और beats कितनी दे रखी है, 75 beats per minute, और आपको क्या find करना है, stroke volume find करनी है, कि stroke volume कितनी होती है, तो formula cardiac output का पता है, आपको heart beat को, जब हम किस से multiply करते है, stroke volume से multiply करते है, जब हमारा क्या आता है, cardiac output, हमें cardiac output कितना दे दिया, 5400, heart beat कितनी दे दी, 75 दे दी, stroke volume को x माल लेते हैं, x को निकानने के लिए, 5400 divided by 75, कितना आएगा, अगर आप divide करो, यहाँ पर, तो then answer, यानि stroke volume जो है आपकी, कितनी आएगी बच्चों, approximate, तो जब हम उसको divide करेंगे, तो बच्चों, आंसर कितना आएगा, लगभग 72 ml आएगा, और जो हमें कौन से option में दे रखा है, second option में दे रखा है, तो सही answer क्या हो गया है, इसका second option, चले आगे, चलो, next पर चलते हैं बच्चों, क्या पूछा है, partial pressure बताना है आपको oxygen का और carbon dioxide का, healthy human के lung alveoli में, ठीक है, तो alveoli के अंदर आपसे पूछा है, तो बच्चों, alveoli के अंदर जो PO2 है, आपको NCRT की table याद है, जो बनी हुई, वहाँ पर सारी values हमें दे रखी है, और एक और funda मैं आपको यहाँ पर clear करूँगा, जो common doubts आप लोगों का आता है, यहाँ पर पहले मैं लिख देता हूँ, PO2 कितना होता है, 104 mmHg होता है, atmosphere में कितना होता है, atmosphere में होता है, 159, और यहाँ पर ही हम बात करें, तो PCO2 कितना होता है, यहाँ पर 40 mmHg होता है, ठीक है, यह ध्यान रखना, यह basic सा funda है, पहले answer लगा देते हैं, 104 and 40 mmHg, फिर आपका एक common सा doubt आता है, कि sir, expired air में, carbon dioxide का partial pressure या उसकी concentration, alveolar air की comparatively, कम क्यों हो जाती है, या किस में ज्यादा होती है, तो बिलकुल धिहान रखिएगा, जो भी हम हावा expired करते हैं, तो वो air alveolar की किस के साथ mix होती है, dead space में, या conducting space में जो air मौझूद है, उसके साथ, और उस conducting space में कौन सी air मौझूद है, उस conducting space में आपकी कौन सी वाली air मौझूद है, आपकी normal air मौझूद है, तो जब उसके साथ CO2 मिक्स होती है, तो उसकी overall concentration कम हो जाती है, तो यही कारण है अलविलर एर में CO2 ज्यादा है और expired air में CO2 कम है इसके अरनुसार आंसर काउंसा हो गए आपका first option ठीक है तो चलो बच्चों next question आगए हमारे पास में 127 नंबर का क्या कहता है यह trypsin और pepsin differ करते है यानि कि trypsin और pepsin के mainly उनमें क्या difference है तो अगर हम इस question को देखें तो आप देखिए difference की हम बात करें trypsin पहले वाले पार्ट में क्या कह रहा है कि trypsin किस पर act कर रहा है acidic medium में act कर रहा है बट जो pepsin है वह किसमें act कर रहा है alkaline medium में ठीक है बिल्कुल यह बात एकडम गलत हो गई आपको पता ही है कि tips in है वह किसमें करता है support in कि मैं करता है basically alkaline medium में करता है तो यह बात गलत हो गई pepsin acidic medium करता है but trypsin act in alkaline medium यानि pepsin understand Т can I do well for me यह क्रिन संप कर दो यह क्या हो गया एक तरह का difference हो गया लाए कि हुआ second option pepsin act over pure protein in acidic medium but not trypsin यानि pepsin pure protein पर काम कर रहा है acidic medium पर trypsin नहीं करता यह बात भी सही है तो इस question में बच्चों हमारे answer यहाँ पर क्या हुआ है कि हमारे जो answer रहेंगे वो क्या रहेंगे बच्चों दो answer हमारे एहां पर हो जाएंगे यानिकि answer कौन सा हो जाएगा यहां पर हमारा second option भी हम मान सकते है और pretty option मान सकते है तो यह थोड़ा सा correction आपको कर लेजना है इसमें दो answer हो जाएंगे second भी सही है और third भी हम द देख सकते हैं यानि कि दोनों में ही यह क्या होता है, difference होता है, चलें आगे, next पे चलते हैं, चलो, देखो next question है बच्चों, किस बारे में क्या कह रहा है यह question हमसे, next question क्या कहता है कि कुछ events हमें दे रखें, उनके बारे में हमें consider करना है, participation of two opposite sex organs, यानि दो विपरीत लिंगो की सहभागीता, fusion of male and female gamet, नर्व है मादा यूंगों का समेकन, यानि की fusion, यानि fertilization की बात कर रहा है, production of clone, formation of blastos as a reproductive unit, तो इन में से कौन से वो events है बच्चों, जो किसके अंदर involved है, sexual reproduction में कौन से इवेंट से वो involved है, तो आप देखो, a बिल्कुल sexual reproduction का एक पार्ट है, और b जो है वो भी sexual reproduction में involved होता है, पर production of clone a sexual reproduction में चला गया और यह भी यहाँ पर आगे चला गया, तो सही answer अगर हम लोग देखें इसमें, तो हमारा answer क्या हो जाएगा 128 में, second option यानि की केवल a तथा b यह दो ही ऐसे events हैं जो किस में involved है, sexual reproduction में involved है, ठीक है, आपका सभी का सही हुआ होगा, question बिल्कुल, चलते हैं next question की दरव, चलो, अब आपसे देखो question क्या पूछा है, आपसे क्या कह रहा है, कि कौनसे health के benefit है, हम किसको consider कर सकते हैं, तो यहाँ पर दो words हमें दे रखे हैं, देखो, एक क्या दे रखा है, mmr, और दूसरा word क्या दे रखा है, imr, यहाँ पर आपको यह जो terms दे रखी, उनकी full form पता होनी चाहिए, यह जैसे कि mmr की full form क्या होगी, mmr की full form होगी, maternal motility rate, maternal motility rate, और imr की क्या हो जाएगी, infant mortality rate, यानि कि मात्र मृत्य उदर और शिशु मृत्य उदर, तो यहाँ पर देखी, आप health को क्या बोलोगे, अच्छी health कहाँ पर है, अगर mother की death हो रही है, बच्चे की death हो रही है, तो यह अच्छी बात नहीं है, यह health का benefit नहीं है, तो increased in mmr गलत हो गया, increased economic prosperity, आर्थिक स्मृधिता का बढ़ना, तो देखी, health एक बड़ी term है, जिसमें इंसान की complete social well-being की बात की गई है, उसके अंदर सारे factors आ जाएंगे, health का मतलब केवल बिमारी का होना या नहीं होना, यह नहीं है, health में सब चीज़े include होती है, तो बिलकुल एक अच्छी health का benefit भी हम देख सकते हैं, imr का increase होना, यह तो गलत बात हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए, और work efficiency और productivity बढ़ना, यह भी एक प्रकार से हम health का benefit मान सकते हैं, तो सही answer बच्चों हमारा यहां आपर क्या हो जाएगा, B and D, जो कि हमारे किस option में दे रखा है, हमें fourth option में जो दे रखा है, B तथा D है, वो हमारा क्या हो गया, सही answer हो गया, ठीक है, आगे चलें, देखो, यह question जो है, यह बहुत ही अच्छा सा question है, एक प्रकार का inheritance आपको शो कर रह रहा है, father से daughter में जा रहा है, तो यह कौन सा inheritance है, यह क्या कर रहा है, criss-cross, то criss-cross inheritance को जो शो करती है, जो disorders, chiss-cross inheritance को शो करती है, यनि mother से किस में जाए, basically, son में, father से किस में जाए, daughter में, इस तरीके का जब inheritance है, तो वो diseases अगर हम नच एक लिए, to de humans आग्र हम देखें, क्या हो जाएगा हमारा बोथ 1 & 2 यह inheritance कौन सा वाला हो गया तो criss-cross inheritance को तो जो genetic disorders criss-cross inheritance को follow करते हैं वो हमें select करने थे तो answer कौन सा हो गया hemophilia और color blindness ठीक है बच्चों चलो next question की तरफ चलते हैं देखो अब यहाँ पर क्या है एक cross करवाई है वैने pink flower ठीक है antherium plant is test-crossed then phenotype ratio in the resulting proscenis तो देखिए यह एक तरह से अगर हम देखें इस तरीके का cross आपने करवाया भी होगा यहाँ पर दो क्या बन गया यहां पर पिंक कलर का जो है वो flower क्या हो जाता है बच्चों बन जाता है तो यह example भी है किसका example है यह incomplete dominance का क्या बन गया यहां पर आरा यह कैसा flower बन गया pink color का flower बन गया अब क्या कह रहे हैं कि जब हम इसकी test क्रॉस कराएं, तो टेस्ट क्रॉस कराने में हम लोग किस से कराएंगे, देखो, हम यहाँ पर अगर टेस्ट क्रॉस कराएं, तो टेस्ट क्रॉस में हम लोग क्या कराएंगे, यह हमारा F1 बना है, तो हम यहाँ पर F1 हाइब्रिड की किस से कराएंगे, recessive parent से कराएंगे ठीक है तो f1 hybrid हमारे पास में कौन आया r इसकी cross हम किस से कराएंगे small r small r से तो जब आप इसकी cross कराओगे तो आप देखो इसकी जब cross कराओगे इस तरह से यहाँ पिर मैं रख देता हूँ r r r इसकी जब आप cross कराओगे तो r r capital r small r small r small r small r small r तो इसको जब आप देखो तो यहाँ पर देखो यह कौन सा पनेगा यहाँ पर किस तरीकी का ट्रॉमिनेंस है यह है red ठीक है और यहाँ पर यह क्या है white क्योंकि यहाँ पर एक तरह से यह मैंडल की जो law है उसका exception है तो यहाँ पर कौन से color का flower बने pink color के तो यहाँ पर जहाँ पर हेट्रो जाएगा सोगा कैसा बनेगा pink color का तो इसको मैं arrange करूँ तो r r smaller smaller कितने है 2 यह भी कितने है 2 यह क्या है यह pink और यह वाले क्या हो गए white तब जब हम इसको solve करेंगे तो क्या ratio आएगा 1 ratio 1 test cross का ratio हमेशा क्या आता है 1 ratio 1 आता है तो पर अब यहाँ पर 1 ratio 1 किस में आएगा एक मतलब pink और white में आएगा यहाँ red और white दे गलत हो गया red white दे गलत हो गया pink और white दिया है पर यहाँ पर 2 ratio 1 दिया है जो की गलत है तो test cross का ratio क्या है 1 ratio 1 वन पिंक वन वाइट तो आंसर क्या चला गया है इसका फूर्थ बहुत ही सिंपल क्यूशन है टेस्ट क्रॉस आउट क्रॉस यह सारी आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए जैने टेक्स में ठीक है बच्चो चलें आगले क्यूशन की तरफ चलो नेक्स क्यूशन की देखो क्या बात कर रहा है कैरेक्टर स्टिक्स जो अनेबल करते हैं और उनकी मदद करते हैं कि वो ज्यादा प्रोजैनी क्या करें पैदा करें ठीक है बाकी के कंपेर में और क्या होगा और यह जब वो ज्यादा प्रोजैनी पैदा करेंगे तो वो जो उन तो अगर आप हम देखें इसको तो डार्विनिजम बिल्कुल ये concept किस की basis बना डार्विनिजम की concept की basis बना कि क्या बना कि रिप्रोड़ुक्टिव फिटनेस यहां पर अगर हम देख सकते हैं उनके अंदर कुछ ऐसे अपने आपको बैटर तरीके से एड़प्ट कर पाए ज्यादा उन्होंने रिप्रोड़क्शन किया फिर स्ट्रगल होगा एक्जिस्टेंस का तो इस सारी किस की थियोरी है ये डार्विनिजम की थियोरी है लेमार्किजम की थियोरी का में प्रॉमिनेंट रूल क्या था हमारा और्गेनिक इवलुशन है उसके अंदर यहां पर बात हो रही है तो एक्जैक्टली में सही आंसर ये बिसिस किसका है डार्विनिजम का बिसिज यह इसलिए बच्चों इसका आंसर क्या गया फर्स्ट गया यानिके डार्विन वाद इसका प्रेक्ट आंसर हो गया ठी बिक बेंक ठीयुरी, बिक बेंक ठीयुरी हम किस के बारे में शो करती है, ओर हिजन आफ यूनिवर्स के बारे में शो करती है, यानि कि, know first में क्या आना चाहिए हमारे सामने, third आना इ قर या neste-थी, ठीय, theory of pens परमिया क्या शो करता है कैसे सोलर मंडल, सौर मंडल या प्रत्वी किस तरह से नेबिूला बना, गैसे, क्लाउड बना और कैसे फॉर्मेशन हुआ, तो नेबिूलर हाइपोथेसिस किस के बारे में शो करेगा, यहाँ पर second option के बारे में, और theory of special creation क्या कहेगी, कि जितनी भी life forms हैं, वो as it is ही पैदा हुई होगी, जो father strews ने दी थी, तो यह हो गया हमारा first, तो three, four, two, one, तो देखो three, four, two, one, यह पहला तो गलत हो गया, यह भी गलत हो गया, और three, four, यहाँ पर two आना चाहिए, पर यह भी गलत हो गया, तो देखो three, four, two, one, तो सही answer काउन सा हो गया हमारा fourth option is the correct answer, बिलकुल, चले, आगे चलते हैं, देखिये, which of the following property of our immunity is responsible mainly to generate an intensified immunistic immune response during the repeated attack of pathogen, निमलिखित में से हमारे प्रतिरक्षा का कौन सा गुन एक प्रतिजन की पुनरावरत आकरमन के दोरान विस्तरत animistic प्रतिरक्षा अनुक्रिया उत्पन करने के लिए मुख्यत है उत्तरदाई है, कहने का मतलब जब पहली बार हमारे पास pathogen आया, तो हमारे body में उसकी क्या ले ली जाती है, उसकी क्या create कर दी जाती है, memory create कर दी जाती है, जब दूसरी बार आता है, तो हम high intensity का response देते हैं, और यही basis है किसका vaccine का, ठीक है, आप देखिए जिनको covid हुआ, जिनको corona की vaccine लगी है, उनमें corona होने के chances कम है, क्या reason रहा, कि पहली ब memory create हो गई, और यह जो हमारे immune system का गुण है, या जो property है, कौन सी वाली, memory वाली, यही main prominent basis बनती है, कि जब repeated attack होता है, तो हमारा immune system high intensity का, उसके लिए क्या दे पाता है, response दे पाता है, तो सही answer अगर हमें इन में से select करना पड़े, तो सही answer हो जाएगा, बच्चो, third option, यानि की smrti या फिर memory, ठीक है, चलिए, next question की तरफ चलते हैं, यह बहुत ही आसान सा question, शायद ही आप लोगों में से किसी का गलत हुआ होगा, विडाल test कौन सी disease के लिए किया जाता है, बिल्कुल fix question है, बिल्कुल सही कह रहे हो, आप सब किस के लिए किया जाता है, टाइफॉइड क किस के लिए किया जाता है, टाइफॉइड के लिए किया जाता है, जो salmonella typhi नाम के जो bacterium है, उससे यह बिमारी होती है, चलें आगे, तो यह बच्चों हमारा section first था, इसमें हमारा जो pepsin और trypsin वाला part question था, उसमें हमारे दोनों answer correct है, ठीक है, बाकी हमारे single choice answers थे, जो आपके answer की इसमें आपको दिये हुए है, आगे आ जाते हैं, section B में हमें 15 questions दे रखे हैं, कोई भी 10 questions आप लोगों को ठीक करने, हम सारे questions को discuss करेंगे, देखिए हमारी society के अंदर हम question number 136 discuss कर रहे हैं, हमारी society में woman को blame किया जाता है female children के लिए, तो correct answer बताना है, sex determination in humans के regarding, कि humans म some defect in the woman, क्या इस त्रियों में कुछ त्रुटियों के कारण होता है, बिल्कुल गलत बात है, आपने पढ़ा है, sex determination के लिए, क्या responsible है, यहाँ पर, कौन responsible है sex determination के लिए, तो यहाँ पर, defect in the woman, बिल्कुल गलत बात हो गई, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपको पता है, कि जो sex determination के लिए, क्या responsible है, male के sperms, अगर male का X वाला sperm fuse होता है, तो XX क्या बनेगी, daughter, और अगर Y वाला sperm fuse होता है, तो क्या होता है, son, ठीक है, तो कौन responsible है sex determination के लिए, male responsible है, पहला गलत हो गया, due to some defect in aspermia in man, यह तो बिल्कुल गलत बात हो गई, देखिए, due to the genetic makeup of the egg, नहीं, genetic makeup of the egg जो है, वो similar होता है, X-X chromosome पाए जाते है, real में क्या है, देखिए, due to the genetic makeup of the particular sperm which fertilizes the egg, तो जो sperm एक को fertilize कर रहा है, उसका genetic makeup क्या है, उसके अंदर कौन सा chromosome है, X chromosome है, या Y chromosome है, यही basis बनता है कि इसका sex determination का, तो सही answer 136 में हमारा कौन सा हो जाएगा, third option is the correct answer, चलें आगे, चलो, यह बहुत ही आसान सा question, thymus gland किसका example है, तो आपको पता ही है कि हमारे body में primary lymphoid organs होते हैं और secondary lymphoid organs होते हैं, तो thymus gland हम किसका example मान सकते हैं, बच्चों, तो thymus gland जो है, वो हमारा एक तरह से primary lymphoid organ का क्या है, example है, जहांपर हमारे T cells का maturation भी होता है, तो answer क्या हो जाएग यहांपर correct answer हमारा primary lymphoid organ, यानि कि प्रात्मिक लसिकाब अंग का उधारण है, कौन सी ग्रंती, thymus gland ठीक है, सभी का सही हुआ है, बिल्कुल, यह NCRT का diagram है, ठीक है, आपको पता है किसको शो कर रहा है, यह धतूरा stromonium को शो कर रहा है, अगर आपने NCRT human health and disease अच्छे से हम clearly हाँ पर देखेंगे, तो सही answer हमारा यहीं से ही हमें मिल गया, first option is the correct answer, ठीक है, question हमेशा NCRT के आसपास ही रहेगा आप से, तो diagrams जो हैं, आपको NCRT के अच्छे से clear करके चलने है, यह सीख आपको इस paper से लेके जाने ही घर पे, चलें आगे, धतूरा हो गया इसका answer, देखो, यह question देखो ध्यान से, which of the following is not secreted from thyroid follicles, thyroid follicles की बात हो रही है बच्चो, इस तरह ऐसे आपको पता है कि जो thyroid follicles present होती है, यहाँ पर जो cells होते हैं, बीच में इनके cavity होती है, तो thyroid follicles से आपको पता है, कौन secret होते हैं, T3 secret हो सकता है, T4 secret होता है, और यहाँ बीच में परा फॉलिकुलर सेल्स होती है, और जो परा फॉलिकुलर सेल्स है, यह किसका secretion करती है, यह करती है, थाइरो केलसी टॉनिन का secretion करती है, किसका secretion करती है, थाइरो केलसी टॉनिन का secretion करती है, थाइरो केलसी टॉनिन का secretion करती है, थाइरो केलसी टॉनिन का secretion करती है, यह पैरफॉलिकुलर से होता है, तो सही आंसर हमारा कौन सा हो गया यहाँ पर, फोर्थ option is the correct answer of this question, ठीक है, चलो, मैस्दा फॉलोविंग करना है हमें, इंटरिस्टिशिल सेल, इंटरिस्टिशिल सेल, यानि लिडिक सेल, लिडिक सेल क्या सीक्रेट करते हैं, एंडरोजन करते हैं, मेल जर्म सेल्स, क्या होगा, आगे चलके मियोसिस करेगा, इसकी वज़ए से स्पर्म्स बनेंगे, सर्टोली सेल क्या काम करते हैं, बच्चों, न्यूट्रिशन देने का काम करते हैं, और इंफुंडी बुलम, जो है, उसमें क्या पाई जाती है, फिंबरी पाई जाती हैं, और ओवरी से ही क्या होता है, ओविलेशन होता है, तो इसके साब से अगर हम मैचिंग करें, तो फर्स्ट का आंसर हमारा क्या हो जाएगा, फर्स्ट में हो जाएगा हमारा, भी हो जाएगा, ठीक है, सेकंड में हम बात करें, तो क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक ह हम बात करें, तो क्या हो जाएगा? D हो जाएगा. तो B, A, C, E, D. B, A, C, E, D. B, C हो गया, गलत हो गया ये. यहां से C से स्टार्ट हो रहा है, गलत हो गया. और B, A, 3rd में क्या लग दिया? D लग दिया, तो ये भी गलत हो गया. तो B, A, C, E, D. B, A, C, E, D. तो सही आंसर कौन सा हो गया हमारा? आंसर नंबर, second option is the correct answer. बिलकुल flat question है, आपको पता ही है. एकदम match करना है आपको दो columns को. आगे चलते हैं, next question की तरफ. चलो. इस question को धियान से देखें, बच्चो, एक figure हमें दे रखा है, एक पूरी scheme दे रखी है, various stages दे रखी है, और जिने label कर रखा है A, B, C, D, E से. यानि की A, B, C, D, E. ये कुछ stages हमें यहाँ पर दे रखी है. हमें किसके बारे में किसका identification करना है? हमें A और E का identification करना है. NCRT का diagram है, आपको पता है, A पर कौन होगी, बच्चो, A पर होगी O, Gonia. ठीक है? और E यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या हो रहा है? Secondaryocyte में जब division हो रहा है, Second Mewortic division हो रहा है, तो E पर क्या बनेगी? Second Polar Body का formation होगा. E पर क्या बनेगी? Second Polar Body. तो ध्यान से देखो, A पर क्या आना चाहिए, Second Polar Body, तो हमें एक ही option में मिल रहा है, तो हमारा 141 में सही answer क्या गया, Second Option is the correct answer. देखिए, एक्मोसफेर जो अर्थ थी, जब horizon of life हो रही थी, तो अर्थ का atmosphere कैसा था? तो देखिए, अर्थ का atmosphere किस तरह का था? अर्थ का atmosphere किस तरीका का था जब life horizon हो रहा था? reducing environment था, ठीक है? बाद में जब oxygen revolution हुआ, तो कैसा हो गया? oxidizing हो गया और इसलिए ही आगे further chemical evolution जो था, वो रुक गया, ठीक है? ये साफ तोर पर NCRT में लिखा हुआ है, तो सही answer हमारा यहाँ पर क्या हो गया? अब चायक यानि की reducing atmosphere, तो आंसर क्या चला गया? इसका first, ठीक है examples दे रखें, तो देखो chemical method की हम बात करें, chemical method में हम लोग क्या use कर सकते हैं, यहाँ पर basically spermacidial, jelly और form का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है? तो यहाँ पर क्या आना चाहिए? S, IUD यानि intrauterine devices की बात कर रहा है यह, तो intrauterine devices के तोर पर देखिए, क्या हो सकता है? copper tea और loop, या शो कर रहे हैं, और stylization की बात की जाए, तो stylization के लिए tubectomy और vasectomy, T से क्या? fallopian tube, तो fallopian tube को cut करना या tie करना tubectomy, V से vast difference, vast difference को cut करना या tie करना vasectomy, तो stylization यानि D पर क्या हो गया? P, तो S, Q, R, P, S, यह पहला तो गलत हो गया, S से start ही नहीं हो रहा, यह T आ गया, गलत हो गया, S Q, R, P, देखिए, S, Q, R, P, हमें fourth option में मिलेगा, यहाँ पर C का T बता रहा है, यानि barrier में coitus interruptus नहीं होता है, वो एक तरह का natural method है, तो सही answer हमें, देखिए, कहा मिला, यहाँ पे कहा मिला हमें, S, Q, R, P, S, Q, R, P, तो सही answer हो गया, हमारा fourth option is the correct answer, same इसी तरीके से हिंदी में इतना ही है, कि chemical में शुक्राणू, जनक, जैली, तथा फॉर्म, इन सभी चीज़ों के साब से हमारा सही answer हमें कहा मिल गया, बच्चों, fourth option में मिल गया, ठीक है, आगे चले, आगे देखें बच्चों, यहाँ पर column 1, column 2, column 1 और column 2 की हम matching करें, तो इधर हमें कुछ groups दे रखे हैं, phylums दे रखे हैं, और इनके peculiar से character दे रखें, तो देखिए, ऐनेलीडा की बात की जाए, जब ऐनेलीडा की बात की जाए, तो उसकी ring-like body का segmentation होता है, टीनोफोरा की हम लोग बात करें, तो टीनोफोरा में हमें क्या मिलती है, comb plates देखने को मिलती है, echinodermates की बात करें, तो water vascular system देखने को मिलता है, और S के helminthes की बात करें, तो इन्हें हम लोग क्या कहते है, roundworms कहते है, तो सही according हम देखें, तो second, third, fourth और first, तो second, third, fourth, first, second, third, fourth, first, देखिए first option में ही हमें सही answer मिल गया, बाकी के तीनों option सीधे ही, one, fourth, third, से start हो रहे है, तो बिल्कुल सही answer कौन सा हो गया, देखिए, annulis, annulis, annulis का मतलब ही क्या होता है, ring-like structure, तो सही answer कौन सा हो गया, हमारा यहाँ पर, first option is the correct answer, चले बच्चों, आगे चलते हैं, चलिए, a person has a probability of to suffer with titanus, then what should be introduced in body to immunize for protection, यानि कि कोई व्यक्ति titanus से सफर कर रहा है, तो हम क्या उसमें introduce करेंगे, जिससे उसे प्रतिरक्षित किया जा सकता है, ठीक है, तो देखिए, titanus के अंदर, titanus से सफर कर रहा है, suffer with titanus, यानि अब उसका treatment के हम बात कर रहे हैं, तो हम उसमें क्या करेंगे, titanus के जो toxins हैं, उन्हें neutralize करने के लिए, ready mate, जो होती हैं, हमारी जो passive एक तरह की immunity हैं, हम उसका use करेंगे, और वो कौन सी है बच्चों, आपको पता ही है, कि हम क्या use करते हैं, anti-titanus serum का use करते हैं, जिसे हम ATSB कहते हैं, तो सही answer इसका कौन सा हो गया, second option is the correct answer, चलिए, अब देखिए, ये इस तरह का एक diagram है, और आपको यहाँ पर क्या करना है, correct part को label करना है, ध्यान से रखना, क्यों गलत हुआ यहाँ पर, देखिए, क्या करना है, आपको correct part को label करना है, part A, ठीक है, part A, ये रहा, ठीक है, part A, exactly में है, क्या, part A ही है, आपको पता है, PCT है, ये part A, absorption, glucose और sodium chloride का हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, साब, secretion H plus का तो होगा, पर bicarbonate ion का secretion नहीं होगा, ये बिल्कुल ध्यान रखना, अगर H plus secret किया जाता है, तो बदले में bicarbonate ions को reabsorb किया जाता है, तो यहाँ पर secretion के column में HCO3 नहीं आना चाहिए, इसलिए first option गलत हो गया, second option में b, b आप देखिए, ये कौन सा है, descending limb है, ये यानि हैनले की लूप का, water का reabsorption, water के लिए permeable होता है, बिल्कुल सही बात है, पर impermeable भी होता है, किसके लिए salt के लिए impermeable होता है, तो salt का secretion यहाँ पर नहीं होगा, वहीं हम C की बात करें, ascending limb हो गया, loop of handling का, तो water के लिए permeable नहीं होता, तो secretion भी नहीं होगा, और sodium chloride के लिए होगा, ये बात तो सही है, बट ये नहीं है, इस वज़े से ये क्या हो गया, गलत, D को देखो, D क्या है, DCT, DCT में reabsorption हो सकता है, sodium chloride का बिल्कुल हो सकता है, water का हो ही सकता है, ठीक है, water का आपको पता है कि sodium chloride के साथ कुछ passive भी आता है water, और अगर anti-diuretic hormone आ गया, तो भी DCT वाले पार्ट में water का reabsorption, यानि की जो है, वो होगा, पट आप देखिए, secretion की बात करें, k-plus का होगा, ionic balance के लिए और h-plus का होगा, और बिल्कुल सही है, by, जब h-plus का secretion हो रहा है, तो बदले में कौन है, reabsorb होगा, bicarbonate iron, तो यह exactly में सही दे रखा है, हमें कौन से option में, फोर्थ option में दे रखा है, तो यह गलत क्यों होए शुडू के तीन option क्यो तो फोर्थ option, आगे चलें, आगे देखिए, इन mammalian cochlea, thin-walled sloping roof of scala media is referred as, देखिए, इस तनीय कंडवत में scala media में एक पतली भित्ती धलान वाली छत की रूप में निर्देशीत है, तो धलान वाली छत के according हमें answer देना है, cochlea का section इस तरह से अगर आपको ध्यान है, तो यह महां पर यह basilar membrane होती है हमारी, और यह जो membrane है, यह इस तरह से दी हुई है, धलान के साब से, तो यह membrane कौन सी है बच्चों, यह membrane है हमारी Risenor's Membrane, तो सही answer देखिए, Risenor's Membrane है, बिल्कुल किस तरह की है यह, एक तरह से sloping roof बना रही है, ठीक है, membranous labyrinth है, तो sloping roof है, तो answer क्या गया है, हमारा Risenor's Membrane, यानि की Risenor's Scala, जो कि हमें कहां दे रखा है, fourth option में दे रखा है, organ of corti, बिल्कुल नहीं बैटेगा, Scala Timp नहीं, तो यहाँ पर वो बात करेंगे, external ear की बात हो गई, और basilar membrane तो base बना रही है, तो सही answer छत पर कौन बना रहा है, Risenor's Membrane, चलें आगे, चलिए, इस question को अगर हम लोग देखें, तो यहाँ पर पीछे हमारे options दे रखे हैं, देखें, हमें इसके according select करना है, बच्चों, तो इसके according अगर हम select करें, इसमें हाली इतना सा ही खेल है, यह NCRT का diagram है, तो देखें, इसमें किस के बारे में पूछा है, हम ऐसे questions में पूरी labeling करने की जरूरत नहीं होती, अगर हम देखें कि हमारा कौन से options है, तो देखें, इसमें सभी की बारे में knowledge आपको यहाँ पर क्या होनी चाहिए, लगबग होनी चाहिए, तो ऐसे questions में कई बार क्या होता है, कि यहाँ पर कुछ जो labeling है, उन्हीं को लेकर options बनाए जाते हैं, तो ऐसे questions में फिर आप उन्हीं labeling पर consider कीजिएगा, हाला कि इस questions में सारी labeling हमें पता होनी चाहिए, हमारे four limb का diagram है, हमारे NCRT का, उसके according हम सारी labeling कर लेते हैं, then फिर हम इन options के ऊपर move करेंगे, तो देखो, labeling कर दी है हमने, हमारे four limb की बात कर रहा है, तो देखो, सबसे पहले clavicle bone हो गई हमारी, ठीक है, किसका पार्ट हो गया है, यह pectoral, griddle का पार्ट हो गया, उसके बाद में यह humerus है, फिर radius है और alna है, इस तरह से यह लिया जाता है, तो जो lateral side है, दूर की तरफ, वहाँ पर radius consider करते हैं, और medial side पर हम लोग क्या consider करते है, alna, then carpels, then metacarpels, तो इस labeling की according, हम options देखें बच्चो, इस labeling की according, अगर हम लोग देखें, तो आप देखिए, first पर clavicle, सही बात है, fourth पर radius दे रहा है, first option में, क्या fourth पर radius है क्या, नहीं, fourth पर anna है, तो हमारा first option जो है, वहOld, गलत हो गया, second पर देखो, fourth पर easung बोल रहा है, ठीक है, fifth पर metacarpel बोल रहा है, fifth पर metacarpel बोल रहा है, fourth पर तो हमारा second option भी गलत हो गया, third option की बात करें, second पर humorous बोल रहा है, third पर radius बोल रहा है, fourth पर metacarpal बोल रहा है, तो देखो, second पर humorous है, third पर radius है और sixth पर metacarpal है, तो बिलकुल जो हमारा, यहां पर बच्चो, कौन सा option, third option जो है, वो हमारा exactly, correctly, क्या हो रहा है, इसके according, match हो रहा है, चले आगे, चले, which enzyme activates most of the enzymes of pancreatic juice, but that enzyme itself is activated by some other non-digestive enzyme, यानि कि कौन सा ऐसा enzyme है, जो अगनाशरी रस के बहुत सारे enzyme को क्या कर रहा है, activate कर रहा है, पर तो यह खुद किसे होता है, किसी अन्य पाचक enzyme दवारा सक्री होता है, तो बिलकुल आपको पता ही है, जो pancreatic juice में, क्या प्रसेंट ह होता है, trypsinogen, trypsinogen present होता है, किस state में present होता है, inactive में होता है, ठीक है, किस form में होता है, inactive stage में होता है, trypsinogen, और इसे active में कौन बदल देता है, यानि कि किस में, trypsin में कौन बदल देता है, enterokinase बदल देता है, तो यहाँ बात किस की कर रहा है, यहाँ इस trypsin की कर रहा है यह trypsin फिर आगे सबको activate करता है, तो answer देखिए, trypsin हमें second option में दे रखा है, तो हमारा सही answer कौन सा हो गया, second option, ठीक है बच्चों? चलो, इस question को अगर हम लोग देखें कि कोई graph है, a से b, यह एक oxygen, आपका कौन सा graph है, oxygen distribution curve हो गया, ठीक है, saturation यहाँ पर partial pressure दे रखा है, और यहाँ पर हमें hb percentage दे रखा है, a से b की तरफ, अगर हम देखो, इस तरह की questions को मैं बता देता हूँ, यह axis हो गया, x axis, यह axis हो गया, y axis, इस धियान रखना, अगर graph y axis की तरफ move कर रहा है, y axis की तरफ move कर रहा है, मतलब किस तरफ जा रहा है, यह left की तरफ, x axis की तरफ move कर रहा है, मतलब किस तरफ जा रहा है, यह right की तरफ, यह चीज तो दिमाग में बिठा लो, x axis की तरफ जुक रहा है, मतलब किस तरफ जा रहा हाँ है left के तरफ और जो दुश्मन है वो dissociation चाहते हैं और जो दोस्त है वो dissociation चाहते हैं तो हमें हमारे factors पता होने चाहिए वो कौन से factors हैं जो oxyhemoglobin का break up चाहते हैं oxyhemoglobin का break up चाहने वाले कौन से factors है co2 का ज्यादा partial pressure hydrogen ion की ज्यादा concentration temperature का ज्यादा होना ठीक है और association कौन से जाते हैं, high partial pressure किसका, oxygen का, low partial pressure किसका, CO2 का, low H plus concentration किसकी, मतलब hydrogen ions की, और temperature का क्या होना, कम होना, इस वाले में graph की बात कर रहा है ये, कि the shift from graph A to B, यानि कि graph पहले कहां था A पर, अब कहां shift हो गया, B पर, यानि graph किस तरफ shift हो रहा है, y axis की तरफ, यानि किस तरफ shift हो र करते हैं, ध्यान रखना हमेशा, कौन shift करते हैं, friend factors shift करते हैं, या simple language में हम किसी भी partial pressure को पकड़ ले, मालो कि यह हमने यहां पर partial pressure ले लिया, तो इतने partial pressure पर आप देखो, कितना percent saturation है और यहां पर ज्यादा percent saturation है, यानि कम partial pressure पर ज्यादा hemoglobin किस में saturated है, B में, तो मतलब यह यहां पर ऐसे factors होंगे, जो oxy hemoglobin का क्या चाह रहे होंगे, association, तो अब आज़ो option में, acidic pH का होना, acidic pH यदी है, तो graph को किधर लेके जाएगा वो, right की तरफ, तो यह गलत हो गया, increase in pCO2, pCO2 अगर ज्यादा है, तो भी graph को किधर लेके जाएगा, right की तरफ, यानि कि यह एक तर जाएगा, right की तरफ, तो यह भी गलत हो गया, low H plus ion concentration, यदि hydrogen ion concentration कम है, और hydrogen ion concentration कम है, तो मतलब pH कैसा हो गया, ज्यादा हो गया, यानि graph किधर move करेगा, इस condition में, यानि कि यह जो condition है, यह क्या होगी, यह favor करेगी, ठीक है, किसको favor करेगी, Hb plus O2 के बनने को, यानि कि किसको favor कर रही है, यह association को favor कर रही है, और association जब होगा, तब graph किस तरफ shift होगा, left कि तरफ shift होगा, यानि B कि तरफ, तो इस diagram में, पूछा है कि A से B पर shifting क्यों होई, क्या acidic PS था इस वज़े से होई, नहीं, इस वज़े से तो B से A पर होती, PCO2 इंक्रीज होने से होई, नहीं, इस वज इस वज़े से भी B से A पर होती, A से B पर shifting किसली होई, क्योंकि hydrogen ion concentration क्या थी, कम थी, इस वज़े से होई, इसलिए answer कौन सा गया, हमारा answer चला गया, fourth option, ठीक है बच्चों, इसी के साथ, जो हमारा paper है, यह हमने discuss किया, उमीद है कि आप सभी का question अच्छे होए होगे, और बिल जादर डालिए, CLC की video solutions को देखिए, पेपर को अच्छे से दीजिए, इससे आपका confidence भी भड़ेगा, और साथी साथ आप में paper solving skills भी क्या होँगी, डवलप होँगी, ठीक है बच्चों, थैंक्यू, धन्यवाद, Hello अच्छों, कैसे हो, उमीद है कि सब अच्छे होंगे, तो CLC दौरा इस्टार्ट दंगल सीरीज का अपन नेक्स्ट पार्ट अपने पास में, दंगल 3 के अंदर अपने पास में, बोटनी के बारे में हम बात करेंगे, पहरे बच्चों, नीट के एक्जाम थोड़े ही दिन में नीट में पूछा जाता है, तो बच्चों, 151 नम्मर क्यूशन से स्टार्ट करते हैं, 151 नमर क्यूशन हमें क्या कह रहा है, माइको प्लाज्मा आर नोट अफेक्टेड बाइदा पैनिसलियम डूटू, ठीक है, माइको प्लाज्मा पैनिसलिन से परवावित नहीं होता है, क्योंकि बेटा पैनिसलिन जो होती है, वो सेल वोल पर एफेक्ट करने वाली अपने पास में एंटिवायोटिक होती है, और माइको प्लाज्मा में सेल वोल नहीं होती है, तो आपको मिल जाएगा सेकिंड दूसरी अपन बात यहां पर ही एक पॉइंट अपने पास में कि माइको प्लाज्मा में मेटाबोलिक एफेक्ट करने वाली एंटिवायोटिक एफेक्टिव होती है, और उस एंटिवायोटिक में अपने पास में कौन आता है, बेटा, टेटरा साइक्लीन आती है, तो यह अपने पास में आपको रखना है, दूसरी बात आपको रखना है अपने पास में एपसेंट होती है तो इसकी शुरुख्या करने का काम सेल मेंब्रेन का होता है और माइको प्लाज्मा में ट्राइड अपने पास में सेल मेंब्रेन परजेंट होती है ठीक है तो इसलिए अपने पास में यह हो गया तो आंस्वर अपने पास में सेकेंट हो गया आपको इंकरेक्ट को चाटना है। अपने पास में चुंदिया गया है। अपने पास में लेयरтив लेयर धूर जो एसके अपने पास प्रोटो सिंथेटिक प्रोटेश्ट्स नियमर्ड बिल्किल गरे रहे यह स statute और होते सेपरोफायेटिक यह अंदर आएगा है टरो ट्रॉप्स में आएगा तो अपने पास में क्या हो जाएगा फॉंग कि फॉटो सिंथेटिक लिएक पूलोई कि पर जिए क्लियर के बारे में अपने बात करते हैं तो अबimize कीषण अपने पास में देखेगा तो नेक्स्ट कुशन अपने पास में है नेक्स्ट कुशन में अपने को पूचा गया है विच आप दा फॉलोईंग आर यूज़ जाज पॉलिशन पॉल्यशन ऐसो टू इंडिगेटर ठीक है ऐसोटू के पॉलिशन का सुचक कोन आपको बेठा सिंपल सी बात पर जैट है कि अपने पास में एक तुदिल्ली हो गया एक आगरा हो गया यहां पर कभी भी अपने पास में क्या नहीं गिरो करते हैं लाईकेन गिरो नहीं करते है लाइकेन जो होते हैं बच्चों वो अपने पास में बिल्कुल भी गरो नहीं करते हैं तो अपने पास में लाइकेन आंसर हो जाएगा और आपको पता है अमीबा जो होता है वो अमीबा को तो आप नहीं ले सकते हैं आप यहां पर अपने पास निये ले लिए लगोड़ आप जानते हो अपने पास में वह फ्रेस वोटर में अपने पास में ग्रो करता है तो यह भी फॉल्युशन वहन का इंडिगेटर होता है ठीक है और अपने पास में इकोलाईज होता है वच्चों वह most pollutant water में अपने पास में grow करता है तो वो भी किसका indicator होता है pollution का अपने पास में indicator होता है तो SO2 का अपने पास में lichen next की बात अपन कर लेते हैं बच्चों तो next में देखेगा next अपने पास में question है इसमें क्या कहा रहा है which of the following group include member of brown algae तो आपको brown algae के member पूछा है तो आपको पता है कि पोर्फाइरा red algae पोर्फाइरा red algae पोर्फाइरा red algae एक्ट अपने पास में तीन option cancel laminaria fucus और dictiota यह किसके member है मिटा brown algae के तो answer अपने पास में क्या हो जाएगा without किसी region third answer हो जाएगा ठीक है next question की बात कर लेता है तो next question अपने पास में कौन सा निकल कर क्या आता है बहुत अच्छा question यह आपके डाला गया है बच्चो इस question में देखेगा आपको क्या कहा गया है the given diagram structure ABC and sequentially represent ठीक है दिए गए डाइग्राम में ABC अपने पास में किस क्रum को representatives करते हैं कि इस क्रम को पर दर्शित करते हैं बच्चो इहां पर अपने और दूसरी बात यहां पर कियेंगे यह अपने पास क्या आपको पता है कि मृटि शैलूलर अपने पास में जैमा का फोर्मेशन होगा और पैस में ऑसी असेक्षवल बड़ है और ये क्या करेंगी बच्छो एक्सेक्स da काम करेंगी ठिक है लगे आपने पास बारे ग्मजिय स्प्होटर भीनेर्पश्टर तो बात करते है तो नेस्ट कुषण अपने पास में आता है देखिएगा 156 156 question क्या कर रहा है intercalary marriage time is derivative form आपने क्या कहा कि apical marriage time जब तेजगती से divide करता है तो apical marriage time की कुछ cells जो होती है वो पीछे छूट जाती है और वो अपने पास में node inter node पर अपने पास में क्या होती है marriage traumatic cell की तरह work करती है तो अपने पास में क्या होती है अपने पास में क्या होता है जो प्लैंट अपने पास में खा जाते हैं उन पार्ट को रीजर्णेट करने का काम करता है बच्चो तो अपने पास में जो है क्योंकि और बाके तो कहीं पर आता ही नहीं है तो नेक्स की बात करते हैं पने पास में है ये पासेज तो देखो पासे मार्क को सिखा जो पतली भीप्ति मर्दू तक को सिखा होती है प्रोटो जाइलम में जलवा खनी जलोनों के परिवेन को सुगम बनाई जाती है किसमें पाई जाती है बच्चों आपको पता है कि एंडोडर्मिस जो होती है अपने पास में सबसे इनर लेयर होती है एंडोडर्मिस में क्या होता है बच्चों इस तरह से अपने पास में सेल परजेंट होती है अब एंडोडर्मिस की कुछ सेल्स के अंदर अपने पास में क्या होता है कि लिगनिन का डिपोजिशन हो जाता है और अपने पास में सुबेरीन का मैंली डिपोजिशन होता है और सुबेरीन के डिपोजिशन से यह सेल क्या हो गई डेड हो गई तो अब यहां पर अपने पास में पानी को आने के लिए अपने पास में एक ही पात्वे बचेगा वह लिविंग पात्वे है ठीक है और उन सेल क अपने पास में उस सेल को क्या बोलेंगे पासेज सेल ने वोटर किसको दिया यहां पर इंपोर्टेंट आगे मैंने फिर उच्छा है तो अपने पास में उसको थोड़ा सा गुमाया है तो प्रोटोजायलम को दिया प्रोटोजायलम को क्यों दिया क्योंकि अपने पास में आभ पता है कि अपने पास में make a new master ने सुधरीन जिमा उए तो अपने पास में किस fuss ने यह नहीं किस में पाएज स्पाइए जाती है और दुभान स्रवधियर्ट ऑर फ्रमा। चीजए काई क divides बात किसको आना है और किसको नहीं आना जो दैड वह तो क्या हता है? एक जो में बात कर लिताएं बख्याइंट keeping नमबर 158 नमबर कि इसन के लघावर विच और बी डिवाइद इन्टू इक्वल हैवस by only one vertical plan तो बच्चों आपको एक उर्द्वादर तल से किसी कुस्प को दो भागों में बाटा जा सकता है तो यह कंडिशन आपको दिखाई दे रही है फाबेशी फैमिली में और अपने पास में इसमें क्या होता है कि हम एक तल से दो भागों में बाट सकते हैं इसका मतलब कंड करते हैं तो नेक्स्ट क्यूशन अपने पास में क्या आता है बच्चों इसके बारा में देखेगा क्यूशन नमबर 159 159 क्या रहा है फोलोईंग इज अल्ट्रा इस्टेक्चर ओप माइट्रोकॉंड्रिया इन दिस स्टेक्चर साइट ऑफ ऑक्सीडेटिव फास्पोराइ में तो अब माइट्रोकॉंड्रिया में इस और क्रेव साइकल जो है यह तो आपको पता ही है कि कहां पर चलता है माइट्रोकॉंड्रिया के मैट्रिक्स में अपने पास में रन करता है इस जो होता है वह आपको पता ही है बच्चों इनर मेंब्रेन पर रन करता है क्योंकि इ कि बा सिबंगे बmay Лबे करें बच्चों तो नेक्स्ट अपने पास में क्यूशन आता है वह ए अपने पास में आता है किcil Band 161 से क्या किरा रहा है स्यंग ऑवर अक्कर इन Rain नंति ब okay passing ओवर कहोंट है वो अपने पास में long stage होती है उसको five stage damit होती है ऐसमें क्रोंसिंग को रह बैर सब्साइब के लिए फास के सले होती है क्रोसिंग और और वह कौन्शी स्टेज में होता है पेकाइटीन स्टेज में दूसरी बात अपने करें बच्चों तो आपको पता है कि एक क्रोमोसोम की दो आर्म बन जाती है तो यह आर्म इस आर्म से ही बनी हुई है सेम डियने तो यह क्या कहलाएगा सिश्टर क्रोमेटीड कहलाएगा और अपने पास में यह दो अपने पास में आर्म बन गई तो यह दोनों आपस में आर्म है तो वन और टू आपस में सिश्टर और थ्री और फॉर आपस में सिश्टर बच्चों एक से ही बनी हुई है तो इन दोनों में एक्सेंज करने से क्या फाइदा होगा इस और किसमें देखने को मिलता है पैकाइटीन स्टेज में किलियर है वई नेक्स्ट की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट देखेगा 161 क्या कह रहा है एक प्रारूपिक नुक्लियो सॉम में रखता है आपको पता है कि 200 बेस पेयर का अपने पास में जो डियने होता है वो एक नुक जीन्हींैं शली ऐसल कर ले वारे बॉइन पास में क्या अता है है नेक्स्ट की बात करते हैं एक्ससाइए यह का लार्जेश्ट जीन इन वाटिए अइच में में पूछा यूमन के अंदर तो बच्चो यूमन के अंदर सबसे बड़ी जीन आपको पता है एक स्टेश्ट ग यह और आपने पास में जो इस्मोलेश्ट जीन वह टी डीडियाक्तर बनाती है यह वाय क्रोमोसोम पर होती है यह फेस्ट क्रोमोसोम पर होती है मैकसिमुम जीन Concentral Information आपको बता इंटिया गया है तो नेक्स्ट आप सिंपल सा अपने पास में एक्ष्ट क्यूशन है बच्चों तो आपको क्या रहा है दागीवन फिंगर डाइग्राम रिपर्जेंट रिपर्जेंटेशन और सिंतेसिस और आरेने मोलेक्यूल आइडेंटिफाइची दिये गए आरेने मोलेक्यूल के संसलेशन का चित्तर यह निरूपड है तो अपने पास में सी को पैचानिए आपको पता है कि तो आपसे पूखागा सी को पैचान भोलू कि यह पने यह रहा हुए Красणि मोलेक्यूल दो नेक्ट की बात कर लेक्ते आय। तो next में अपने पास में आता है next simple सा क्यूशन है बायो मोलिक्यूल से सीधा क्यूशन निकाला गया है और एकिडोनिक एसिड find out the right formula of और एकिडोनिक एसिड का साही सुपतर क्या होगा ठीक है आपको पता है 20 कार्बन का एसिड होता है वो कौन सा होता है है अर्यकईणड होता है तो तोची एक थ्री सी एक ती तू अठ और दो 20 ठीक है भाई एक कारबन यह एक अठार इस पार बन यह 20 कारबन यह चोंट यह यह है अइसट कर भाण बैस कारबन की शोला कारबन वह आपने पास वह पर्मेटिक दो जाएगा तो आंसोर अपने पास में क्या जाएगा थर नेक्स्ट की बात कर लेते हैं बच्चों अब जायें को आरने पर नकल करने की पर करिया और अपने पास समय क्या ऐना या सबनाए वाट तो अपने पास में क्या में बोलेंगे अनुलेखन और अपने पास में इसको क्या बोलेंगे बच्चों रेप्लिकेशन को पर्ति करते करण तो आंसर विल भी फॉर कि नेक्स्ट की बात करते हैं बच्चों कि नेक्स्ट क्यूशन आप से कह रहा है माइक्राइजा इस दा मैनुवल रिलेशन्शिप बिट्विन फंगस एंड रूट ऑफ जिम्नोस पं हैल्पिन कवक और अनावर्क वीजियू के मूल के मद्दे आप से संबंध क्या कहलाता है माइक्राइजा आपको पता है कि कवक जो अपने पास में हैपी रहते हैं तो यह कंडिशन अपने पास में क्या कहलाती है सिंबायोसिस तो यह फंजाई जो होता है वो किसके साथ में करता है हायर प्लांट के साथ में करता है तो उसको अपन क्या वोलते हैं वैटा माइक्राइजा फंजाई प्लांट को क्या देता है mineral देता है और अपने साथ में water देता है बदले में plant फंजाई को क्या देता है food देता है थिक है तो बदले में पलांट फंजाई को क्या देता है food तो absorption of water and mineral absorption दोनों अपने पास में बैटरीन बनाया जाता है तो आंसों जो होगा वह सेकंट हो जाएगा के लिए बच्चों नेक्स्ट की बात कर ले देए 66 के बाद में 66 नमर की उश्चन आपको क्या गहरा है विच ओप दा फॉलोइंग इजे माइक्रो न्यूट्रेंट कौन सा एक माइक्रो न्यूट्रेंट है तो आपको पता है कि जिसकी आउसकता दस मिली मॉल से ज़्यादा होती है वह अपने पास में मैक्रो और जिनकी कम होती इसको डिलीट करते हैं नेक्स की उपर चलते हैं तो नेक्स्ट क्यूशन अपने पास में आता है तो तो 168 नम्मर क्यूशन बहुत अच्छा क्यूशन है आपको पता है यह क्यूशन डाइरेक्ट अपने पास में नसे आर्टेस उठाया चार्ज डार्विन डिस्कवर ऑगजीन वायल वरकिंग ऑन ताइच डार्विन ने आपको पता है कि ऑगजीन की खोज की थी और किसके उप की तरफ सूर्य के प्रकास की तरफ क्या हो जाता है बच्चों घूम जाता है और जैसे ही अपने पास में यहां पर सल्लाइट पढ़ती है क्यूंकि ऑगजीन का सिंतेसिस होता है क्लियर है तो यह अपने पास में कैनारी घास आगया नेक्स्ट की बात कर लेते हैं अपन तो नेक्स्ट अपने पास में आता है बच्चों उन्हेंतर नंबर 169 विच अपने पास में जो होता है आर्यू बीपी आपने पास में एक तो पर आर्यू बीपी का नहीं पूछा आप से डायरेक्ट पूछा है राइवलोज बिस्फोस्पेट कार्बोक्सिलेज में पास में पास में चेक्पास से थोड़ी कम होती है लेकिन और हाई टैमपरेचर होता है तो यह उससे बायंट जाता है और प्रोटो रेस्पायरेशन प्रोसेस से स्टाट कर देता है उप्राइप्रिए अपने पास में पाशता है club can का मेगनेशियम का तो आणस्वर अपने पास में क्या आजाएगा मैगनेशियम क्लिए अब इसको अपने पास में नेक्स्ट क्यूशन के बारे मेपने डिसक्स करते हैं एक्सों सतर नंबर क्युशन आप से डायरेक्ट पूछा गया है ग्रोथ कें बी मैथेमेटिकली एक्सप्रेज बाइब एक्सपॉंसियल ग्रोथ चरगातां की वर्दी जिसमें क्याशा होता है एक सेल डिवाइड ओकर दो सेल दो सेल दो सेल दिवाइड होकर के चार सेल और च बात करते हैं नेक्स अपने पास में क्या है देखेगा नेक्स्ट क्यूशन बहुत अच्छा है एंस आर्टे का डायग्रामेटिक क्यूशन है तो आपको बिल्कुल अपने 11 अपने लगबग साथ खतम हो गई है बच्चों अपने पास में काफी अर्ता तो गिविन डाइग यह आपने पास में अपस्तानी कलिका इस पार्ट को अपलग करोगे और नई जगे लगाऊगे पत्थर-चट्पा कडाईग्राम बोलते हैं ठीक है तो यह ब्राइव फिलम का डाइग्राम है जो अपने पास में लीव के मार्जीनल से वेजटेटेव रिप्रोड़क्शन क करता है तो यह अपने पास ने एडवांटेजिएस बढ़ हो गई अब बच्चों यहां पर क्यूशन गल्द करने के चांसें बहुत ज्यादा होते हैं यहां पर एंसी आर्टी ने रिपरजेंट कर रखा रखा है इंट्र नोड तो बच्चों अपने क्या किया है इंट्र जाएगा फोर नेक्स्ट की बात करते हैं तो क्यूशन नमर 172 डाइग्रामेटिक वी ओफ एग्सल एपरेटर्स आइडेंटिफाइड पार्ट लेबल ए बी सी एंड डी सलेक्ट दा राइट ओप्शन अबाउट देम नीचे दिये गए आ रहे कि चितरण में अंडूपकरन दिखाया गया आपको और इसके में ABCD को ना मांग की करना है जो है वेटा आपको पता है सबसे बड़ी सेल है तो इसको अपन क्या बोलेंगे सेंट्रल सेल क्या होगी केंदर ये कोशिका मैं यहां पर ही नामकरण कर रहा हूं तो यह केंदर ये कोशिका भी एंशी आप पर आपने पास में साएक पोशिका में अपड़ित होती ँए साएक पोशिका में अपने पास में कौन answer करती है पॉलन ट्यूबlist जो है वह अपने पास में क्या क्या सांगा मघ तॉपक्रन और यह अपने पास में क्या हो जाएगी क्या हो साय कोची का अपने पास ने सिनर्जिट पैटाई बहुत-बार की रिशन आपके रिचुक्ण आपकर सब 107 पैयर क्या होता है आप कौन सा किसमें नहीं मिल रहा लाइसोजाइम जो होता है उपने पास में क्या करता है बच्चों बैक्टिरियां की सहल वोल को डिजयोल करने का काम करता है लाइस्तो जाइम क्या करता है? बैक्तिरिया की सेलवोल को डिजॉल करने का काम करता है, बिल्कुल सही है, काईटिनेज अपने पास में फंजाई की सेलवोल को डिजॉल करता है, बिल्कुल सही है, सैलूलेज पलांट की सेलवोल को डिजॉल करता है, ये भी बिल्कुल सही है, लेकिन बच्चों चिल्ड एथेनोल होता है वो अपने पास में DNA को परसिपरेट करने का काम करता है वो अपने पास में किसी को डिजॉल करने का काम नहीं करता है तो आंसर विल भी अपने पास में डिजॉल नहीं करता है यह वहां से सेपरेट करता है तो अपने पास में आंसर हुआ है और आपको पता है कि वाइरस में तीन समेट्री होती है यह अपने पास में है हैलिकल अपने पास में समेट्री अपने पास में नहीं यह हैजागोनल समेट्री है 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 जागोनल एक होती है अपने पास में हैलिकल समेट्री जो किसकी होती है बच्चों टीमबी की होगी हईलिकल सब्सक्राइब घर्ण देंगें और अपने पास में टीमप Max से तो बहुत वहाईगी एर मिक्स समेट्री तो वह किया कर लाएगी मिक्स समेट्री अपने पास में कहां पर देखने को मिलेगी बैक्टीरियो फेज लिएर है तो यह तीनु सिमेट्री होती है तो यह आडीनो वाइरस है वाइरस से बन सकते हैं और अपने पास में तिशू पला जो अपने पास में है चैप्टर अपने उससे बिवन सकता है कि लिए रहे नेक्स्ट की बात करते हैं तो देखेगा नेक्स्ट क्यूशन है दब फेश्ट ट्रांसजनिक काउ जो है वह अपने पास में कौन थी वेटा रोजी थी रोजी के लिए आपने पास में एलफा लेक्ट अल्ब्यूमिन यूमन मिल्क की प्रोटीन के लिए बनाया गया था जिन बच्चों की माये एक्सपा प्रोटीन बच्चों को अपने पास में यूमन मिल्क मिल सके इसलिए अपने पास में यह बनाए गई थी किलिए रहे वेटा नेक्स्ट की बात कर लेता है कि अगा कि कि 176 क्यूशन देखिएगा कि क्या रहा है साइलेंशिंग और जीन कुट भी अचीवड थ्रोदा यूज ऑप जीन का संदमन किसके उपयोग द्वारा कर सकते हैं बच्चों आपको पता है कि यूकेरियोट की जीन का संदमन करना है तो आप क्या करो अपने पास में प्रोटीन सिंथेशिस के लेवल पर करो तो आपने पास में दो लेवल पर हम उसका संदमन कर सकते हैं तो हम और एने इंट्रफेरेंस टेक्निक यूज करते हुए एंटी सेंस आरेन टेकनोलोजी दोनों ही एक चीज है आपको पता है हमने क्या किया डबल इस तो वह अपने पास में क्या हो जाएंगे दोनुं कॉंप्लिमेंटरी होने की वज़े से जुड़ जाएंगे यह जुड़ गया तो अब बोडी के लिए अन्यूजफुल है डिजायर प्रोटीन आकर के इसके क्या कर देंगी बच्चो तुकड़े कर देंगी अब निमेटोड करके अपना MRNA अगर डालेगा तो उसके MRNA पर यह डियाइब प्रोटीन के फिर वापर जाकर के उसको टवलिशस्टेंडर में च counterpart प्रास में क्या होगा कि जब वे वापस से double standard बनेगा तो फिर body के लिए unuseful होगा और ये इसकी हो जाएगी silencing तो बहुत answer अपने पास में आ जाएंगे नेक्स्ट की बात करते है बच्चो तो देखेगा next some plasmid may have only one or two copy per cell where as other may have following number of copies per cell कुछ पलाजमिट एक अत्वा दो पर्तियों के रूप में कोशिखाओं में रहते हैं जबकि कुछ पर्तिया अन्य पलाजमिट की पर्तियों की संक्या निमलिक्त में से हो सकती है एंसी आर्ट की डाइरेक्ट लाइन है पचास सोरी पंद्रा से हेंड्रेड कोफी अपने पास में हो सकती है कुछ समझाने का नहीं है बच्चो इसमा कि नेक्स्ट की अपन बात करते हैं तो देखेगा 178 178 कह रहा है कि ओवर 95 परसेंट और ओल ट्रांस्जेनिक अनिमल आर यह नीट में भी क्यूशन आया हुआ है 95 परसेंट से अधिक अनुवांशिक रूपांत्री जनतु है तो माइस तो ट्रांस्जेनिक माइस आपको पता है बच्चो मैंने आपको पहले भी बताया था एक बार कि सबसे पहले एक्सप्रिमेंट माइस पर फिर माइस के बाद में आप मंकी के उपर ले लो मंकी के बाद में फिर किसके उपर उतारा जाता है यूमन के उपर किसे भी एक्सप्रिमेंट को उतारा जाता है यह हमारे पास में वेक्सिन सेप्टी की अपने पास में जाज करने की विदी होती इप यू अब जरुइंग कलाइमेट फेक्टर इन ट्रोफिकल रैन फॉरेश्ट थी कहा है इसमें आप कह रहे है कि यदि निमनलिकित में से कौन सा सरवाधिक परशागिक पारस्तिती की कारक है यदि आप जलवाई कारकों को उसन कटीबंदिये वन्वों में प्रेक्सेपित ठीक है नेक्स्ट की बात अपन कर लेते हैं तो नेक्स्ट देखिएगा क्यों से नम्मर एक्सवस्स से क्यों से बिल्कुर सिंपल सा क्यूंसर कह रहा विच अपने पास में उपवन जो है वह राजस्तान में होता है बच्चों आपको पता है कि राजस्तान के अंदर अरावली हिल्स है अपने इसके के बारे में आप अच्छे से जानते हो कि पूजा कि जाती है लोग के मानते हैं कि आपने नुक्सान पोचाना धार्मिक वाउनाओं के खिलाप प्लांट उनकी अपने पास में रख्षा की जाती है और इससे अमारी डाइवर्शिटी क्या होती है बच्छों बची रहती है अरावली इस अपने पास में राजस्तान में आपके करता है नेक्स्ट की बात कर लेता है बच्छों 181 181 क्यूशन आपको सिंपल सा क्यूशन अपने पास में राजस्तान का डाइग्रामेटिक क्यूशन है क्या कह रहा है कि काई पर भी स्वेज डालोगे तो आपको बी ओडी क्या हो जाएगा भड जाएगा ठीक है वाई वी ऑक्सिजन की डिमांड को उनकरता है बैक्टीरिया बैक्टीरिया किसी भी और्गनिक स्वेस्टेंस को डाइजेस्ट करने के लिए जितनी ऑक्सिजन की डिमांड करेगा वो क्या क्या लाएगी ठीक है और यह अपने पास में क्या है डिजोल ऑक्सिजन क्योंकि बैक्टीरि तो बड़ेगी तो डिवो क्या होगी गिरेगी और फिर आगे जाकर के वापस यह रिवर्स हो जाता है तो बी ओडी एंड डिजॉल ऑक्सिजन अपने पास में आन्सवर आजाएगा कि नेक्स्ट की बात करते हैं नेक्स्ट में देखेगा 181 के बाद में 182 182 आपको बिल्कुल NCRT का डाइग्राम दे रखा है आपने डाइग्रामेटिक क्यूस्ट सारे इसमें ले लिए तो अपने पास में देखो यह जो है ड्राइए यहां पर है यह को रिपर्जेंट किया है यह जो है बेटा यह कोरोना डिश्टार्जिंग है क्या है कोरोना डिश्चार्जिंग ठीक है और अपने पास में जो यहां पर यह वाला है यह क्या है वाइर है तो अपने पास में क्या होता कोरोना डिश्चार्जिंग बच्चों आप फिजिक्स में पढ़ते हो कि अपने पास में किसे भी पॉइंट लिए तो अपने पास में वायर से एलक्टोन बाहर निकलेंगे तो यह फार्टिकल जाएंगी यह एलक्ट्रोन को एस्ट कर लेंगे और रिंटक्ट का मतारी तो अनसर की बात करते हैं आमने पास में यह हो गया नेक्स्ट क्योंशन की बात कर लेते हैं बच्टों अपने पास नापको शिंपल सा रिक्यों बना करके दे को एक जाट बना करके दे रहा है बच्टों यह अपने पास में सबसे ज्यादा होती है सबसे ज़्यादा सिट योटू होती है सिक्स्टी परसेंट स्यो तो से कम अपने पास में यो क्वान वती बच्चो आपने पास में और सीएप सी से कम oh okay 6% पर्सेंट कौन होती है एन टू आप स्कों मेच कर लीजिएका आप कोलम से अपने पास में इसको मेच करते हैं तो देखेगा जो है भो 60% सी जो है वह अपने पास में 20 पर्सेंट बी जो है 14 तो answer विल भी second कि नेक्स्ट क्यूशन की बात करते हैं बच्चों तो नेक्स्ट क्यूशन अपने पास में आता है चितर पर विचार करो वही अपने पास में विचार करने का क्यूशन है तो यह क्या है विटा अपने पास में जो अपना टेंपरेचर कभी चेंज नहीं करते हैं यह कौन है कौ और जो आपने पास में अपने पश्राइब क्वार्मेंट के सब्सक्राइब अब आप से कहा गया कि इस्तंदारियों के उद्विकास की सपलता कौन दर्शाथा है बचो स्पल सी बात है साथ इसलिए सपल है कि वह जहां भी रहे अपने टेंपरेचर को खोंश्टेंट रखते हैं उनको कोई फरक नहीं पड़ता कि वह डेजर्ट में या अपने पास में वह पॉलर पर है उनका टेंपरेचर बोडि का आमेशा क्या रहता है इसकी वजह से वह सपल है तो आनसों क्य क्या करें रeeवन स्विगर भी परजेंग फॉलों इंड लाइब का पने पास में अपने पास में आपने पासमें में लाइफ साइकल का ये अपने पास मी डाइगराम है और अरफ लाइफ साइकल किस में होती है आपको पता है है डिपलॉंटिक लाइफ साइकल और अपने पास में जिम्नोस परम में होती है लेकिन एक्सेप्शनली फ्यूकस जो होता है वो क्या रखता है डिपलॉंटिक लाइब साइगे तो थर्ड हो जाएगा आप त्यारे बच्छों यहाँ पर देखेगा डिपलॉंटिक क्यों है क्योंकि ज्यादा तर टाइम कौन सी जर्नेशन आ रही है इस पोरोफाइड गैमेटोफाइड जर्नेशन बहुत कम स्टार्ट हो चुका है नेक्स्ट क्यूशन देखेगा इसमें आपको कोई दस करने है ठीक है थी टाइप वैस्कुलर बंडल एबी सी और रिपरजेंट इन रेस्पेक्टिवली आपको वैस्कुलर बंडल दिये गए हैं इसमें पूछा कि कौन किसको रिपरजेंट करता है बच्चो आपको पता है रेडियल वैस्कुलर बंडल रेडियल वैस्कुलर बंडल किसमें होता है रूट में आपको पता है बेटा अपने पास में वैस्कुलर बंडल अपने पास में जो होता है मोनोकोट इस्टेम में ठीक है क्योंकि इसमें अपने पास में क्या नहीं है क क्या हो जाएगा ठीक है बच्छो नेक्स्ट की बात करते हैं 186 क्यूशन 186 क्यूशन में आपको कह रहा है बिटा कि विच ओव इन विच ओप दा फोलोविंग फ्लावर दा कंडिशन ओवरी इस रिपरजेंटेट बाइस शिमोलिक जी ठीक है जी के नीचे डंडा तो तीन कंडिशन होती है जी के नीचे डंडा जी के उपपर डंडा और जी के बरावर में डंडा जी के नीचे डंडा इसका मतलब ओवरी क्या है सुपीरियर है ओवरी क्या है सुपीरियर और ओवरी सु क्टेशन होगी व्लिटाइनिस क्टेशन होगी हाइपाइनिस लöglichया व्लि lease वं आपके पास एक्सक्यक्त agrade को आप बड़ाबर में इसका मतलब और क्टेशन की करह जाएंगी विथा पेरी गाइन तो अब बच्चों अपने पास में कोई छाटने की कोई दिक्कती नहीं है कि के सी है के उपर ओवरी है यह के है कैलिक्स सी है को रोला एंड्रोसियम ओवरी सुपीरियर है कंडिशन क्या हो जाएगी एपिक हाइपोगाइनस और जी के नीचे क्या जाएगा डंडा ठीक है बट इस पर उस्तमें चित्र किसका है लिए हैं इसमें ट्रीकतविक भी नहीं होता है तो क्या करना आ है जो अपने पास में फ्लेसलेंटि प्लेसलेंटा होता है ठोड़ा जुका हुआ होता है तो वह बस cleaned family होती है सब्सक् crashes थे लिसेटी झीडिए करते हैं झीज छॉटमी तो आपको सब्सक्राइब करने ऑर पास दोनों में अपने पास में और दो पास में रूटा ऑफल्वाइस्थ में नहीं पूछा है इसलिए अपने पास में आंसर क्या होगा फर्स्ट और सेकिंड ठीक है नेक्स्ट यूशन की बात करते हैं कि नेक्स्ट यूशन आप से पूझ रहा है कंसिडर दाइग्राम दिये गए चित्र को पहचाने और एक्स को आपको फुल्फिल करना है बच्चो एम फेज एम फेज के बाद में अपने पास में यह जीजीरो फेज आ गई और यह जीवन फेज आ गई यह अपने पास में एस यह जीटू फेज बच्चो इस क्यूशन में बहुत अच्छा कंफ्यूजन अपने पास में क्रेट होता है इसलिए मैं इस क्यूशन को अच्छे से सोल करा रहा हूं आप देख लीजेगा कि क्या होता है जीवन एस जीटू एम तीन फेज आती है एस को आपन क्या बोलते हैं सिंथेशन सेट एस को क्या बोलते हैं सिंथेशन क्यूंकि इसमें डेयन अयन्य का संस kilow अवस्ता एम को अपन क्या बोलेंगे अपने पास में धी ounce होता है तो यह अपने पास में स्सु्टरी अवस्ता करल कि अब क्या होता है आप कि से पहले फेज आ रही है झीटू यह क्या होगि premioteic s के बाद आ रही है तो पोस्ट 7 अब आपने को जीवन की बात करनी अगया इस पर रही है तो क्या कैलाएंगी प्री frankly संसीलेशन अवस्था आप टाया अपने पास में कौन आता है जीवन तो अपने पास में क्या हो जाएगी पोस्ट मायोट्रिक फेज पस्से सुत्री अवस्ता और आप को पता है जीवन फेज इसको बोलते हैं तो आंसर अलोव भी चला जाएगा ठीक है बचो नेक्स्ट क्यूशन की अपन बात करेंगे प्राइमरी जायलम के दो पार्ट प्रोते हैं प्रोटो जाईलम और अपने पास में कौन मैटाईलम और बच्चों अब ही मैंने पीछे के question में explain किया था कि एक जार्ज चंडिशन होती है एक जार्ज चंडिशन होगी तो proto-gylem क्या होगा पहले आएगा और metagyalom जो है वो अपने पास में क्या होगा बाद में आएगा तो पहले पानी एब्जोर्ब होगा सोयल से सोयल से रूटेयर आएगा रूटेयर से कोर्टेक्स कोर्टेक्स से एंडोडर्मिस एंडोडर्मिस से पैरिसाइकल बिल्कुल नहीं ठीक है तो पैरिसाइकल जो है वो अपने पास में हाँ एंडोडर्मिस से किसमें आएगा पैरिस आills सफोंगया और और खुक्त आप addition को भी देख gaat तो अपने पास में हैं ईंट सहे बात हो रही है वाहता है जो आंसर है वह आपने पास में हो जाएगा फैस क्योंकि पर्य साइक हमा के बाद में आती है ठीक है तो परिसाइकल फिर अपने पास में प्रोटोजायलम और किस में आ जाता है में आन्सर फैस्ट थे परिसाइकल नहीं आती है तो वह ऑप्शन ही गलत हो जाएंगे अब अपने पास में नेक्स्ट क्यूश्र है 193 surrendered is a matter ofacht сво है जिसकी कमी कोई दूसरा पूरी नहीं कर सकता है और अपने अपने पास में और इंप्लांट सहरे आपने परे पास में अलिमेंट है वो में पाए प्लन्ट को थोड़ा सा किमी नहीं होते हैं जो प्लांट में और चुल्प कुल और मेसी नहीं स्थापित मैं और प Way कोई कोई दूसराith कि नेक्स्ट की बात कर लेते हैं 94 डाइग्रमेटिक क्यूशन है लेट सी आपको दिया हुआ है लेस्टिक में आपको पता है कि यहां पर एच्टू और टूट रहा है एच्टू को तोड़ने का काम किसका होता है पीएस सेकंड का पीएस सेकंड से फ़ीएस वगेरा के पास मे उलकॉट नागेलए लक्ट्रोण ग्रहाई एक्ट्रोण एयंडेक्टर अपने पास में यह एक त्राम्ट डोला नहीं अपने पास में 26 होता है बभात वगयरा वगयरा सारे एक प्यूंस्टिक है क्या नदी एड्यकानलायों तो अपने पास आपको पता है कि अपने पास में गाइनोसियम की कंडिशन जो होती है वच्छोब वह अपने पास में दो परकार से होती है इस यह यह आपने पास में क्या हो जाएगा फोर इसकी अपने पास में होती है इसका इसकी पॉजेट सन्कार्प कंडिशन किसमे वन प्रस्फोर्स का डाइग्राम है आपको पता है कि फोस्फोर्स जो होता है यह साइकल नहीं है सेडमेंट्री साइकल है यह अपने पास में प्रिवेश करता है आपने पास में सॉयल सर्पेस में घ़िरा में आया वापस अपने पास में चला गया मतलब आउट निकल गया फिर इसको कुछ ने प्लांट ने एब्जॉर्ब कर लिया तो यह अपने प्रोडूशर को किस ने खाया अपने पास में किसे फ्रीड कंजूमर ने फिर यहां पर डीमिंट कर देते हैं है तो आपने पासमें क्या हो जाएगा बच्छों फोर हो जाएगा कि लिए रहे नेक्स्ट क्यूशन बच्चों अपने पासिन को सब्सक्राइब के बारे में अपने बात करेंगे तो नेक्स्ट क्यूशन अपने पास में है जूशन नमर पर किलियर है तो नेक्स्ट क्यूशन के बारे में अपन बात करेंगे तो नेक्स्ट क्यूशन अपने पास में आता है 198 वैतरीन क्यूशन है देखेगा क्या कर रहा है गीवन फिंगर रिपरजेंट बायो मैगनिफिकेशन ओप डीटी इन दा अपने पास में क्या है जो नॉन डिग्रेडेबल अपने पास में सबस्टेंस है तो आपने अगर मालों की किसान किसी भी किसान ने हैंड्रेड केजी डीडीटी अपने खेतों में छिडिका अब ऑनने पास में तो इत प्र आप मिलियन पार फट inhard पार प्रकार से इसका होता जाता है बढ़ता जाता है कि लिए रहे बच्चों अपने पास में आपने नेक्स के बारे में बात करते हैं तो पहला आपसे लिखा गया है कि वेन एग्रीकल्चर फिल्ड और इस्प्रेड विद डीडिटी इट कैरीड बाई रन ओफ वाटर इंटो नियरली आक्वेटिक बॉडिज बिल्कूर शिंपर जो पॉंड वगेरा होंगे लेक वगेरा होगी उसमें आ जाएगी तो यह अपने पास में राइट ऑप्शन है सेकेंड ऑप्शन कहरा है रिवर वोटर में है वेरी लोग कॉंसेंट्रेशन ऑफ डीडिटी बट डा कार्निवेरस इस इन डा रिवर में कंटेंड हाई कॉंसे इस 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 शुटेबल पर कंजेप्शन वाइं योमन बिंग तो बच्चों आपको पताया कि अभी आपको रीसेंटली पीछे बताया था कि फाइट फ्लक्टॉन अपने पास में मालों की आप हैंड्रेट बोटर ड्रोप खाते हैं तो उसमें एंड्रेट गुना हो होई फिर जूप लग्ताया को खाते हैं तो अपने पास में फ्लक्टॉन अपनी लाइफ सायक्ल में खाते हैं यह बात यहां तक सही है कि बट आपने पास में आगे लिखा हुआ है कंजेप्शन वाई यूमन बिंग सुटेबल कंजेप्शन तो यह गलत है कि अभी वह उप इसलिए यह पॉइंट आपने पास में रोंग हो जाएगा यह उप्यूक्त नहीं है तो आंसर अपने पास में आ गया सेकिंड फिर भी अपने पास में थर्ड ऑप्सन की अपन बात कर लेते हैं इंक्रीज कॉंसेंट्रेशन ऑफ डिडिटी इंवर्ड अफेक्टेड कैल्सियम मेटाबोलिजम ड्यू विच एग सेल बीकम फिन एंड ब्रेक बिफॉर मैचुरेटी और आपको पता है कि यह पॉइंट आइंसी आटी ने लिख रखा है कि पक्सियों की जो समझती है उसके ग पहुत करते हैं पॉली राइबसम में रिपर्जेण ऍवंग परदर्शितच के प्तह। में पर ग्रत करते हैं और ऐसे किसमें होती है प्रोकैरियोट में पॉली सिस्ट्रोनिक जीन की वज़ा से अपने पास में एक अपने पास में बहुत शारे राइबोसोम उस पर क्या कर सकते हैं ठीक है और दूसरी बात जो ट्रांस्लेशन ट्रांस्क्रिप्शन दोनों एक ही जगह पर होते हैं तो यह पॉसिबल होता है तो ribosome जो एकलमारने पर जुड़े होते हैं अब अच्छों लास्ट कुशन में आगए हम और लास्ट कुशन अपने पास में क्या है यह लास्ट कुशन है आपको celluloge is the polymer of बच्छों बहुत अच्छा कुशन है celluloge बीटा गुलकोज का पोलीवर है आपको पता है कि होमो पोलीमर ऐकेवल बीटा गुलकोज अपने पास में जड़ती है अन-ब्रांच्ट पोलीमर है ऐसा है अन-ब्रांच्ट केर वनफोर बोंड इसके अंदर पाये जाते है तो अपने पास में बन जाता पॉली शकराइट इसलोल आयोडीन ट्रेस्ट नहीं देता है यह डालने पर पाने के साथ में बैजाएगी इस्टार्च ब्रांज्ट पोलीमर है और अपने पास में ग्लाइकोजन हाईली ब्रांज्ट पोलीमर है ज्यादा मात्रा में आयोडीन अटकेगी तो कलर चैंज हो जाएगा रेड बिल्यू हो जाएगा तो यह अपने पास में बच्चो गुलकोज अपने पास में कलर नहीं देता है किलियर है अपने पास में बच्चो यह आपका प्रोसेस अपने पास में मेरे हिसाब से किलियर हुआ ठीक है तो अब अपने पास में जो है यह कार्यकरम कम्पेट अच्छो अच्छे से एक्जाम दीजिए नीट के लिए best of luck ठीक है आप बहुत अच्छा करके आओगे उमीद है